हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास ट्वेल्थ का अगला वन शॉट जिसका नाम है सदिश बीजगणित। ठीक, तो आज हम लोग vector algebra का वन शॉट रिवीजन करने वाले हैं, मतलब कि एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर का रिवीजन करने वाले हैं। बहुत ही प्यारा चैप्टर है, इसी चैप्टर से रिलेटेड अपना थ्री डी चैप्टर भी है। तो त्रिविमी ज्यामिति और ये जो चैप्टर है दोनों हमारे पास सदिश बीजगणित बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। लॉन्ग में इससे क्वेश्चन आते हैं, इससे शॉर्ट में भी क्वेश्चन आते हैं, इससे वेरी शॉर्ट में भी क्वेश्चन आते हैं, इससे बहुविकल्पी में भी क्वेश्चन आते हैं। मतलब हर प्रकार के क्वेश्चन इस चैप्टर में मिलते हैं। और इन दोनों चैप्टर से अगर देखा जाए सदिश बीजगणित और थ्री डी से, थ्री डी का टॉपिक तो काफी कम भी हो गया, समतल वाला पार्ट हटा दिया गया, केवल रेखा का पार्ट हमें पढ़ना है। तो दोनों चैप्टर्स के मिला के काफी क्वेश्चंस हमें मिलने वाले हैं। ठीक है, तो जब तक हम ये दोनों चैप्टर अच्छे से नहीं पढ़ेंगे, सदिश बीजगणित और त्रिविमी ज्यामिति, तब तक हम 90 प्लस तो स्कोर नहीं कर सकते। मतलब इन दोनों चैप्टर्स के बगैर तो हम पूरे नंबर वहां पे स्कोर नहीं कर सकते, इसलिए इन चैप्टर्स की इंपॉर्टेंस बहुत है। तो इनको भी हम उतनी ही शिद्दत से, उतने ही मन से पढ़ेंगे। मैंने डिटेल में भी लेक्चर डाल रखे हैं इसके, तो इनको बहुत अच्छे से प्रॉपर कंप्लीट करेंगे, क्योंकि ऐसा होता है कि लास्ट टाइम में सब लोग स्टार्टिंग के चैप्टर तो बहुत अच्छे से पढ़ते रहते पढ़ते रहते, तो लास्ट के तीन चार चैप्टर को इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते, उस वजह से फिर दिक्कत होती है। तो वेक्टर, थ्री डी, रैखिक प्रोग्रामन से एक लॉन्ग क्वेश्चन आना ही है, तो वो तो सिंपल आसान सा टॉपिक है, उसको एक ही बार में कंप्लीट कर लेंगे। और प्रायिकता, ये चारों चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे मतलब कि बहुत सारे क्वेश्चंस हमें मिलने वाले हैं एग्जाम में। कुछ क्वेश्चन ऐसे फंस जाएंगे आगे कि हो सकता है वो ऑप्शन में फंस जाए कि दोनों क्वेश्चन ऑप्शन में इसी चैप्टर से हैं या रैखिक प्रोग्रामन से हैं या थ्री डी के क्वेश्चन है, तो हमें वो करने बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते, तो उन्हें करना ही पड़ेगा। तो इन चैप्टर्स की इंपॉर्टेंस बहुत है। थोड़ा सा लॉन्ग होने वाला है चैप्टर, थोड़ा लॉन्ग होगा इसका वन शॉट। मैं इसको थोड़ा सा डिटेल में ही पढ़ाऊंगा, वैसे डिटेल में पढ़ा रखा है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ऊपर ऊपर चलेगा, सारी चीजें कवर कराऊंगा, ऐसा नहीं कि कुछ भी टॉपिक छूट जाएगा। चार एक्सरसाइज दी गई, इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। बेसिकली चार एक्सरसाइज है हमारे पास। पहले एक्सरसाइज में हमारे पास है अदिश और सदिश राशियों के बारे में और सदिशों के प्रकार के बारे में, 10.1 में दिया गया, ठीक। उसके बाद 10.2 में दो सदिशों का योगफल पढ़ना है, दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश पढ़ना है और खंड सूत्र के बारे में पढ़ना है। और भी इसमें छोटे छोटे टॉपिक हैं दो तीन, मात्रक सदिश है, स्थिति सदिश है, इन सब के बारे में भी इसी 10.2 में जानेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। 10.3 में दो सदिशों का अदिश गुणनफल और दो सदिशों का सदिश गुणनफल 10.4 में पढ़ना है। मतलब कि सारी एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है। पहली एक्सरसाइज केवल छोटी है जो स्टार्टिंग के 10 मिनट में ही खत्म हो जाएगी, मुश्किल से 10 मिनट लेगी। और इस पर क्वेश्चन जो बनता भी है वो एक मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, इससे बड़ा क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आएगा, एक या दो मार्क्स में क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है, उसकी चर्चा अभी फिनिश कर लेंगे। ये जो नीचे की तीन एक्सरसाइज है ये इंपॉर्टेंट है, इससे सारे टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, उनकी हम चर्चा डिटेल में करने वाले हैं। ठीक है, तो सब लोग ध्यान से पूरे चैप्टर को एक ही बार में कोशिश करिए कि पूरा चैप्टर हम एक ही बार में रिवाइज करें। थोड़ा सा लंबा होने वाला है तो थोड़ा सा हिम्मत बांध के बैठना, पूरा चैप्टर आप रिवाइज हो जाएगा जब आप पूरा ये लेक्चर कंप्लीट कर लोगे। ठीक है, मैं स्टार्ट करता हूं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम सदिश से ही स्टार्ट करते हैं। वैसे सदिश के बारे में तुमने शायद इलेवंथ में पढ़ा होगा फिजिक्स में, पहली 10.1 सिर्फ वही एक्सरसाइज के बारे में बताया गया है कि सदिश के परिचय के बारे में, कि सदिश राशियां क्या होती हैं, अदिश राशियां क्या होती हैं, ये सबको पता है। वही छोटी-छोटी चीजें मैं थोड़ी सी बता देता हूं शॉर्ट में ताकि सबको रिवाइज हो जाए और कोई दिक्कत ना रहे। सबसे पहले चलते हैं सदिश के परिचय में अदिश राशियों पर। अदिश राशि नाम स्पष्ट है, स्केलर राशि जो क्वांटिटीज होती है हमारे पास, कि जिनमें केवल हमारे पास परिमाण होता है, इसमें दिशा की कोई आवश्यकता नहीं होती, केवल परिमाण अगर होता है तो उसे हम बोलते हैं अदिश राशि, केवल परिमाण। ठीक, केवल परिमाण का मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल कि केवल उसमें परिमाण होना चाहिए, उसमें दिशा कुछ भी नहीं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आयतन, आयतन में कोई दिशा की जरूरत नहीं, कितना आयतन है बस आयतन से लेना देना है, कितना उसका क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल बोल सकते हो, आयतन है, क्षेत्रफल है, द्रव्यमान है <laughs> मतलब कि मास है, द्रव्यमान है, या फिर समय, कितना समय हुआ, समय की कोई दिशा तो होगी नहीं कि इस दिशा में इतना समय या इस दिशा में इतना समय है, समय की कोई दिशा नहीं ना। तो समय है, आयतन है, क्षेत्रफल है, लंबाई है, तापमान है, तापमान हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, टेम्परेचर है, घनत्व है, ये सब हमारे पास अदिश राशियां हैं। सदिश राशियों में क्या होता है कि इसमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है, परिमाण व दिशा दोनों होती है। यहां पे लिख देते हैं परिमाण व दिशा दोनों होगी। ठीक, तो जब परिमाण व दिशा दोनों होते हैं तो वहां पर हमारे पास क्या कौन सी राशियां प्राप्त होती हैं? सदिश राशियां। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें सदिश राशियों में, जैसे कि विस्थापन है, डिस्प्लेसमेंट, वेग है, वेग एक सदिश राशि है, और एग्जाम्पल के तौर पे समय है, समय एक सदिश राशि है, पता है ना, ये समय कह रहे हैं, क्या कहते हैं वो, बल, फोर्स, फोर्स हमारे पास कैसी है, एक हमारे पास फोर्स एक सदिश राशि है। देखो बल की ऐसे समझो कि अगर हम बल की बात करें तो आप किसी भी चीज पर बल लगा रहे हो, मान लो इसी हमारे पास ये माउस रखा है, इस पर आप बल लगाते हो, तो आप अगर इस दिशा में ऐसे बल लगा रहे हो तो इसी दिशा में इसका विस्थापन होगा, इसी दिशा में बढ़ेगी ना। अगर हम इसको ऊपर से बल लगा रहे हैं तो नीचे बढ़ेगी, नीचे से बल ऊपर उठा रहे हैं तो ऊपर उठेगी, तो मतलब दिशा का इस पे फर्क पड़ता है, सीधी सी बात यह है। तो विस्थापन है, वेग है, बल है और ऐसी अनेक राशियां होंगी जो हमारे पास सदिश राशियों में आती हैं और जिनमें केवल परिमाण होता है वो अदिश राशि होती है, आप सबको पता है ये बात। ठीक है, शॉर्ट में इसका रिवीजन था। अब इसके बाद हमारा स्टार्ट होता है सदिशों के प्रकार। तो सदिशों के प्रकार की अगर हम लोग बात करें तो पहला सदिश आता है शून्य सदिश। शून्य सदिश ये कहता है, जीरो वेक्टर जो होता है या नल वेक्टर जो होता है, ये कहता है कि प्रारंभिक एवं अंतिम बिंदु संपाती होता है। मतलब कहने का यह है कि प्रारंभिक और अंतिम बिंदु एक ही होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मान लो हमारे पास क्या है कि हमने यहां से चलना प्रारंभ किया, ये प्रारंभिक बिंदु था, इससे चलना प्रारंभ किया, फिर हम इधर आए, फिर हम इधर गए, फिर हम इधर गए, फिर हम यहीं आ गए। तो इधर से हमने चलना प्रारंभ किया था, इधर आए थे, फिर हम इधर गए थे, फिर हम इधर गए और फिर वापस वहीं पर आ गए। मतलब जहां से हमने प्रारंभ किया था अंत में हम वहीं पर पहुंच गए, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम जीरो वेक्टर बोलते हैं, शून्य सदिश बोलते हैं। ठीक है, शॉर्ट में हमारे पास रिवीजन होगा। शॉर्ट में अगर हम इसको समझ लें छोटी छोटी बातें हैं क्योंकि ऐसे कभी कभी आ जाएगा एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में कि शून्य सदिश होता है, उसका बोल देगा, उसमें ऑप्शन में होंगे प्रारंभिक व अंतिम बिंदु संपाती होंगे, संरेख होंगे, ऐसी कुछ कंडीशन दे देगा। तो उसमें मेन कंडीशन यही है हमारे पास कि प्रारंभिक व अंतिम बिंदु कैसे होते हैं, संपाती होती है। फॉर एग्जाम्पल एक पॉइंट भी रख दो तो पॉइंट भी एक हमारे पास जीरो सदिश होगा, क्योंकि इसका प्रारंभिक बिंदु भी यही है, अंतिम बिंदु भी यही है, तो ये भी हमारे पास एक जीरो सदिश होगा। दूसरा सदिश है हमारे पास मात्रक सदिश, बहुत इंपॉर्टेंट सदिश है, जिसे हम यूनिट वेक्टर बोलते हैं, जिसे हम एकांक सदिश भी बोलते हैं, इकाई सदिश भी बोलते हैं। ये हमारे पास होता है मात्रक सदिश, जिसे हम बोलते हैं यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर क्या होता है? जिसका परिमाण एक है, मतलब अथवा एक इकाई है, मतलब जिसका परिमाण एक इकाई है या परिमाण एक है केवल। अगर हम किसी भी सदिश की बात करें, उस सदिश का अगर परिमाण एक इकाई का है तो उसे हम सिंपल बोलते हैं यूनिट वेक्टर, मात्रक सदिश। इसको अभी थोड़ा डिटेल में भी डिस्कस करेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है, अभी आगे बात करेंगे मात्रक सदिश के बारे में कि क्या है। बाकी अभी के लिए फिलहाल में याद रखो कि इसका जो परिमाण होता है वो एक इकाई का होता है, इसे हम ए कैप से दर्शाते हैं। ठीक, ए कैप में जो हमारे पास इस वेक्टर का परिमाण होता है, अगर इस ए वेक्टर का हम परिमाण देखें तो वो हमेशा एक इकाई का होता है, ये बात अभी याद रखो। आगे इसको हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इसके बाद है सह आदिम सदिश, मतलब को इनिशियल वेक्टर। को इनिशियल वेक्टर की परिभाषा यहां लिखी है, दो अथवा अधिक सदिश जिनका एक ही प्रारंभिक बिंदु हो। कहने का मतलब यह है कि कोई सदिश है, मान लो ये पॉइंट है, यहां से एक सदिश जा रहा है, ये एक सदिश गया, ऐसे एक सदिश इधर गया, ऐसे एक सदिश इधर गया, ऐसे एक सदिश इधर गया। कहने का मतलब अधिक ये है कि दो अथवा दो से अधिक सदिश जिनका प्रारंभिक बिंदु जो था वो हमें यही था, इनिशियल पॉइंट यही था, यहीं से स्टार्ट हुए, यहीं से ओरिजिनेट हुए, जनरेट हुए कि एक इस तरफ चला गया, एक इस तरफ, एक इस तरफ, एक इस तरफ। मतलब इसको अगर हम ए वेक्टर बोलें, इसको हम बी वेक्टर बोल दें, सी वेक्टर बोल दें, इसको डी वेक्टर बोल दें, तो ये A vector, B vector, C vector, D vector, ये सारे क्या है, ये सारे सह आदिम सदिश हैं, क्योंकि इनका प्रारंभिक बिंदु एक ही है और दो से दो या दो से अधिक सदिश होने चाहिए वहां पर, जिनका प्रारंभिक बिंदु एक ही होना चाहिए, उन्हें सह आदिम सदिश बोलते हैं। सिंपल एक ही पॉइंट से जनरेट होते हैं, को इनिशियल वेक्टर कहलाते हैं। चलते हैं अगले टॉपिक पे। अगले तीन ये हो गए, छह प्रकार के बेसिकली होते हैं, हमें जो छह पढ़ने हैं। चौथा हमारा स्टार्ट होता है संरेख सदिश, कोलिनियर वेक्टर। संरेख सदिश की कंडीशन ये है, यहां पर वेक्टर में संरेख की कंडीशन जो होगी वो उसके समांतर होने से है। एक बात इंपॉर्टेंट बात डाल लेना कि जब भी संरेख शब्द वेक्टर में आएगा तो उसका मतलब यह है कि दो सदिश वो समांतर होने चाहिए। यही लिखा है यहां पर, दो अथवा अधिक सदिश यदि एक ही रेखा के समांतर हैं तो उसे हम बोलते हैं संरेख सदिश। फॉर एग्जाम्पल देखो, एक चीज तो जानते हो संरेख का तुम लोग मतलब ये जानते हो कि एक सदिश मान लो ये था, ठीक, एक सदिश तुम्हारे पास ये था, एक सदिश तुम्हारे पास ये था। ये मान लिया कि ए वेक्टर है और ये तुम्हारे पास बी वेक्टर। ये चीज तो तुम लोग जानते हो कि सर एक ही रेखा में और तुम्हें एक ही दिशा में दो सदिश दिख रहे थे, तो ये तुम्हारे संरेख सदिश हो गए कि ए वेक्टर और बी वेक्टर है। यहां पर अगर देखा जाए तो ऐसी कंडीशन तो एक है ही कि ए वेक्टर और बी वेक्टर ये संरेख सदिश है, एक ही रेखा पर स्थित दो सदिश है, इसलिए संरेख हो गए। कंडीशन ये भी हो सकती है कि एक वेक्टर हमारे पास ए ये है और एक वेक्टर हमारे पास ये है, ये हमारे पास ए वेक्टर है, ये हमारे पास बी वेक्टर है, ये भी हमारे पास संरेख सदिश कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि दोनों समांतर हैं। अगर दोनों समांतर सदिश है, परिमाण की कोई जरूरत नहीं। देखो फॉर एग्जांपल, देखो हम इसको ऐसा कर देते हैं, इसको हम थोड़ा सा बड़ा बना देते हैं ताकि परिमाण से दिक्कत ना हो आपको। ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, ये भी संरेख सदिश कहलाएंगे क्योंकि एक दूसरे के क्या है, समांतर है। ऐसा भी हो सकता है कि ए वेक्टर हमारा इस साइड हो और बी वेक्टर हमारा इस साइड हो। ऐसा भी हो सकता है कि ए वेक्टर हमारा इस साइड हो और बी वेक्टर हमारा इस साइड हो। सिंपल समझ रहे हो ना, तो भी ये संरेख सदिश कहलाएगा। दिशा इधर उधर हो सकती है, बस एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। संरेख के लिए कंडीशन यही याद रखनी है कि बस वो एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ठीक, संरेख होने का मतलब वो एक दूसरे के समांतर है, बस वो संरेख है, वो एक ही दिशा में है, वो अलग अलग दिशा में है, या फिर वो अगर देखा जाए कि एकदम सेम ही दिशा में है या एक ही रेखा पर स्थित है तो भी संरेख है, अलग अलग रेखा पर है लेकिन समांतर है तो भी संरेख है, ये और ये इधर है तो भी संरेख है। तीनों कंडीशन में संरेख ही बोला जाएगा, चाहे दिशा बदल जाए, चाहे वो हमारे पास एक ही दिशा में रहे, चाहे वो एक ही रेखा पर स्थित हो, तो संरेख की कंडीशन तीनों को सेटिस्फाइड करेगी। क्लियर? बाकी संरेख का की शर्त अभी हम पढ़ेंगे आगे डिटेल में, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है चौथा वाला। ठीक है, पांचवा समान सदिश है, परिमाण और दिशा दोनों समान होना चाहिए। मतलब ये है कि एक सदिश अगर ए वेक्टर ये है तो बी वेक्टर इसी दिशा में होना चाहिए, सेम दिशा में होना चाहिए और परिमाण भी इक्वल होना चाहिए। मतलब अगर इसका परिमाण एक इकाई है तो ये भी एक इकाई, अगर ये दो इकाई है तो ये भी दो इकाई, ये तीन है तो ये तीन, दिशा भी समान होना चाहिए। अगर ये वेक्टर हमारा इस डायरेक्शन में है ये वेक्टर, तो बी वेक्टर भी हमारा इसी डायरेक्शन में होगा, तभी क्या कहलाएगा, तभी हमारे पास समान सदिश कहलाएगा। बात क्लियर? आगे चलते हैं। छठा है ऋणात्मक सदिश, परिमाण समान हो परंतु दिशा विपरीत हो, इसी का उल्टा हो जाएगा सिंपल कि हमारे पास ये परिमाण तो ऐसा है, ए वेक्टर तो हमारा इस साइड था और बी वेक्टर हमारे पास इस साइड हो गया, परिमाण दोनों का समान है लेकिन दिशा विपरीत हो गई। एक प्रकार से समान सदिश और ऋणात्मक सदिश दोनों संरेख सदिश में आ जाएंगे, क्योंकि देखो समांतर तो होंगे ही, सिंपल यही बात है, दिशा तो समान ही है इनकी, दिशा अगर समान है मतलब कि एक समांतर सदिश में हमारे पास जा रहे हैं, सीधी बात ये। तो हमारे पास अगर समान सदिश है परंतु दिशा विपरीत है तो हमारे पास वो ऋणात्मक सदिश में आ जाएंगे। चले आगे, ये हमारे पास छह पार्ट है टेन पॉइंट वन में ये हमारे पास दिए गए सदिश के बारे में। एक क्वेश्चन इस पर इस प्रकार का बनता है, कुछ क्वेश्चन दे रखेंगे, कुछ राशियां दे रखेंगे, कार्य, समय, बल, विस्थापन, दूरी, समय, इन सब में आपसे पूछेगा कि ये सदिश राशि है, अदिश राशि है, वो सारे लोग कर लोगे। फिजिक्स में इतना डिटेल में पढ़ चुके हो, मैथ में कितना भी हम इसके बारे में बताएं उससे कम ही रहेगा, तो उसमें फिजिक्स के बारे का ही टॉपिक है, तो वो तो मैंने वैसे बता भी दिया कि तुम्हें पता है कि केवल परिमाण होता है अदिश, परिमाण दिशा दोनों हो तो सदिश है। ठीक, इस पर जो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है वो मैंने लिया है, तीसरा एग्जाम्पल दिया हुआ था, ऐसा क्वेश्चन एक एक्सरसाइज में भी दे रखा है। आकृति से हमें पहचान कर बताना है कि कहां पर कौन सा सदिश हमारे पास किस प्रकार का सदिश है। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दे रखा है, देखो पहला क्वेश्चन दे रखा है कि आकृति दस पॉइंट पांच में कौन सा सदिश संरेख सदिश है। संरेख सदिश की कंडीशन क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए, बस इतना पता हो। तो समांतर कौन कौन तुम्हें दिख रहा है, देखो एक तो ये ए वेक्टर सी वेक्टर के समांतर दिख रहा है, ये इस साइड है, ये इस साइड, मतलब समांतर है। ए वेक्टर और डी वेक्टर भी समांतर होगा, दिशा विपरीत है, ए ऐसा जा रहा है, डी नीचे आ रहा है, तो ए और डी भी समांतर होगा। और डी और सी भी समांतर है, देख रहे हो ना कि एक इस साइड जा रहा है, एक इस साइड जा रहा है, लेकिन है तो समांतर ही क्योंकि संरेख है, अरे मतलब है तो संरेख ही एक प्रकार से, एक ही रेखा पर स्थित है, सी इस साइड है, डी इस साइड है, बस दिशा विपरीत है, तो सिंपल ये भी संरेख है। तो कौन कौन से हमारे पास संरेख में आ जाएंगे सर, संरेख में हमारे पास आ जाएगा ए वेक्टर और सी वेक्टर और डी वेक्टर। केवल बी वेक्टर नहीं आएगा क्योंकि बी वेक्टर ये दिख रहा है कि सर ये तो पैरेलल टाइप का दिख रहा है, कोई समांतर की कंडीशन नहीं बनेगी। ए सी डी आपस में तीनों समांतर है, तो सिंपल ए सी डी आ जाएंगे संरेख में। समान सदिश, समान सदिश मतलब दिशा भी समान हो और परिमाण भी समान हो। ऐसा कौन सा, ये ए और सी, देखो ये भी एक इकाई, एक इकाई, दो इकाई, एक इकाई, एक इकाई, दो इकाई, दो इकाई का परिमाण और दिशा भी सेम है दोनों की। तो ए और सी हमारे पास कैसे हो जाएंगे सर, ए और सी हमारे पास हो जाएंगे समान सदिश। सयादिम सदिश, सयादिम सदिश मतलब कि दो अथवा दो से अधिक सदिश जब एक ही जगह से निकलते हैं, एक ही बिंदु से जनरेट होते हैं, तो उन्हें सयादिम सदिश कहते हैं। ठीक, एक ही दिशा में होने चाहिए। जैसे ये सी पॉइंट देखो, ये वाला पॉइंट, तो इससे सी सदिश इधर जा रहा है, इससे डी सदिश इधर जा रहा है, इससे ए बी सदिश इधर आ रहा है। तो ये वाले जो सदिश हैं कौन से, सी डी और बी, ये सयादिम हो जाएंगे। सयादिम में यही तो बताया था कि दो अथवा अधिक सदिश जिनका एक ही प्रारंभिक बिंदु हो, प्रारंभिक बिंदु एक ही होना चाहिए, यहीं से प्रारंभ हो रहा है, ये इधर चला गया, ये इधर, ये इधर। तो कौन कौन से हो गए सर, बी सी और डी। किसी के दिमाग में ये तो नहीं आ रहा है कि सर ये वाला पॉइंट भी तो, ये ए वेक्टर भी तो हो सकता है, नहीं। देखो ये यहां से, ये तो इस डायरेक्शन में जा रहा है और ये इस डायरेक्शन में जाता तो हो जाता, लेकिन बी हमारा इस डायरेक्शन, उल्टी डायरेक्शन में आ रहा है, ये इस साइड जा रहा है और ये वाला यहां से आ नहीं रहा, ये तो खत्म हो गया बी वेक्टर यहां पर आके, नहीं, एक ही जगह पर प्रारंभिक बिंदु एक ही होना चाहिए, ये तो इसका अंतिम बिंदु हो गया बी वेक्टर का, तो ये नहीं आएगा। ठीक है, तो बी सी डी हमारे पास क्या हो जाएंगे, सयादिम सदिश हो जाएंगे। बात क्लियर। ऐसा क्वेश्चन एक एक्सरसाइज में भी दे रखा है, वो भी एक बार ट्राई करना। बाकी सारे सेम इसी प्रकार के क्वेश्चन दिए गए, कभी पूछेगा कि ये कौन सी राशि है। कभी कोई मात्रक दे देगा कि अगर उसने ये दे दिया, ये लिखा है मान लो 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, फिर पूछेगा ये कैसी राशि है, सदिश है कि अदिश है। मीटर पर सेकेंड स्क्वायर क्या होता है, एक्सेलरेशन, त्वरण होता है, त्वरण, त्वरण कैसी राशि है, सदिश राशि है, तो सिंपल सदिश राशि में आ जाएगा, ये पता है, तो उसको आप सदिश लिख दोगे। इस प्रकार के क्वेश्चन है छोटे छोटे बेसिक से, वो तुम लोग आराम से कर लोगे अगर एक नंबर में बनेगा। ठीक है, आगे हम चलते हैं अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक यहाँ के बाद हमारा स्टार्ट होता है। मैं सारे टॉपिक कंप्लीट करूंगा, थोड़ा सा लॉन्ग होगा वन शॉट, ये मैं फिर से बोल देता हूं, लेकिन मैं कंप्लीट पूरा करूंगा, जिससे जिसने जिसको भी डाउट है कि इसमें मतलब सर हमें वेक्टर कम थोड़ा अच्छे से आता है, तो वो अच्छे से आ जाएगा अगर उसने मन से इसको देख लिया, ये गारंटी मेरी है। तो बस आप मन से देखते रहिए, समझते रहिए, बाकी मैं सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, कहीं डाउट लगे कि ऐसा लगे कि सर ये बात एक बार फिर से होनी चाहिए, तो उसको बैक करके आप देख सकते हो। मैं कमेंट नहीं देखता हूं, कमेंट देखूंगा तो और टाइम एक डेढ़ दो घंटे ज्यादा जाएगा, तो उससे बढ़िया है कि पूरा जो हमारे पास टाइम हो, हमारे पास क्वालिटी जो टाइम हो, वो हम लोग सिंपल इसका डिटेल कंटेंट देखें। तो इस वजह से जब भी किसी को डाउट लगे एक बार बैक करके फिर से देख लेना, क्लियर हो जाएगा। बाकी लाइव क्लास में तो हम लोग डिस्कस करते ही हैं जो भी डाउट है। अब चलते हैं आगे। तीसरे के बाद अब स्टार्ट होता है स्थिति सदिश। अब यहां से अब 10.2 स्टार्ट होती है। कुछ कुछ छोटी छोटी बातें हैं, पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टर्म है वो सीख लेते हैं, फिर लास्ट में क्वेश्चंस करेंगे। स्थिति सदिश का मतलब ये होता है कि किसी सदिश का अगर किसी बिंदु की हमें स्थिति बतानी है तो उसके लिए स्थिति सदिश का उपयोग होता है। कोई भी बिंदु की स्थिति बतानी है, कोई भी एक बिंदु यहां पर मान लो स्थिति है, यहां पर त्रिविमी ज्यामिति में, मतलब कि थ्री डी में यहां पर एक पॉइंट है, उसकी अगर हमें स्थिति बतानी है तो हम उसकी स्थिति के लिए थ्री डी पढ़े थे ना इलेवेंथ में, एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस में देखते थे। अब इसको अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं, सदिश के रूप में लिखते हैं, तो उसकी स्थिति कैसे बताते हैं वही यहां पर हम सीख रहे हैं। होता क्या है कि मान लो लिखते हैं, ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये मान लो वाई अक्ष इसको ले लेते हैं, ये जेड अक्ष है। ठीक, एक हमारे पास यहाँ पर बिंदु है, बिंदु पी मान लिया, इसके निर्देशांक है x comma y comma z, ये हमारे पास बिंदु के निर्देशांक। ये हमारे पास मूल बिंदु O है, ओरिजिन, इसके निर्देशांक जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो है। ठीक, अगर हमें यहां से बिंदु P का स्थिति सदिश लिखना है, इस बिंदु P का क्या करना है, बिंदु P का स्थिति सदिश, स्थिति सदिश मतलब होता है पोजीशन वेक्टर, स्थिति सदिश। तो जब भी हम स्थिति सदिश लिखते हैं तो हम कहां से लिखते हैं सर? जब भी हम स्थिति सदिश लिखते हैं तो उसका मूल बिंदु के सापेक्ष जो हमारे पास उस बिंदु की स्थिति होती है वही उसकी स्थिति सदिश होता है।
मूल बिंदु के सापेक्ष। ठीक, तो मूल बिंदु के सापेक्ष जो हमारे पास इस बिंदु ओ से जब उस बिंदु पी को मिला देते हैं तो जो ये सदिश बनता है वही उसका स्थिति सदिश होता है। किसी बिंदु का स्थिति सदिश क्या होता है, जब उसको हम मूल बिंदु से उस बिंदु को मिला देते हैं तो जो ये सदिश बनता है, ये लाइन जो बनती है, इसका जो सदिश होता है उसी को हम बोलते हैं स्थिति सदिश। इसको हम लिख सकते हैं ओ पी वेक्टर, इसको हम लिख सकते हैं ओ पी वेक्टर स्थिति सदिश। और इसको हम लिखते कैसे, लिखते हैं X I cap plus Y J cap plus Z K cap. ठीक, यहाँ पे आई जे के क्या होती है बात समझ लेते हैं। आई कैप जो होता है हमारे पास, आई कैप होता है एक्स अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश। मात्रक सदिश अभी हमने पढ़ा था, अभी बात और बात करेंगे उसके बारे में। एक्स अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश, ठीक। ऐसे जे कैप हमारे पास क्या होता है, वाई अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश। जे कैप क्या होता है, वाई अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश। के कैप क्या होता है, जेड अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश। ठीक, तो एक्स वाई जे क्या होते हैं हमारे पास, एक्स होता है हमारे पास एक्स अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश, जे होता है वाई अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश और के होता है जेड अक्ष की दिशा में मात्रक सदिश। मात्रक सदिश समझ रहे हैं ना कि एक्स अक्ष की दिशा में हमारे पास यहाँ पर जो एक्स अक्ष की दिशा है इसमें हमारे पास मात्रक सदिश मतलब इसका परिमाण जो होगा हमेशा कैसा होगा, वन। सिर्फ दिशा हमारे पास इसके काम आती है, मात्रक सदिश में मेन काम दिशा का है, बाकी परिमाण हमेशा वन होता है। तो हमने बिंदु की स्थिति जो हमने लिखी वो कैसे लिखी, X I cap Y J cap Z. Simple है, आसान है, बस जो जो हमारे पास निर्देशांक दिए जाएंगे उसमें एक्स वाले के साथ आई लगा दो, वाई वाले के साथ जे और जेड वाले के साथ के लगा दो, तो उसी को हम सिंपल उसका क्या बोलते हैं, स्थिति सदिश बोलते हैं। वही बस काम करना है। अब इसके पीछे का कॉन्सेप्ट वैसे ये होता है कि ओ से पी की जो हम लिखते हैं वो हमारे पास ये होता है कि हम यहां से एक्स माइनस जीरो फिर आई कैप, जैसे दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला टाइप का नहीं होता था, इससे इसकी दूरी अगर लिखनी है तो ओपी अगर हम लिख रहे हैं तो इससे इसको माइनस करते हैं, x minus zero, y minus zero, z minus zero, और एक्स माइनस जीरो के साथ आई कैप, वाई माइनस जीरो के साथ जे कैप और जेड माइनस जीरो के साथ के कैप, तो वही बन जाता है X I cap, Y J cap, Z K cap. बात क्लियर है यहाँ पर? तो ये हो गई हमारे पास स्थिति सदिश की बात। इसी में एक छोटी सी बात और सीख लेते हैं। अगर हमें किसी का परिमाण निकालना है, जैसे मॉड निकालना है, ओपी वेक्टर का अगर हम परिमाण लिखना चाहें तो परिमाण का फार्मूला क्या होता है, आई कैप के साथ जो गुणांक है इसका square, X square plus Y square, J cap के साथ जो गुणांक है उसका स्क्वायर और जेड कैप के साथ जो गुणांक है उसका स्क्वायर। क्योंकि आपको पता ही है आई जे के कैप जो होते हैं इनके परिमाण वैसे भी वन होते हैं, एकांक सदिश होते हैं, मात्रक सदिश होते हैं। तो सिंपल क्या होता है, अगर हमें इसका परिमाण लिखना है, इस स्थिति सदिश का परिमाण लिखना है, ओपी वेक्टर हम लिख सकते हैं अंडर रूट के अंदर x square plus y square plus z square. ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास इसका परिमाण होता है या मॉड होता है। कभी कभी क्वेश्चन आता है मॉड का, अभी आगे बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसी सदी सभी को क्लियर है ना। पोजीशन वेक्टर किसी भी बिंदु की स्थिति बताने के लिए जब उसको मूल बिंदु के सापेक्ष जो हम उसको मूल बिंदु से जब मिला देते हैं तो जो वेक्टर बनता है उसी को हम सिंपल स्थिति सदिश बोलते हैं और कुछ नहीं है। सिर्फ ये क्या करता है, किसी बिंदु की स्थिति बताता है और कुछ नहीं, ठीक है, कि कहां पर वो बिंदु लोकेटेड है। चलते हैं आगे अगले टॉपिक पर। अब बात करते हैं किसी सदिश का अदिश गुणन। सदिश का अदिश गुणन क्या है, जैसे कि यहां पे तो हमने एक general point x y z लिया था। अब हमारे पास कोई पॉइंट मान लो two comma three comma four था, तो अगर हम उसको सदिश रूप में लिखें तो वेक्टर ए उसको मान लें, हमारे पास वेक्टर ए है two cap, two i cap, three j cap, minus का फोर के कैप, ये हमारे पास कोई वेक्टर। अब तो समझ गए ना, ये दो कॉमा तीन कॉमा माइनस चार कोई बिंदु होगा, उस बिंदु को हमने स्थिति सदिश लिख दिया है, वही इसको वेक्टर फॉर्म में लिख दिया है। तो ए वेक्टर हो गया two i cap, three j cap, minus का फोर के कैप। अब तो कोई दिक्कत नहीं कि कैसे ये आया, ये एग्जाम्पल के लिए हमने लिया है कि एक वेक्टर है, सदिश है, और ये सदिश बना कैसे होगा, ये कोई बिंदु है दो तीन और माइनस चार, और इस बिंदु की जब हमने स्थिति सदिश लिखे तो उसी स्थिति सदिश का ही हमारे पास स्थिति सदिश ही एक प्रकार से लिखा, ये वेक्टर रूप ही लिखा उसका, ए वेक्टर ये हमारे पास यहां पर दिया गया है। अब अगर कह रहा है किसी सदिश में अदिश से गुणा का मतलब यह है कि इसमें हम किसी से भी गुणा कर सकते हैं। मान लो अगर आपको मन है कि इसमें तीन से गुणा हम कर दें तो आप दोनों तरफ तीन से गुणा कर दो, कोई दिक्कत नहीं। तीन दूना छह, तीन तिरका नौ जे कैप, तीन चौको बारह के कैप। आपका मन है कि नहीं हम माइनस तीन से करेंगे तो माइनस तीन से कर लो, minus three i cap, minus का तीन <coughs> तीन का नौ जे कैप और प्लस का बारह के कैप। नहीं आपका मन है कि नहीं सर हम माइनस के एक बटे तीन ए कैप से करेंगे, माइनस के एक बटे तीन से मन है, जो आपकी इच्छा हो, आप कोई भी वास्तविक संख्या से गुणा कर सकते हो, कोई भी रियल नंबर से आराम से आप गुणा कर सकते हो। आपने यहां से गुणा किया माइनस का दो बटे तीन आई कैप, फिर हो जाएगा माइनस प्लस का तीन से तीन कट जाएगा तो माइनस का जे बचेगा केवल, माइनस का जे के जे कैप, और फिर हो जाएगा माइनस माइनस प्लस चार बटे तीन के कैप। तो ये हमारे पास आ जाएगा। कहने का मतलब ये आसान सी बात है कि आप किसी सदिश में अदिश से गुणा कर सकते हो। अदिश मतलब कि कोई भी कांस्टेंट संख्या से आप आराम से गुणा भाग कर सकते हो। यहाँ पे गुणा भी हो सकता है, भाग भी हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बात क्लियर सभी को, कोई डाउट तो नहीं? आगे चले, छोटे छोटे से टॉपिक है, छोटे छोटे पॉइंट है, ये हम बीच बीच में कभी यूज करेंगे, कभी हमने कभी गुणा कर दिया तो पता होना चाहिए कि कर सकते हैं, ऐसी कोई उससे चेंज नहीं आएगा, बस ये बात समझ लेते हैं। आगे बात है एक सदिश के घटक, आसान सा टॉपिक है, किसी सदिश के घटक की बात कर रहा है। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक जनरल वेक्टर ले लेते हैं, मान लो ए वेक्टर हमारे पास दिया गया है x i cap plus y j cap plus z k cap. ये हमारे पास कोई एक वेक्टर दिया गया, जनरल फॉर्म में ले लिया। इसमें हमारे पास बेसिकली दो घटक होते हैं, इस घट इस सदिश के दो घटक होते हैं, एक अदिश घटक होता है, एक सदिश घटक होता है, ठीक। तो हमारे पास एक होता है अदिश घटक और एक होता है सदिश घटक। सदिश घटक में क्या करते हैं, सदिश घटक में आप क्या करोगे, सिंपल जो हमारे पास ये एक्स आई कैप पूरा आ जाएगा, comma Y J cap, comma Z K cap. ये हमारे पास क्या होता है, एक्स वाई जेड के साथ जब आई जे के भी ले लो तो वो सदिश घटक होते हैं। सदिश घटक का मतलब, सदिश का मतलब ही यही होता है कि परिमाण के साथ दिशा होना चाहिए। एक्स वाई जेड क्या होंगे, परिमाण होंगे, आई जे क्या होंगे, उसकी दिशा होंगी, तो परिमाण दिशा दोनों आ गए। अदिश का मतलब केवल परिमाण, मतलब कि X comma Y comma Z, केवल परिमाण परिमाण ले लो तो वो उसके अदिश घटक हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके पास क्वेश्चन है, कैसा क्वेश्चन आ सकता है इसमें, मान लो एक क्वेश्चन दिया उसने, A vector equal to minus का टू आई कैप, माइनस का फोर जे कैप और प्लस का थ्री के कैप, ये क्वेश्चन दिया उसने। उसने कहा इसके अदिश व सदिश घटक लिखो, तो आप लिखोगे कैसे, अदिश घटक। अदिश घटक एकदम आसान से आप लिख दोगे, जो भी आई जे के के साथ चिन्ह के साथ लेना है, समझ रहे हैं ना, चिन्ह के साथ लेंगे हमेशा परिमाण। चिन्ह केवल यही दिखा रहा है कि वो जे जो है वो निगेटिव डायरेक्शन में है, मतलब निगेटिव का जे, बस और कुछ नहीं। अदिश घटक जो भी लिख रहे हैं क्या होगा, माइनस दो, माइनस चार और तीन। सदिश घटक लिखना है तो सदिश घटक क्या हो जाएंगे सर, सदिश घटक अगर हम लिखते हैं तो इसके साथ हम बस आई जे के और लगा लेंगे, कॉमा लगा के लगा दो, minus four J minus plus का थ्री के। तो बस परिमाण के साथ दिशा भी ले लो, जब आई जे के भी ले लोगे साथ में तो वो सदिश घटक हो जाएंगे, और केवल वैल्यू ले लोगे जो आगे आई जे के कॉफिशिएंट हैं, जो गुणांक हैं वो ले लोगे तो वो सिंपल हमारे पास क्या हो जाएंगे, उसके अदिश घटक हो जाएंगे। यहां तक तो बात सबको क्लियर होनी चाहिए, यहां तक कोई समस्या तो नहीं। चले आगे, अब शुरू करते हैं अगला टॉपिक, मात्रक सदिश। यहां से कुछ इंपॉर्टेंट बात शुरू होती है, बहुत ध्यान से समझिएगा ये कॉन्सेप्ट, क्योंकि मात्रक सदिश का आगे भी यूज होना, मैं डायरेक्ट फार्मूले से ही बताऊंगा। वैसे इसका डेरिवेशन भी मैंने कराया था मात्रक सदिश का। मात्रक सदिश का मतलब क्या होता है, इसका मतलब थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लेते हैं। मान लो कोई एक वेक्टर है, ये हमने लिखा एक वेक्टर है, हमने एक वेक्टर बनाया, अरे भाई थोड़ा सा तो सही बन जाए। मान लो हमने ये वेक्टर बनाया, ये हमारे पास है ए वेक्टर, ठीक। ये हमारे पास ए वेक्टर जो है इसका परिमाण मान लो तीन इकाई का था, एक दो तीन, तीन इकाई का परिमाण था, एक इकाई, दो इकाई, तीन इकाई, ठीक। ए वेक्टर जो हमारे पास है, एक हमारे पास ए वेक्टर था, इसका परिमाण जो है वो तीन इकाई है और इसकी दिशा इस तरफ तुम्हें दिख ही रही है कि ये दिशा है इसकी। यूनिट वेक्टर करता क्या है, सिंपल यूनिट वेक्टर का हमारे पास फार्मूला होता है, इसे हम ए कैप से दर्शाते हैं। ए कैप बराबर होता है A vector upon mod of A vector. Unit vector का मतलब होता है कि ऐसा सदिश जिसका परिमाण एक इकाई हो। तुम अभी इतनी बात जानते हो कि सर मात्रक सदिश का मतलब होता है कि उसका जो परिमाण होगा, मैग्नीट्यूड जो होगा, वो एक इकाई का होगा।
उसकी दिशा क्या होती है, मेन काम इसकी दिशा का है। परिमाण तो एक इकाई है, वो तो सबसे मतलब बेनिफिशियल चीज है, लेकिन इसकी दिशा का काम यह है कि अगर हमें इसी सेम ए वेक्टर की दिशा में कोई दूसरा सदिश चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई हमें दूसरा सदिश की नीड पड़ गई जो इसी की दिशा में हो, तो वो मात्रक सदिश ही होता है। मात्रक सदिश क्या होता है, वो इसी की दिशा में एक और सदिश होता है, बस जिसका परिमाण जो हो जाता है वो हमेशा क्या होता है, एक इकाई होता है, एक इकाई। मतलब इस ए वेक्टर का जो हमारे पास परिमाण होगा वो कितना हो जाएगा, एक इकाई का हो जाएगा बस। अगर हम ए कैप हमें इस वेक्टर, इस ए वेक्टर का हमें एकांक सदिश चाहिए, मात्रक सदिश चाहिए, तो हम क्या करते हैं, ए वेक्टर में उसके परिमाण से भाग लगा देते हैं, तो वो हमारे पास क्या आ जाता है, मात्रक सदिश आ जाता है। मतलब ये है, कहना हम फिर से चाह रहे हैं, एक बार फिर से समझना क्या क्या बताना चाह रहे हैं कि कोई वेक्टर ए था, तुम्हें इसी की दिशा में, क्योंकि हमें डायरेक्शन यही चाहिए, सिर्फ इसका परिमाण एक इकाई हो जाए, तो इसी की दिशा में तुम्हें एक सदिश मिला ए कैप, जिसकी दिशा सिंपल ए वेक्टर, जो ये वेक्टर है वही वेक्टर इसकी दिशा है, बस इसका परिमाण क्या हो गया, एक इकाई। जो ये तीन इकाई था वो एक इकाई में कन्वर्ट कर लिया हमने, वही उसका एकांक सदिश होता है। अब एक इकाई कन्वर्ट करने से फायदा क्या हुआ कि ये तीन इकाई का था, तुम्हारा मन है कि इसको हम दस इकाई का बनाएंगे, हम इसको बीस इकाई का बनाएंगे, हम इसको माइनस दस इकाई का बनाएंगे, तो पहले इसको तुम एक कैप बनाओ एक इकाई का, और फिर तुम्हें पता है कि किसी अदिश से हम गुणा कर सकते हैं किसी सदिश में, तो जब एक इकाई का आ जाएगा तो किसी हम परिमाण में, जिस परिमाण में बनाना हो, तो मैं आपको दस परिमाण का बनाना हो, बीस परिमाण का, उसको बीस से गुणा कर दो, उसको पच्चीस से गुणा कर दो, उसको माइनस पच्चीस से गुणा कर दो, हर परिमाण का आपको मिल जाएगा। इससे दिशा पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप जिससे भी गुणा करेंगे गुणा कर देंगे। फायदा क्या होगा, हमारी दिशा में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, वेक्टर हमारा उसी डायरेक्शन में रहेगा। सिंपल हम उसका क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड बदलते रहेंगे उसमें अदिश से गुणा करके, यही इसका बेनिफिट है। ठीक है, तो ये इसका फार्मूला होता है, ए कैप बराबर A vector upon mod of A vector. For example कैसा क्वेश्चन बनता है, जैसे क्वेश्चन एक होगा इसके आगे, यही जैसे यही क्वेश्चन ले लेते हैं, छठा एग्जाम्पल यहीं पे समझते हैं। छठा एग्जाम्पल हमने लिया हुआ है यहाँ पर, कह रहा सदिश एक ए वेक्टर है, इसके अनुदिश एक मात्रक सदिश ज्ञात करो। कहने का मतलब है एक ये ए वेक्टर है, मान लो ये ऐसा दिया गया था कुछ, ये ए वेक्टर हमारे पास दिया गया है two I cap three J cap plus का के कैप, ये हमारे पास ए वेक्टर दिया गया। इसी की दिशा में तुम्हें, इसी की दिशा में तो चाहिए, क्या लिखा है इसने, अनुदिश। अनुदिश मतलब होता है इसी की दिशा में, जिस दिशा में ये वेक्टर है उसी दिशा में। मतलब अगर हमने ये मान लिया, हमें नहीं पता ये किस दिशा में, लेकिन हमने फॉर एग्जांपल ऐसा मान लिया कि इस दिशा में है, तो इसी दिशा में तुम्हें एक क्या चाहिए, इसका मात्रक सदिश चाहिए। मतलब कि हमें क्या चाहिए, ए कैप चाहिए। ए कैप कैसे निकलेगा, आपके पास ए कैप का सर फार्मूला है कि ए वेक्टर में सर इस सदिश में अगर हम इसके परिमाण से भाग दे दें, इसके हम अगर मैग्नीट्यूड से हम भाग कर दे तो हमें क्या मिल जाएगा, वो सिंपल हमें ए कैप मिल जाएगा। मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, अभी आपको बताया, अंडर रूट के अंदर आई कैप के साथ जो कॉफिशिएंट है उसका स्क्वायर, दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस के वन का स्क्वायर, यही तो होगा। तो ए वेक्टर इक्वल टू हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो दूना चार, तीन त्रिका नौ प्लस एक, मतलब कि दस चार चौदह, रूट चौदह आ जाएगा। मॉड ऑफ ए वेक्टर आ गया रूट चौदह। बस ये वैल्यू रख दो। ए वेक्टर हमारे पास दिया गया है two I cap plus three J cap plus का के कैप, और बटे में आपने रूट चौदह से जैसे ही भाग किया आपको क्या मिल गया, मात्रक सदिश मिल गया। अब ये ए कैप है क्या, ये तुम्हारे पास ये सदिश है कि जिसकी दिशा जो इस वेक्टर की थी वही इस वेक्टर की दिशा है, बस इसका परिमाण जो होगा वो एक इकाई है। सिंपल, इसका परिमाण क्या हो गया, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो एक इकाई। अब तुम पूरे का मैग्नीट्यूड निकालोगे तो एक ही इकाई तो आएगा, निकाल के देख लो, ये भी ऊपर रूट चौदह आएगा, नीचे भी रूट चौदह है, तो रूट चौदह चौदह कैंसिल होकर एक ही तो बचेगा। तो कहने का मतलब यही है कि इसका जो परिमाण होगा वो हमारे पास क्या होगा, एक इकाई का होगा। दिशा से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दिशा वही रखेगा। बेस्ट काम इसका यही है। मात्रक सदिश इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वरदान है एक प्रकार से कि वो दिशा में कोई चेंज नहीं करता, दिशा में वही देता है जो हमें चाहिए होता है। और ये हमें बहुत ज्यादा यूज होती है, कहीं कहीं हमें दिशा नहीं बदलनी होती है, सिर्फ उसके परिमाण में कुछ चेंज लाना होता है, वहां पर मात्रक सदिश हम उपयोग में लाएंगे, एकांक सदिश अपना उपयोग में लाएंगे। चले आगे। अब इस पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये तो बेसिक क्वेश्चन हो गया डायरेक्ट फार्मूले का। इसी पर एक ये क्वेश्चन बनता है जो अभी मैंने बताया कि सदिश ए के अनुदिश एक ऐसा सदिश ज्ञात करो जिसका परिमाण सात इकाई है। क्वेश्चन इसी टाइप का बनता है, कभी ये वेक्टर बदल देगा, कभी यहां सात की जगह आठ करेगा, कभी दस करेगा, कभी पांच करेगा, कभी दो करेगा, कुछ भी कर सकता है, वो उसकी इच्छा है। कहा इसने क्या, देखो क्वेश्चन आप समझ में आ जाएगा आपको। कह रहा है एक सदिश है ये ए वेक्टर एक हमारे पास ये सदिश है, ठीक। कह रहा है इसके अनुदिश एक ऐसा सदिश ज्ञात करो जिसका परिमाण सात इकाई का हो। अब इसका परिमाण जो है वो तो है ही, हमें एक इसी की दिशा में, इसी के अनुदिश लिखा है ना, बात समझो, बहुत प्यारा क्वेश्चन। इसी के अनुदिश मतलब इसी की दिशा में, अनुदिश का मतलब होता है जिसकी जो इसकी डायरेक्शन है वही इस वेक्टर की डायरेक्शन होनी चाहिए जो सात परिमाण का होगा, ठीक। तो इसी की दिशा में एक हमें ऐसा सदिश चाहिए, ऐसा सदिश चाहिए जिसका परिमाण जो हो, इस सदिश का परिमाण कैसा होना चाहिए, सात इकाई का परिमाण होना चाहिए। तो सबसे बेस्ट यूज हमारे पास क्या उन काम करेगा यहाँ पे, मात्रक सदिश। देखो डायरेक्ट लिखा नहीं कहीं मात्रक सदिश निकालना, लेकिन अब हमारा दिमाग चलना चाहिए कि यहाँ काम कौन करेगा, मात्रक सदिश। क्योंकि मात्रक सदिश के पास ये क्वालिटी है कि सर इसको हम मात्रक सदिश में अगर बदल लें तो उसकी दिशा से कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि दिशा में वही रखनी है अनुदिश। तो इसको अगर हम मात्रक सदिश में बदल लें तो सर इसकी दिशा वही रहेगी जो हमारे पास इस वेक्टर की दिशा है वही इसकी रहेगी, ये मात्रक सदिश आ गया। अगर ये मात्रक सदिश आ गया तो इसका सर परिमाण कितना होगा, इसका परिमाण होगा एक इकाई। हमें कितना बनाना है, सात। तो अगर हम इस ए वेक्टर में हम अगर सात से गुणा कर देंगे, इस ए कैप में हम सात से गुणा कर देंगे तो हमें सात इकाई का हमें वही सदिश मिल जाएगा जिसकी दिशा यही होगी, बस उसका परिमाण सात इकाई का हो जाएगा। बस यही यहां पर ज्ञात करना है। बात समझ गए सारे लोग? वही काम करेंगे यहां पर। पहले हम क्या करते हैं, पहले एक काम करो, पहले हमने क्या किया, पहले इसी की डायरेक्शन में हमने, इसी की डायरेक्शन में हमने एक मात्रक सदिश निकाला। इसकी डायरेक्शन में हम एक मात्रक सदिश निकालते हैं ए कैप। कैसे निकलेगा ए कैप? पहले ए कैप निकालते हैं। ए कैप निकलेगा A vector upon mod of A vector से। मॉड ऑफ ए वेक्टर निकाल लेते हैं। मॉड ऑफ ए वेक्टर क्या होगा, अंडर रूट के अंदर जो आई कैप के साथ गुणांक है उसका स्क्वायर और जे कैप के साथ जो गुणांक है उसका स्क्वायर। तो मॉड ऑफ ए वेक्टर आ गया दो दूना चार और एक पाँच, मतलब कि रूट पाँच आ गया। ठीक, यहाँ पे रख दो। तो ए कैप बराबर क्या हो गया, ए वेक्टर वही है जो दिया गया ऊपर, I cap minus two J cap और बटे में आ गया रूट पाँच। ये हमारे पास क्या आ गया, ये एक ऐसा वेक्टर आ गया, ये आ गया मात्रक सदिश। ये क्या बता रहा है, ये हमें ये बता रहा है कि इस सदिश का परिमाण एक इकाई है और दिशा यही है जो ये है। ठीक, यही दिशा है, सिंपल यही दिशा है सर, जो इसकी दिशा है वही हमारे पास इसकी दिशा है। ये हमारे पास एक कैप है। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सात इकाई, सात वेक्टर, मतलब सात परिमाण वाला एक हमें चाहिए सदिश चाहिए, जिसकी दिशा यही होनी चाहिए, जो इसकी दिशा है वही इसकी, सबसे एक ही दिशा होगी, कोई दिक्कत नहीं। तो इसकी दिशा वही है जो इसकी दिशा है, तो इस वाले वेक्टर में हम क्या करें, इस वेक्टर में हम अगर सात से गुणा कर दें तो सिंपल हमारे पास ये सेम सदिश हमें मिल जाएगा, जिसकी डायरेक्शन वही होगी, परिमाण सात इकाई का हो चुका होगा, सात से गुणा कर दो इसमें। मान लो इसको हमने बी वेक्टर मान लेते, इसको अगर हम मान लें कि ये हमारे पास बी वेक्टर है, माना लिख लो यहाँ पर, ऐसे डायग्राम बना देना, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा ही लगेगा, समझ में ही आएगा, नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो बी वेक्टर इक्वल टू हमारे पास क्या हो जाएगा, सेवन ए कैप। बस इसमें सात से गुणा कर दो तो हमारे पास वही मिल जाएगा जो हमें चाहिए, बटे में आ जाएगा रूट पांच। तो बी वेक्टर बराबर क्या आ जाएगा, ये बराबर आ जाएगा सात बटे रूट पांच, अलग अलग कर लेते हैं, आई कैप सात दूना चौदह बटे रूट पांच जे कैप, अलग अलग करके लिख दोगे तो अच्छा लगेगा, प्यारा लगेगा। बात सबको क्लियर हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, स्टार मार्क कर लेना। इस प्रकार का क्वेश्चन बहुत बनने के चांस रहते हैं, किसी ना किसी सेट में एक क्वेश्चन सदिश का इस प्रकार का जरूर मिलता है। छोटे क्वेश्चन में दो नंबर में आएगा, ज्यादा लॉन्ग में क्या से आएगा, ये तो इतना है भी नहीं, दो नंबर में आएगा, लेकिन प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, चले आगे अगले टॉपिक पर चलते हैं। उससे पहले क्या करते हैं, सदिशों का योगफल सीख लेते हैं कि सदिशों का योगफल करना कैसे करना है। दो नियम दे रखे हैं अपनी बुक ने, वैसे नियम का ज्यादा खास उपयोग आता नहीं है, बट कहीं आएगा तो समझ लेंगे। दो नियम अपने दे रखे हैं, एक दे रखा उसने त्रिभुज नियम, वैसे इसका यूज उन डेरिवेशंस में आता है जो असमिकाएं दी गई थी, वो मैंने डिटेल लेक्चर में कराई है, देखो मैं करा दूंगा। वैसे त्रिभुज नियम और एक समांतर चतुर्भुज नियम, मैं छोटी छोटी डिटेल में बता देता हूं कि क्या इसका मतलब क्या है, ताकि ये ना रहे कि कोई चीज छूट गई सर। वैसे योग करना है तो आसान, डायरेक्ट योग करना हो तो, तो ऐसे ही सीख सकते। त्रिभुज नियम ये कहता है, त्रिभुज नियम क्या कहता है कि अगर त्रिभुज की अगर त्रिभुज की दो संलग्न भुजाएं किन्हीं दो वेक्टर को निरूपित करती हैं, मतलब कि अगर ये ए वेक्टर को निरूप, मतलब ये भुजा ए वेक्टर को निरूपित कर रही है और ये बी वेक्टर को निरूपित कर रही है, कि त्रिभुज की कोई भी दो संलग्न भुजाएं, संलग्न मतलब कि जुड़ी हुई दो भुजाएं किन्हीं दो वेक्टर को निरूपित करती है, मतलब इसी डायरेक्शन में होना चाहिए, ए वेक्टर ऐसा है तो बी वेक्टर ऐसा होना चाहिए। तो त्रिभुज की जो तीसरी भुजा होती है, त्रिभुज की जो तीसरी भुजा होती है विपरीत डायरेक्शन में, जैसे ए इधर गया बी इधर गया तो सी इधर आना चाहिए था, विपरीत दिशा में अगर हम ले लें तो वो इसके योग को प्रदर्शित करती है, इसे परिणामी भुजा भी बोलते हैं। आर वेक्टर इक्वल टू होता है ए वेक्टर प्लस का बी वेक्टर। ये सिंपल सी बात कहता है। क्या कहता है, मैं एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूं कि त्रिभुज की दो संलग्न भुजाएं किन्हीं दो वेक्टर, दो सदिशों को निरूपित करती है, ए और बी जिन्हें निरूपित कर रही है, तो त्रिभुज की जो बची हुई तीसरी भुजा होती है विपरीत डायरेक्शन में उनके योग को निरूपित करती है, उनके परिणामी को निरूपित करती है। दो सदिशों का परिणामी का मतलब होता है उनका योग, R vector equal to A vector plus B vector, यही कहता है सिंपल। ठीक, समांतर चतुर्भुज वाली बात क्या कहता है? समांतर चतुर्भुज ये कहता है कि हमारे पास समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजाएं, समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर और ये बी वेक्टर, समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजाएं दो सदिशों को अगर निरूपित करती हैं, दो सदिशों को निरूपित करती हैं, समांतर चतुर्भुज है, समझ रहे हैं ना, आगे ऐसे dot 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 कर दो तो ये समांतर चतुर्भुज है। ठीक, ये इसके समांतर भुजा, ये इसके समांतर भुजा होती है। तो अगर समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजा है, जो डायरेक्शन कैसी हो रही, एक ही बिंदु से दो अलग अलग डायरेक्शन में जा रहा है, तो ए और बी वेक्टर अगर हमारे पास दो सदिशों को निरूपित करता है तो इसका जो विकर्ण होता है ना वो इसके परिणामी को निरूपित करता है, ये आर वेक्टर को निरूपित करता है, मतलब परिणामी जो होता है वो दोनों सदिशों के योग को निरूपित करता है। आर वेक्टर जो होता है वो A vector plus B vector के बराबर होता है। सीधी सी बात है। वैसे मैंने दोनों डेराइव भी कराए थे, डिटेल लेक्चर में जाओगे तो वहां पे डेरिवेशन भी इसके मिल जाएंगे, तो वहां पे आपको मिल जाएगा डेरिवेशन। तो वैसे का कंडीशन क्या है कि देखो, या तो कंडीशन ऐसी होगी कि एक हमारे पास वेक्टर ऐसा जा रहा था, उसी के बाद एक दूसरा वेक्टर ऐसे स्टार्ट हो रहा था, मतलब एक ही डायरेक्शन में एक ही डायरेक्शन में था, तो सिंपल हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ मिला लेंगे और इसमें त्रिभुज नियम से इसको सॉल्व कर लेंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि एक वेक्टर ऐसा जा रहा था, एक ऐसे जा रहा था, मतलब ये इधर गया, यहीं से दूसरा इधर जा रहा था, तो इसको क्या करेंगे, इसको भी इसके साथ ऐसे मिला के फिर समांतर चतुर्भुज बना लेंगे। मतलब कहने का ये है कि इसको भी क्या करेंगे, ऐसे उठा के इसको ऐसे बना लेंगे, तो फिर इसको समांतर चतुर्भुज के रूप में बना लेंगे। ठीक, ये दो भुजाएं हैं मान लो, तो समांतर चतुर्भुज कैसे बनेगा, ऐसे ऐसे समांतर चतुर्भुज बना लेंगे।
ठीक, तो ये कौन सी कंडीशन, इस कंडीशन को फॉलो कर जाएगा, तो ये वाली डायरेक्शन जो होगी वो इसके दोनों के योग को दर्शाएगी, ये कंडीशन होगी तो ये वाली इसके योग को दर्शाएगी, ये वाली इसके योग को दर्शाएगी, सीधी सी बात है बस। और यही दोनों कंडीशन है, बाकी ज्यादा जब डिटेल में जरूरत पड़ेगी तो मैं बताऊंगा, वैसे इतने से अपना काम चल जाएगा। अभी फिलहाल में अपने को मार्क्स पर ज्यादा फोकस करना है, कॉन्सेप्ट तो हम लोगों ने पहले भी सीख रखे हैं, बाकी मैं इतना जो डिस्कस कर ही दूंगा जितना कॉन्सेप्ट है आपका काम होना चाहिए पहले, ठीक है, बाकी क्लियर होनी चाहिए सारी चीजें। ये त्रिभुज नियम हो गया, समानता चतुर्भुज नियम होगा। क्वेश्चन कैसा बनता है, अगर डायरेक्ट क्वेश्चन की बात करें, दो सदिश दे रखे हैं, कह रहा है इन दोनों सदिशों के योगफल के अनुदिश मात्रक सदिश निकालो, मतलब दो क्वेश्चन एक ही में इनबिल्ट है। पहले तो इन दोनों के सदिशों का योगफल निकालना है, फिर उसके अनुदिश मात्रक सदिश निकालना है। दोनों चीजें हमें आसान है, पता है कैसे करना है। योगफल निकालना, अगर इन दोनों सदिशों का योगफल निकालना है तो हम लिख लेते हैं, माना इसको एक सदिश मान लेते हैं ताकि आसान रहे, माना सी वेक्टर इक्वल टू है A vector plus B vector, तो सी वेक्टर इनका क्या हो जाएगा, योग। योग में कुछ नहीं होता, आई कैप वाला आई कैप के साथ जुड़ेगा, जे कैप वाला जे कैप के साथ जुड़ेगा, के कैप वाला के कैप के साथ जुड़ेगा, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो आई को आई के साथ जोड़ लो, फोर आई कैप, दो को जे के साथ जोड़ लो, दो एक तीन जे कैप, माइनस पांच और प्लस के तीन को जोड़ लो तो माइनस का टू के कैप। ये हमारे पास सी वेक्टर आ गया, ठीक। ये क्या आ गया, ये सिंपल हमारे पास योगफल आ गया, दोनों सदिशों का योगफल आ गया, एडिशन आ गया, ठीक, योगफल आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं। अब इसी सदिश के अनुदिश, अब ये कोई सदिश सी होगा, इसी के अनुदिश हमें एक मात्रक सदिश चाहिए, फिर से वही काम करना है, फार्मूला ही है आपके पास, इसी सदिश के अनुदिश मात्रक सदिश चाहिए तो सी कैप इक्वल टू हो जाएगा C vector upon mod of C vector, ठीक। तो सी कैप इक्वल टू हो गया, सी वेक्टर हमारे पास है four i cap three j cap minus two k cap. C cap ऐसा करते हैं मॉड ऑफ सी इधर ही निकाल लेते हैं, क्यों वहां पे निकालो। मॉड ऑफ सी क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर ए स्क्वायर मतलब कि चार का स्क्वायर, फिर तीन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह प्लस नौ प्लस का चार, सोलह चार बीस नौ उनतीस, मतलब कि रूट उनतीस हो जाएगा, ठीक। ये हमारे पास क्या आ गया, ये इसका मापांक आ गया, मॉडुलस आ गया, परिणाम आ गया। अब यहां पर लिख दो सी कैप हमारे पास क्या है, रूट उनतीस। सभी को अलग अलग करके लिख दो तो उससे थोड़ा मजा आता है, आसान रहता है। आई कैप थ्री बटे रूट उनतीस, जे कैप माइनस का टू बटे रूट उनतीस के कैप, ये आ गया हमारे पास सी कैप। बात क्लियर है सभी को। पहले हमें इसमें योगफल निकालना था, ऐसे ही क्वेश्चन करेगा, कभी कह देगा इसका योगफल निकालो, उसके बाद इसका एकांक सदिश निकालो। अभी इसमें कह देता कि इन दोनों के योगफल के अनुदिश योगफल की, हाँ योगफल के अनुदिश बोल देता कि योगफल के अनुदिश एक ऐसा सदिश चाहिए जिसका परिमाण 12 इकाई हो। इसी में आगे और इनबिल्ड कर सकता था कि इन योगफल के अनुदिश एक ऐसा सदिश सदिश चाहिए जिसका परिमाण 12 इकाई हो। तो पहले तो योगफल निकालते, फिर इसका मात्रक सदिश निकालते ये, और फिर परिमाण में 12 इकाई करना था तो 12 से गुणा कर देते, बस और क्या ही करेगा, इतनी बातें करेगा, इससे ज्यादा तो नहीं कुछ करेगा। यहाँ तक अच्छा सबको समझ में आ रहा, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही, कोई डाउट तो नहीं लग रहा कि सर क्या ही चल रहा है, सबको बातें सारी क्लियर हो रही हैं। अभी आसान आसान चीजें चल रही हैं, ऐसा कोई भी टफ टॉपिक नहीं स्टार्ट हुआ है। आगे अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी मिलेंगे जो थोड़ा सोचना पड़ेगा, जो सदिशों के गुणनफल पर आधारित होते हैं उनमें क्वेश्चन अच्छे बनते हैं, अदिश के गुणनफल पर क्वेश्चन अच्छे बनते हैं, वो अभी आगे डिस्कस करेंगे। अभी ये सारी चीजें डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन भी आते हैं, एक एक दो दो मार्क्स में ये सारे क्वेश्चन आते हैं, इससे सारे टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, तो हमें कवर सारा करना है, ठीक है, क्योंकि ये आगे कहीं कॉन्सेप्ट इसका यूज हो रहा होगा लॉन्ग क्वेश्चन में, तो वो भी तो काम आना ही चाहिए ना। अब चलते हैं अगले टॉपिक पर, दिक अनुपात और दिक कोसाइन के बारे में पढ़ते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये टॉपिक थ्री डी में तो बहुत ही पूरा भरा, थ्री डी तो पूरा इसी से चालू होगा, तो बेसिक बात यहाँ से सीख लेते हैं। यहाँ पे तो थोड़ा यूज है इसका, थ्री डी में बहुत ज्यादा यूज है, तो यहाँ से छोटा सा इंट्रोडक्शन इसका ले लेते हैं कि दिक अनुपात और दिक कोसाइन होते क्या है। इसको ऐसे समझते हैं, मान लो हमने एक्स वाई जेड तीन एक्सेस बनाई, ठीक, हमने एक्स वाई जेड तीन एक्सेस बनाई, ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये हमारे पास वाई अक्ष है, ये हमारे पास जेड अक्ष है। इस पर हमारे पास कोई बिंदु P है, x comma y comma z, ये हमारे पास बिंदु है, ये बिंदु O है, ओरिजिन, इससे हमने P को मिला दिया, ये हमारे पास OP vector बन गया, ठीक। होता क्या है कि कोई सदिश है, ये OP हमारे पास एक सदिश है, तो OP सदिश जो x अक्ष के साथ, जो OP ये सदिश है, ये जो x अक्ष के साथ कोण बनाता है, इसे हम अल्फा से डिनोट करते हैं। ये OP सदिश जो y अक्ष के साथ कोण बनाता है उसे हम बीटा से निरूपित करते हैं। और जो ये OP सदिश है जो ये z अक्ष के साथ कोण बनाता है इसको हम गामा से निरूपित करते हैं। तो अल्फा बीटा गामा जब इनके हम क्या करते हैं, कोसाइन ले लेते हैं इन कोणों के, इन अल्फा बीटा गामा के जब हम कोसाइन ले लेते हैं कि कॉस अल्फा, कोसाइन मतलब कि कॉस, कॉस बीटा और कॉस गामा, जब इनके हम कॉस ले लेते हैं तो इसे ही हम बोलते हैं दिक कोसाइन। पहले दिक कोसाइन की बात कर लेते हैं। कोसाइन लिखा ही है, नाम में कोसाइन लिखा है, वो फुल फॉर्म है हमारे पास कॉस का, इसे हम बोलते हैं दिक कोसाइन, डिकोसाइन बोल सकते हैं। तो जब होता क्या है कि किसी सदिश का, किसी वेक्टर का यक्स अक्ष के साथ जो कोण बन रहा होता है, या फिर जो वाई अक्ष के साथ जो कोण बन रहा होता है, या जो जेड अक्ष के साथ कोण बन रहा होता है, अल्फा बीटा गामा, इनका जब हम इसका कॉस ले लेते हैं, इनके कोणों के साथ जब हम कॉस लगा लेते हैं, मान लो 45 डिग्री है, कॉस 45 ऐसा कुछ हो सकता है, कॉस बीटा कॉस ले लेते हैं, तो इन्हें ही हम बोलते हैं दिक कोसाइन। और इसमें एक इंपॉर्टेंट रिलेशन भी होता है, दिक कोसाइन को होता क्या है, इसको दिक कॉस अल्फा को हम एल से दर्शाते हैं, स्टैंडर्ड है, ज्यादा परेशान नहीं होना क्यों एल से दर्शाते हैं, पी से, टी से, क्यू से क्यों नहीं दर्शाते, इन सब चक्कर में नहीं पड़ना। एक स्टैंडर्ड बनाया गया कि इसे हम एल से दर्शाते हैं, इसे हम एम से दर्शाते हैं, इसे हम एन से दर्शाते हैं। एक इंपॉर्टेंट यहां से रिलेशन निकल के आता है कि L square plus M square plus का एन स्क्वायर जो होता है वो वन के इक्वल होता है। इसका प्रूव भी मैंने वहां पे कराया हुआ था डिटेल लेक्चर में। एल स्क्वायर मतलब क्या हो गया cos square alpha, M square मतलब क्या हो गया कॉस स्क्वायर बीटा, एन मतलब हो गया कॉस स्क्वायर गामा, इसका इक्वल टू वन होता है। ये बात हमें इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इससे काफी क्वेश्चन भी हम सॉल्व करेंगे, इनको याद रखना है, दोनों बातें याद होनी चाहिए। मतलब दोनों बातों का मतलब एक ही है कि L square plus M square plus N square equal to one होता है, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal to हम वन लिखते हैं। इन्हीं कोणों के जो कोसाइन होते हैं इन्हें हम दो कोसाइन बोलते हैं। ठीक, सीधी सी बात ये हो गई। ठीक, एक बात तो ये हो गई। दिक अनुपात क्या होते हैं? दिक अनुपात, दिक अनुपात का अभी मैं डायरेक्ट फार्मूला लिखता हूं, बाकी अभी क्वेश्चन एक करेंगे ये वाला, इससे क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा। दिक अनुपात बेसिकली दिक अनुपात को हम ए बी व सी से दर्शाते हैं। क्या होते हैं? ए बी व सी। इसका दिक कोसाइन के साथ क्या संबंध होता है वो डायरेक्ट फार्मूला मैं लिखता हूं। इसका दिक कोसाइन के साथ संबंध होता है कि एल बटे अगर हम मॉड ऑफ ओपी ले लें, मॉड ऑफ ओपी समझ रहे हो? देखो एल क्या है, एल है इस ओपी वेक्टर का एक्स अक्ष के साथ जो कोण बन रहा है उसका कॉस लिया गया तो वो एल है। और इस कॉस एल, इस कॉस अल्फा में अगर हम इस ओपी वेक्टर का परिमाण से भाग लगा दे तो हमें ए मिल जाता है। ऐसे बी हमें कब मिलता है, जब हम एम में हम क्या करते हैं ओपी वेक्टर से भाग लगा देते हैं। ऐसे हमें सी कब मिलता है, जब हम एन वेक्टर एन में इस ओपी वेक्टर से भाग लगा देते हैं। ठीक, ये फार्मूले हमारे पास डायरेक्टली काम आएंगे कि ए बराबर होता है एल बटे मॉड ऑफ ओपी, बी बराबर होता है एम ऑफ एम बटे मॉड ऑफ ओपी, सी बराबर होता है एन बटे मॉड ऑफ ओपी। इनमें कंफ्यूज ना होना, अभी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। अभी तुम सिंपल याद रखो कि ये क्या है, बस ये समझ लो। अगर हम इसको इस साइड भेज दें तो ये हो जाएगा ए गुणे ओपी वेक्टर, एम बराबर हो जाएगा, इसको इधर भेज दो तो बी ओपी वेक्टर, और ये एन बराबर हो जाएगा सी ओ पी वेक्टर। अभी समझ में आ जाएगी। ठीक, देखो होता क्या, मैं अब पहले क्वेश्चन पे चलता हूं तो ही ज्यादा क्लियर होगा कि दिक अनुपात तो क्वेश्चन से क्लियर होगा। दिक अनुपात जबकि सबसे आसान है, यहाँ पे भले कंफ्यूजिंग लगे थोड़ा सा, लेकिन बहुत आसान है। कैसे दिक अनुपात कैसे लिखना है, जैसे ये एक वेक्टर ए दिया गया है, अरे जो तुमने अदिश घटक लिखे थे अभी, जो तुमने अदिश घटक लिखे थे, अदिश घटक क्या लिखे थे, जो आई जे और के के साथ जो गुणांक थे वही अदिश घटक थे ना। इस आई के साथ जो गुणांक है, जे के साथ, के के साथ, वो अदिश घटक थे ना। और उन्हीं अदिश घटक को ही एक प्रकार से दिक अनुपात बोलते हैं। यहां पर दिक अनुपात इसके डायरेक्टली लिखोगे कि ए हमारे पास क्या है वन, बी हमारे पास क्या है वन और सी हमारे पास क्या है माइनस का टू। यही हमारे पास दिक अनुपात होते हैं। पहले किसी वेक्टर को देख के हम दिक अनुपात ही लिखते हैं, उसके बाद हम दिक कोसाइन निकालते हैं इस फार्मूले से, जो हमने ये फार्मूला लिखा दिक अनुपात में कि एल एम एन कैसे मिलेंगे, उसके लिए तुम्हें ये फार्मूला याद रखना है कि एल निकालने के लिए हमें A into mod of E करना पड़ेगा, एम निकालने के लिए B into mod of E करना पड़ेगा, एन निकालने के लिए C into mod of OP करना पड़ेगा। ये बात क्लियर है सभी को? यहां तक किसी को डाउट तो नहीं है? <coughs> ठीक है, यहां मुझे लग रहा कंफ्यूजन हो गया, मैंने उल्टा लिख दिया क्या? Maybe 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 हमें लग रहा मैंने उल्टा लिख दिया है। हाँ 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 हाँ, एक सेकंड रुकना, उल्टा ये लिख दिया, दिक अनुपात जो हम लिखेंगे, कंफ्यूजन, दिक अनुपात जो हम लिखेंगे वो हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास होगा ए, ए बराबर हो जाएगा एल बटे मॉड ऑफ ओपी। हाँ ये सही है यार, क्या लिख रहे थे पहले भी यही लिखा था क्या? ना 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 ना, एल बराबर होगा ए बटे मॉड ऑफ ओपी, हाँ एम बराबर होगा बी बटे मॉड ऑफ ओपी, एन बराबर होगा सी बटे मॉड ऑफ ओपी। ये सही है यार, वो गलत हो गया था। ये फार्मूला याद रखो। होता क्या है देखो, दिक अनुपात तो हम डायरेक्टली लिख लेंगे। कैसे? जैसे अब कोई हमें क्वेश्चन जब दिया जाएगा वो इस रूप में दिया जाएगा कि कोई सदिश है, इस सदिश के दिक अनुपात लिखिए और इसकी सहायता से इसकी दिक कोसाइन लिखिए। तो इस सदिश के पहले हमने दिक अनुपात कैसे लिखने हैं, आप जो भी वेक्टर दिया गया है इसके साथ जो गुणांक है वही एबीसी होते हैं, यही हमारे पास क्या हो गए, ये सिंपल हमारे पास दिक अनुपात हो गए। दिक अनुपात वही होते हैं जो आई जे के के साथ गुणांक होते हैं, यही हमारे पास दिक अनुपात होते हैं। दिक कोसाइन क्या होते हैं? दिक कोसाइन निकालने के लिए इन फार्मूलों की मदद लेनी है। एल एम एन दिक कोसाइन है। अगर देखो एक तरीका तो ये है कि हमें या तो एंगल पता हो अल्फा बीटा गामा, तो कॉस अल्फा निकाल लें, सीधे हमारे पास एल आ जाएगा, कॉस बीटा ये एम आ जाएगा, गामा रख दो एन आ जाएगा, मतलब ये तीस डिग्री साठ है नब्बे अस्सी सबकी वैल्यू रखी, एल एम एन की वैल्यू आ गई। लेकिन कोई जरूरी नहीं कि हमें एंगल दिया जाए, एंगल अगर नहीं दिया जाएगा तो हमें कैसे निकालना है, मतलब सिर्फ ये ओपी वेक्टर अगर हमें पता है फिर कैसे निकालना है, ये सिर्फ वेक्टर पता है तो हम अल्फा बीटा गामा ये एल एम एन कैसे निकालेंगे। तो उसके लिए ये फार्मूला ये है कि एल निकालने के लिए ए बटे मॉड ऑफ ओपी, ए तुम्हें पता है दिक अनुपात है, बी भी दिक अनुपात है, सी भी दिक अनुपात है। मॉड ऑफ ओपी कैसे निकलेगा, ये ओपी वेक्टर एक प्रकार से दिया गया है, इस ए वेक्टर का क्या करो, परिमाण निकाल लो, परिमाण निकाल लेते हैं। ये ओपी वेक्टर तो है, इसी के सापेक्ष तो निकालना है, तो ये वन का स्क्वायर, ये वन का स्क्वायर और ये हो गया माइनस टू का स्क्वायर।
तो ए वेक्टर बराबर आ गया हमारे पास एक प्लस एक प्लस का चार, मतलब ए वेक्टर बराबर आ गया रूट का छह, ये हमारे पास आ गया ए वेक्टर। ये दिक अनुपात आ गए। अब हम लिख लेते हैं दिक कोसाइन। दिक कोसाइन दोनों चीजें हमें निकालनी है, यहाँ पे दिक अनुपात भी निकालने हैं और दिक कोसाइन भी। तो आप L कैसे निकालोगे, L बराबर A बटे मॉड ऑफ OP, या OP की जगह यहाँ पर A vector है तो mod of A vector. A हमारे पास क्या है one, mod of A vector अभी तुमने निकाला क्या आया है छह, रूट छह। M निकालो, B बटे मॉड ऑफ ए, B हमारे पास कितना है एक, मॉड ऑफ ए वेक्टर हमारे पास कितना है रूट छह, ठीक। ऐसे ही हमारे पास क्या है एन, सी बटे mod of A vector, C हमारे पास कितना है माइनस का दो, ये कितना है रूट छह। ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, ये दिक कोसाइन हो जाएंगे। ये बेसिकली ऐसे हमें दिक अनुपात निकालना है और ऐसे दिक कोसाइन निकालना है। दोनों बातें क्लियर है। किसी को डायरेक्शन कोसाइन में दिक्कत है या डायरेक्शन रेशियो में कोई दिक्कत हो तो बताओ। दिक अनुपात मतलब डायरेक्शन रेशियो, दिक अनुपात मतलब दिक अनुपात मतलब डायरेक्शन रेशियो, दिक कोसाइन मतलब दिक जो डायरेक्शन हमारे पास कोसाइन होते हैं। दिक का मतलब यहाँ पर डायरेक्शन से है कि डायरेक्शन की बात कर रहा है। बात क्लियर हो गई सभी को। इस पर डायरेक्ट यही एक क्वेश्चन ऐसा ही बनता है कि दिक अनुपात दिक कोसाइन पूछेगा। फार्मूला याद रखो, ए बी सी तुम्हें मिल ही जाएंगे डायरेक्ट इससे देख के। फार्मूला थोड़ा जो कंफ्यूजन था वो क्लियर हो गया हम लोगों का कि L बराबर L का जो हमारे पास A से संबंध है वो L बराबर A बटे मॉड ऑफ OP, M बराबर B बटे मॉड ऑफ OP, N बराबर C बटे मॉड ऑफ OP होते हैं। इससे आप निकाल लोगे, ठीक है। चले आगे, यहां तक कोई डाउट तो नहीं। आगे जो हमारा पार्ट स्टार्ट होता है वो होता है दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश। ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसको कैसे समझना है सेम इसी तरीके से समझते हैं। इसके लिए भी एक्स वाई जेड एक्सिस बनाते हैं तो अच्छे से क्लियर होगा। रिलेटेड टॉपिक है, जैसे हमने बिंदु का स्थिति सदिश निकाला था वैसे ही एक टॉपिक है, ये समझो कि हमारे पास एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये जेड अक्ष है। अब दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश चाहिए, मतलब कि मान लो हमारे पास एक बिंदु यहां पर है ये P, एक यहां पर बिंदु है ये Q। इस बिंदु P के निर्देशांक है x1, y1 और z1। इस Q के निर्देशांक हैं x2, y2, z2। बिंदु P के निर्देशांक भी पता है, Q के भी पता है, और इन बिंदुओं को मिलाने वाला हमें सदिश चाहिए। मान लो हमें PQ निकालना है, ऐसा भी हो सकता है QP भी, दोनों बातों का मतलब अलग होगा, अभी बता देंगे। P से Q की तरफ जा रहे हैं तो बात अलग है, Q से P की तरफ, क्योंकि डायरेक्शन सदिश है, वेक्टर है, मतलब कि सदिश का फर्क पड़ेगा, दिशा का फर्क पड़ेगा, दिशा के बगैर काम नहीं चलेगा। परिमाण तो कोई दिक्कत नहीं, दिशा का फर्क पड़ने वाला है, परिमाण तो नहीं बदलेगा। अब तुम्हें क्या करना है, तो मैं सिंपल मान लो ये PQ vector चाहिए, पी क्यू वेक्टर चाहिए। पहली बात तो ये समझो, अगर ये क्यू वेक्टर का तुम्हें स्थिति सदिश लिखना हो, इस क्यू का, क्यू वेक्टर कह रहे हैं, इस क्यू बिंदु का तुम्हें स्थिति सदिश लिखना हो तो क्या करते थे तुम, ये मूल बिंदु होता था, इससे तुम इसको मिला लेते थे तो ओपी निकाल लेते थे। कैसे, x two i cap y two j cap z two k cap क्या हो जाएगा, इस बिंदु क्यू का स्थिति सदिश हो जाएगा x two i cap y two j cap z two k cap. एक प्रकार से अगर लिखना चाहें ओ क्यू वेक्टर हम लिखना चाहें तो ओ क्यू वेक्टर कैसे लिखेंगे सर, ये हो जाएगा x two i cap plus y two j cap plus z two k cap, ऐसे तो लिखेंगे। ऐसे ही तुम ओ से मान लो अगर पी को मिला लेते तो अगर तुम ओपी, पी वेक्टर का स्थिति, पी बिंदु का स्थिति सदिश लिखना चाहो तो क्या लिखोगे, ओपी वेक्टर। हमेशा स्थिति सदिश कहां से लेते हैं, ओरिजिन से, मूल बिंदु से, मूल बिंदु से इस बिंदु की स्थिति लेते हैं। तो ये क्या होगा, x one i cap y two y one j cap plus z one k cap, ये हमारे पास हो जाएंगे। हमें क्या चाहिए, हमें ये पी क्यू चाहिए, पी क्यू। तो पी क्यू कैसे मिलेगा, आप सिंपल इतना याद रखो, पी क्यू के लिए तुम क्या करते हो, पी क्यू के लिए ओ क्यू माइनस ओ पी करते हो, ओ क्यू माइनस ओ पी। देखो कैसे, इस क्यू से जो बाद में लिखा है उससे पहले वाले को घटाते हो, तो इस क्यू से तुम पी को घटा रहे हो और ओ क्या इंडिकेट कर रहा है, उसका स्थिति सदिश। तो ओ से क्यू, ओ क्यू से आपने ओपी को घटा दिया, इस ओ क्यू से इस ओपी को घटा देना है, जो लास्ट में होगा उससे पहले वाले को घटाओगे, तो क्यू से पी को घटा रहे हैं तो पी क्यू कैसे लिखोगे सर, पी क्यू वेक्टर हमारे पास हो जाएगा O Q minus O P, O Q minus O P सीधा x two minus x one, ऐसे ही समझ लो, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, ऐसे ही हो जाएगा x two minus x one i cap plus y two minus y one j cap plus z two, writing बड़ा गंदी हो जाती है, j cap plus z two minus z one k cap. ये हमारे पास क्या हो जाएगा, O P, O Q, P Q vector. अगर किसी के दिमाग में आए कि सर क्यूपी वेक्टर भी यही रहेगा, नहीं, क्यूपी वेक्टर में क्या चेंज होगा कि आप पी से ओ को माइनस करोगे, अरे क्यूपी, अगर पी क्यू है तो क्यू से पी को माइनस कर रहे हो, अगर क्यूपी है तो पी से क्यू को माइनस कर रहे हो, तो यहां पर क्या होगा, ओपी वेक्टर माइनस का ओ क्यू वेक्टर। तो यहां से क्या होगा, डायरेक्शन बदलने से क्या हो जाएगा, ये जो x two minus x one था, अब हम क्या कर रहे हैं, पी से क्यू को माइनस कर रहे हैं, तो x one minus x two हो जाएगा, तो x one minus x two i cap plus y two minus y one j cap plus z two minus z one k cap. ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा क्यूपी वेक्टर। पी क्यू मतलब होता है कि बाद वाले से पहले को क्यू से पी को माइनस करोगे, और अगर क्यूपी है, पी क्यू मतलब होता है क्यू से पी को माइनस करना, और अगर क्यूपी है तो पी से क्यू को माइनस करोगे, ये दोनों बातों का अंतर हो जाएगा। समझ गए ना। पी और क्यू की हमने स्थिति सदिश यहां पे लिख दी। ये क्या है, पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर मतलब होता है स्थिति सदिश, ठीक। ये पोजीशन वेक्टर से हमने क्या किया, इनके दो बिंदुओं जब मिला दिए, अगर कोई दो बिंदु अलग अलग दिए गए हैं, अभी तो ये मूल बिंदु था, अब अगर दो अलग अलग बिंदु हैं तो कैसे स्थिति सदिश लिखेंगे, इस पर क्वेश्चन भी अच्छे अच्छे बनते हैं, तो उनकी हम बात आगे करने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें, जैसे इस पर एक क्वेश्चन ये दिया भी गया है कि एक बिंदु P दिया गया है, एक बिंदु Q दिया गया है, ये P है ये Q है। अब इस बिंदु का तुम स्थिति सदिश लिख सकते हो ना, सीधा ओपी वेक्टर तुम लिख सकते हो ना। क्या होता है कि सर जो हमारे पास ये बिंदु ये दिए जाते हैं इनके साथ सिंपल क्या करो, बस आई जे के लगा दो। अब यहां पर के जीरो है तो लिख देते हैं भाई जीरो के लिख देते हैं, जीरो है तो जीरो के, two I cap three J cap और प्लस का जीरो के कैप, ठीक। ऐसे अगर हमारे पास ओ क्यू वेक्टर है तो हम यहां पे लिख सकते हैं माइनस का आई कैप माइनस का टू जे कैप और माइनस का फोर के कैप। एक छोटी सी बात और बतानी थी, जीरो से याद आ गया, पीछे एक बात छूट गई है, पीछे एक बात ये छूट गई, अदिश घटक में हमने बताया था कहां सदिश अदिश घटक पढ़ाए थे, ये यहाँ ये पढ़ाए थे। अगर तुमसे क्वेश्चन ऐसा आ जाए, मान लो एक एग्जाम्पल और ले ले, एग्जाम्पल तुम्हारे पास ए वेक्टर बराबर ऐसा आ गया कि माइनस का जे कैप और प्लस का के कैप है, इसमें आई कैप कहीं नहीं है, और आपसे बोल दे इसके अदिश और सदिश घटक लिखो तो कैसे लिखोगे आप? ऐसे इसमें दिखाओगे कि अदिश घटक जब लिख रहे होगे तो वो जीरो भी लोगे कि आई कैप का गुणांक क्या रहा होगा। यहां पर इसको अगर हम प्रॉपर रूप में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, ए वेक्टर बराबर हमारे पास हो जाएगा जीरो आई कैप माइनस का जे कैप प्लस का के कैप। तो आई कैप का गुणांक यहां पर क्या है, आई कैप का गुणांक यहां पर सर जीरो है, तो यहां पर ये क्या हो जाएगा जीरो, जे का माइनस वन और के का प्लस वन। ऐसे ही जब इसके सदिश घटक लिखोगे तो क्या लिखोगे कि जीरो आई कैप माइनस का जे कैप और कॉमा के कैप, ठीक। तो ऐसे ही लिखोगे, मतलब अगर यहाँ पे कोई नहीं दिया गया है घटक, मतलब वो जीरो है, और जीरो उसको दिखाओगे कि अदिश मुझे आई वाला वो जीरो है, ये आई वाला जीरो है, इसीलिए मुझे याद आ गया। तो याद रखना कोई चीज छूटनी नहीं चाहिए, इस वजह से मैं कोई चीज छोड़ना नहीं चाह रहा हूं। तो सिंपल ये हो जाएगा कि अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन बनता है, जब इस पर क्वेश्चन थोड़ा लॉजिकल अगर पूछेगा, मतलब कुछ थोड़ा घुमाने की कोशिश करेगा, तो यही घुमाएगा कि एक कोई भी नहीं देगा, जे या के में नहीं दिया तो वो जीरो लोगे, उसको दिखाओगे कि यहाँ पे जीरो है, ये जीरो है, ठीक, इसको प्रॉपर लिखोगे। आगे बात करते हैं, अपने क्वेश्चन पे चलते हैं, बात क्लियर है ना। अब यहां से क्या है कि हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पी क्यू। पी से क्यू उसने दिया भी है, देखो पी से क्यू मतलब हम पी से क्यू की तरफ जा रहे हैं, तो ये क्या होगा ओ क्यू माइनस ओ पी। तो पी क्यू बराबर क्या आ जाएगा, पी क्यू वेक्टर बराबर आ जाएगा ओ क्यू माइनस ओ पी, इससे इसको घटा लेते हैं, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, दो माइनस, यहां से क्या है क्यू से आप पी को घटा रहे हो, क्यू से पी को, तो माइनस एक माइनस दो, माइनस एक माइनस दो, फिर इसके साथ आई कैप लगा, आई कैप मैं बाहर लगा लेता हूं, प्लस माइनस दो माइनस तीन, माइनस दो माइनस तीन, J cap plus minus चार और माइनस ज़ीरो के कैप। तो यहाँ से पी क्यू वेक्टर कितना आ जाएगा, पी क्यू वेक्टर आ जाएगा माइनस का तीन आई कैप माइनस का पांच जे कैप और माइनस का चार के कैप, सब माइनस की वैल्यू, ये आ जाएगा पी क्यू वेक्टर। समझ गए ना? पी क्यू इसने बोला भी था, देखो मिलाने वाले एवं पी से क्यू की तरफ दिष्ट, इस पी से क्यू को मिलाने वाले, इस पी से क्यू को मिलाया और फिर इसकी तरफ पी से क्यू की तरफ दिष्ट हो, पी से क्यू की तरफ दिष्ट हो, ये हमें कह रहा है, तो पी से क्यू की तरफ दिष्ट कर दिया। अगर क्यू से पी की तरफ हो तो ऐसा भी लिख सकता है, इस तरफ ऐसे कर दिया अगर, तो क्यू से पी की तरफ दिष्ट हो जाएगा, सीधी सी बात ये है। इस चिन्ह का भी ध्यान रखना। तो पी से क्यू की तरफ दिष्ट था तो O Q minus O Q कर लिया, इससे इसको माइनस कर लो, माइनस ये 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 सिंपल हो जाएगा। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं यहां तक, सबको क्लियर है ना यहां से? चले आगे, आगे बात शुरू होती है हमारे पास खंड सूत्र की। इस पर एक ही क्वेश्चन बनता है, अपने बुक में भी एक ही दिया है, एग्जाम में भी हर बार एक ही प्रकार का क्वेश्चन आया है और इससे ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं। खंड सूत्र सब लोग पढ़े हो, जैसे निर्देशांक ज्यामिति में चीजें चलती थी वैसी लगभग चीजें चल रही हैं। निर्देशांक ज्यामिति में हम लोग पढ़े थे ना विभाजन सूत्र, वही खंड सूत्र है, मतलब अंतः विभाजन बाह्य विभाजन, दो प्रकार के आपने सूत्र पढ़े थे इसमें। एक था सर अंतः विभाजन, एक था बाह्य विभाजन, बाह्य विभाजन, दो प्रकार के तुमने विभाजन पढ़े, एक सर था अंतः विभाजन और एक था हमारे पास बाह्य विभाजन। अगर हम यहां से अंतः विभाजन की पहले बात कर लेते हैं, छोटी छोटी बातें रह गई हैं। अंतः विभाजन का मतलब क्या है कि मान लो एक बिंदु हमारे पास ये है, ऐसे समझते हैं, एक बिंदु ये P है, एक बिंदु ये Q है। इस बिंदु P और Q पर एक यहां पर बीच में कहीं पर R बिंदु है जो इसको क्या कर रहा है, अंतः विभाजित कर रहा है। इस PQ को क्या कर रहा है, अंतः विभाजित करता है। इस P से Q का जो अंतः विभाजन ये कर रहा है, इसका अनुपात जो दिया गया है वो M1 अनुपात M2 हमें दिया गया है क्वेश्चन। ठीक, ये बात हमें पता है। अब बात समझो, एक प्रकार से ये एक सिनारियो ये कहां पर होगा, ऐसे कुछ एक्सिस होगी हमारे पास, ऐसा कुछ सिनारियो होगा। तो इससे हम क्या करेंगे, इस O से इसका P बिंदु का पहले स्थिति सदिश लिखेंगे। जैसे हमें बिंदु P पता होगा ना, बिंदु हमें P पता होगा, बिंदु Q पता होगा, M1 M2 हमें ये पता होंगे कि अनुपात क्या है। फिर R के निर्देशांक हम निकाल लेंगे। एक प्रकार से हम क्या निकाल लेंगे, यहां पर OR vector निकाल लेंगे। ऐसे पहले हम OP निकाल लेंगे और OQ निकाल लेंगे। OP और OQ जब निकाल लेंगे तो फिर हम OR आराम से निकाल लेंगे। OR vector कैसे निकलेगा उसकी हम यहाँ पर डायरेक्ट हमारे पास फार्मूला होता है, क्योंकि यहाँ पर वेक्टर की बात हो रही है। बात समझना आप, मैं क्या बताना चाह रहा था।
कि अगर ये P है तो इसको हम लिख सकते हैं, इसका स्थिति सदिश को हम क्या लिखेंगे, OP vector, इसको हम क्या लिखेंगे, OQ vector, इसके सदिश को, स्थिति सदिश को। OP vector को ऐसा करते हैं, स्मॉल p vector से छोटा सा दिखा लो, इस OQ vector को स्मॉल q vector से दर्शा लो ताकि लिखने में फार्मूला आसानी रहे। और ऐसे ही इस r vector को क्या करते हैं, स्मॉल r vector से दर्शा लेते हैं। एक प्रकार से OR vector जो होगा उसको स्मॉल r vector से दर्शा लेते हैं। तो अंतः विभाजन का सूत्र बनता है r vector इक्वल टू, इस r vector की वैल्यू जो हमें ज्ञात करनी वो क्या होती है, m1q, तिर्यक गुणा होता है m1q, m1q vector plus m2p, m2p vector और बटे में क्या होता है, m1 plus m2। ये फार्मूला होता है, डायरेक्ट फार्मूले से क्वेश्चन सॉल्व होता है, ये डायरेक्ट फार्मूले पर क्वेश्चन सॉल्व होता है। बस आपको ऐसे ही अंतः विभाजन का फार्मूला लिखना था कि m1q m2p upon m1 plus m2, ये हमारे पास अंतः विभाजन हो जाता है। अगर हम बाह्य विभाजन की बात करें तो मतलब ये होता है कि हमारे पास P और Q था, इससे बाहर इसी रेखा पर स्थित कोई बिंदु R है। ये हमारे पास P बिंदु है, ये हमारे पास Q बिंदु है, यहां पर मान लिया इस बार R बिंदु है। ठीक, अब मैं लिखता हूं, इस P को हम P vector से स्मॉल दिखा ले रहे हैं, इसको Q vector से दिखा ले रहे हैं। अब बात क्लियर ही है ना, वहां से R vector को, इस R को स्मॉल r vector, ये वेक्टर समझ रहे हो कहां से आ रहे हैं, इनकी स्थिति सदिश है, इसकी हमने मूल बिंदु से दूरी ली होगी, इसकी मूल बिंदु से दूरी ली होगी, इसकी मूल बिंदु से दूरी होगी, ये बिंदु के निर्देशांक होंगे उसको स्थिति सदिश में बदल लेंगे, इसको बिंदु के निर्देशांक होंगे इसके स्थिति सदिश में बदल लेंगे, इस बिंदु के निर्देशांक होंगे उसको स्थिति सदिश में बदल लेंगे। अगर सदिश रूप में दिए गए तो डायरेक्ट पी क्यू आर, नहीं दिए गए तो उनको बदल लेंगे, स्थिति सदिश का हमें पता ही है। यहां से तुम्हें यह पता है कि यहां से यहां तक की जो दूरी का अनुपात होगा वो m1 है और ये हमारे पास m2 है। ठीक, फार्मूला फिर से वही हमारे पास बनता, बीच में माइनस आ जाता है। तो अगर आपको आर वेक्टर लिखना है तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा m1 q vector, m1 q vector, m1 q vector minus m2 p vector upon m1 minus m2, ये हमारे पास फार्मूला हो जाता है। बस जहाँ पे प्लस था वहां पे माइनस आ जाता है, बाकी क्वेश्चन का फार्मूला सेम रहता है। ये बात आप फार्मूला वैसे याद भी होगा सभी को कि आराम से हम फार्मूला ऐसे लिखते थे जब अंतः विभाजन बाह्य विभाजन नाइन्थ क्लास से पढ़ रहे हैं, वही सेम फार्मूले चल रहे हैं। इसी में एक चीज और छोटी सी जान लेते हैं मध्य बिंदु के बारे में। मध्य बिंदु का अगर निर्देशांक निकालना हो, फार्मूला कभी कभी बन जाता है। अगर हमें यहाँ पे ये आर बिंदु अगर मध्य बिंदु में हो, सोचो तुम, ये मान लो पी बिंदु है, ये क्यू बिंदु है, ये आर बिंदु एकदम मध्य में, मध्य में होने का मतलब इधर भी एक इधर भी एक, अनुपात समान है, तो ये एक एक हो गया। तो आप फार्मूला लिखते हो, आर वेक्टर का सीधा फार्मूला लिखते हो, पी वेक्टर प्लस का क्यू वेक्टर अपॉन टू, ये मध्य बिंदु हो जाता था।
एक बार यहीं से समझ लेते थे ना कि यहाँ पर m1 की वैल्यू वन, m2 की वैल्यू वन, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, वन वन टू हो गया, ये वन हो गया, ये वन हो गया, तो p vector q vector upon two, यही फार्मूला हो जाता था मध्य बिंदु का। ठीक है, चलें आगे, इस पर एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, फिर ये टॉपिक फिनिश हो जाएगा, फिर अपने को 10.2 अपनी फिनिश हो जाएगी, 10.3 पे पहुंच जाएंगे। ठीक है, चीजें काफी हैं तो थोड़ा परेशान नहीं होना, एक क्वेश्चन ये कर लेते हैं, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे 10.3 वाला टॉपिक। हाँ, ये क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं पहले ग्यारहवां नंबर, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन और कर लेते हैं, यही टॉपिक पर है। देखो दो बिंदु पी क्यू लीजिए जिनकी स्थिति सदिश हमें दिए गए हैं। स्थिति सदिश हमें क्या दिया गया है, एक ओपी वेक्टर हमें दिया गया है। एक प्रकार से ओपी वेक्टर का मतलब क्या है, स्मॉल पी वेक्टर जो हमने माना था अभी, वही है थ्री ए कैप माइनस का two B, two B vector, O Q vector दिया है, अरे भाई ओ क्यू वेक्टर दिया है, क्यू वेक्टर, ठीक, ये हमारे पास है ए वेक्टर प्लस का बी वेक्टर। ठीक है, कह रहा है एक आर बिंदु स्थित है, ठीक है, आर स्थिति, आर का स्थिति सदिश निकालना है। देखो इस बार सदिश रूप में दिया, बिंदु नहीं दिया, सीधा स्थिति सदिश दिए, तो आर का स्थिति सदिश निकालना है। पीक्यू को मिलाने वाली रेखा दो अनुपात एक में, एम वन अनुपात है एम टू भी हमें दे रखा है, दो अनुपात एक। ठीक, कह रहा अंता और बाह्य विभाजन, ठीक है, एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं इसे। पहले अंता विभाजन देख लेते हैं। अंता विभाजन सीधे फार्मूला लगाओ, आंसर पाओ, कुछ नया नहीं करना है। अंता विभाजन में क्या होता है, आर वेक्टर इक्वल टू होता है सर एम वन, एम वन, अरे भाई Q vector plus M two P vector upon M one plus M two. Value रख लो सभी की, आर वेक्टर इक्वल टू हो जाएगा M one Q, M one कितना है, एम वन हमारे पास है टू, क्यू हमारे पास कितना है ए वेक्टर प्लस का बी वेक्टर, एम टू हमारे पास कितना है वन, पी वेक्टर कितना है ये टू ए माइनस का टू बी, और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा M one plus M two मतलब टू प्लस वन। ठीक, तो आर वेक्टर इक्वल टू क्या मिल जाएगा, R vector two equal to मिल जाएगा, इसका गुणा कर लो, यहाँ से दो ए बनेगा, यहाँ से तीन है तो दो और तीन पांच ए मैं डायरेक्ट लिखता हूँ। ठीक, ये बी है और ये माइनस टू बी है तो माइनस का बी वेक्टर हो जाएगा, और नीचे हमारे पास क्या रहेगा, नीचे हमारे पास तीन रहेगा। तो ये आर वेक्टर के जो हमारे पास निर्देशांक है, मतलब स्थिति सदिश है, वो आ गया पांच बटे तीन ए वेक्टर माइनस एक बटे तीन बी वेक्टर, ये आ गया। ऐसे ही तुम बा का निकाल लोगे, दूसरा बाहता विभाजन, बा विभाजन में क्या होगा? बा विभाजन में फार्मूले में सिर्फ इतना ही चेंज है कि ये m one Q vector minus m two Q vector P vector upon m one plus m two है। तो आप आर वेक्टर इक्वल टू क्या लिखोगे? एम वन, एम वन हमारे पास फिर से वही है दो, क्यू वेक्टर हमारे पास वही है ए प्लस बी, इस बार बस माइनस का चिन्ह है, और पी वेक्टर हमारे पास क्या है माइनस का थ्री ए माइनस का टू बी, तो बटे में हमारे पास है M one minus M two होगा ना, टू यार माइनस होगा, चलो हटाना ही पड़ेगा पूरा ही, M one minus M two, ये ए वेक्टर था ये बी वेक्टर था, ठीक है। M one minus M two कितना हो जाएगा, दो माइनस एक, तो आर वेक्टर इक्वल टू हमारे पास कितना आ जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ टू ए माइनस का थ्री बी मतलब माइनस का ए वेक्टर, टू बी और प्लस का हमारे पास हो जाएगा टू बी प्लस का फोर बी और बटे में आ जाएगा एक, मतलब आर वेक्टर आ गया माइनस का ए वेक्टर प्लस का फोर बी वेक्टर, जब बाह्यता विभाजन हो रहा है। क्लियर है सभी को? ये अंतः विभाजन और बाह्य विभाजन का हमने एक फार्मूले पर आधारित डायरेक्ट क्वेश्चन रख लिया, बस फार्मूला आपको क्लियर होना चाहिए जो मैंने यहाँ बताया, उसी पर आधारित डायरेक्ट हमारे पास क्वेश्चन है। इसी में कभी पूछ दे अगर मध्य बिंदु का, तो भी आपको पता है पी प्लस क्यू बटे में दो, सीधे वो हमारे पास मध्य बिंदु के निर्देशांक हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ तक बात सबको क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं? तो किसी को ज़्यादा स्लो तो नहीं लग रहा है कि सर बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है? थोड़ा सा मैं स्लो चल भी रहा हूँ, मतलब इतना फास्ट भी नहीं चल रहा, हो सकता है किसी को फास्ट भी लग रहा हो, लेकिन वन शॉट है तो उसके हिसाब से फास्ट मान लेना, और स्लो थोड़ा इस किसी को लग रहा हो तो स्लो इस वजह से कि सारी चीज़ें हो जाए और डिटेल में थोड़ी चीज़ें समझ भी आ जाए। ऐसा नहीं है कि कुछ भी वन शॉट के माध्यम से बस क्वेश्चन करा दो, क्वेश्चन करा दो, क्वेश्चन करा दो और बस हो गया वन शॉट, ऐसा नहीं होता है। मतलब कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चन हो, जो हमने पढ़ा है उनके साथ ही क्वेश्चन रिलेटेड करते चले, लगे कि एक बार पूरा चैप्टर हमारे पास हमारे सामने से निकल गया, ये सारी चीज़ें थी, ऐसे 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 सारी चीज़ें, जैसे पिक्चर ऐसे निकलती है ना, वैसे पूरा चैप्टर ऐसे ऐसे निकल रहा है। ये जब फील हो जाएगा तो तुम्हें लगेगा कि नहीं मेरा रिवीजन हो गया। उसका मतलब नहीं है कि ये टॉपिक हमने कर लिया, टॉपिक नहीं, वो पूरा चैप्टर ऐसे रिवाइज हो जाए। ठीक है, चले आगे। आगे अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन हमारे पास चौदह नंबर दिया गया है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है कि दर्शाइए कि सदिश i plus J plus K अक्षों ओ एक्स, ओ वाई एवं ओ जेड के साथ बराबर झुका हुआ है। कहने का मतलब ये है कि एक हमारे पास सदिश है, फॉर एग्जाम्पल इसको थोड़ा डायग्राम के माध्यम से समझा देते हैं कि क्या मतलब है इसका।
इसका मतलब ये है कि एक कोई सदिश है हमारे पास, ये आई जे के कहीं भी हो सकता है, मतलब ऐसे है, मैंने मान लिया कि ये हमारे पास सदिश है जो ये आई जे के है। इसका कहने का मतलब है कि ये ओ है, ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये हमारे पास वाई अक्ष है, ये हमारे पास जेड है। तो ओ एक्स के साथ इसका झुकाव, ओ वाई के साथ इसका झुकाव, झुकाव मतलब कि कोण, सीधी सी बात है, झुकाव मतलब कि वो कोण की बात कर रहा है। ओ एक्स के साथ इसका जो झुकाव होगा, ओ वाई के साथ जो इसका झुकाव होगा, जो ओ जेड के साथ इसका झुकाव होगा, वो समान है, बराबर झुका है, यही बोल रहा है, इक्वल है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, लेकिन समझने की बात है कि इसने जो ये बोला कि ये सदिश इसके साथ और ये सदिश इसके साथ और ये सदिश इसके साथ बराबर झुका है, इसका मतलब क्या है? जब हमने अभी दिक कोसाइन की बात की तो दिक कोसाइन में यही तो बताया कि OX के साथ जो सदिश कोण बनाता है उसे अल्फा से, OY के साथ जो सदिश कोण बनाता है उसे बीटा से, और OZ के साथ जो कोण बनाता है उसे गामा से हम निरूपित करते हैं। वही अल्फा बीटा गामा यहां पर दिखाना है कि वो तीनों इक्वल है। यही तो होता है, कोई सदिश एक्स अक्ष के साथ कितना झुकाव है, वाई अक्ष के साथ कितना झुकाव है और जेड अक्ष के साथ कितना झुकाव है, यही इसी को हम बोलते हैं अल्फा बीटा गामा। उनके जब कॉस ले लेते हैं तो दिक कोसाइन हो जाते हैं। वही चीज हमें यहां पर दिखानी है। अब देखो कैसे दिखाएंगे, सीधी सी बात समझो। हमारे पास सदिश क्या दिया गया, इसको अगर हम कुछ नाम दे दें, मान लो इसको नाम दे देते हैं पी वेक्टर, हमने नाम दे दिया पी वेक्टर इक्वल टू हमें दिया गया है, यहां से लिख देते हैं माना, माना इस वजह से लगाया क्योंकि पी वेक्टर इसको नाम दिया है, I cap plus J cap plus का के कैप। अब तुम्हारे पास एक सदिश है तो इससे देख के तुम क्या बता सकते हो, सबसे पहले दिक अनुपात तुम बता सकते हो। दिक अनुपात मतलब कि ए बी सी, जो ए हमारे पास है वो वन है, बी हमारे पास है वो भी वन है, और सी जो हमारे पास है वो भी वन है। आई जे के जो गुणांक होते हैं वही हमारे पास दिक अनुपात होते हैं, क्योंकि हमें चाहिए अल्फा बीटा गामा और तीनों को बराबर दिखाना है। ओवरऑल बात यह है कि हमें इसमें क्वेश्चन में दिया कहीं नहीं गया ये दिखाओ कि अल्फा बीटा गामा बराबर, ये हमने सोचा कि अल्फा बीटा गामा अगर बराबर दिखा देंगे तो वही बात उसकी लिखी है कि O X O Y O Z के साथ बराबर कोण पे झुका है, सीधी सी बात है। O X O Y O Z क्या है, ये मूल बिंदु के, ये एक्स एच वाई एच और जेड एच के साथ झुकाव दिए गए उस सदिश के। तो अगर दिक अनुपात है तो हमारे पास दिक कोसाइन निकल आएंगे। आपको पता है यहां से एल एम एन में हमारे पास संबंध होता है, मॉड ऑफ पी की और जरूरत पड़ेगी। मॉड ऑफ पी क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर आई कैप के साथ जो गुणांक है उसका स्क्वायर, जो जे कैप के साथ है उसका स्क्वायर, जो के कैप के साथ है उसका स्क्वायर। तो मॉड ऑफ पी वेक्टर कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा रूट का थ्री। अब आपको पता है जो एल होता है, या जिसे हम कॉस अल्फा भी बोलते हैं, कॉस अल्फा बराबर होता है एल, एल बराबर हम लिखते हैं क्या, A upon A upon mod of, यहां से हो जाता है मॉड ऑफ ओपी वेक्टर लिखते थे, यहाँ पे पी वेक्टर लिया है ना, पी वेक्टर के साथ देख रहे हैं तो mod of P vector. A हमारे पास कितना है, ए हमारे पास वन है, mod of P vector root three. ऐसे कॉस बीटा जो होता है, उसे हम एम से निरूपित करते हैं, वो हमारे पास क्या हो जाएगा, b upon mod of p vector. तो ये b हमारे पास कितना है, वो भी वन है, मॉड ऑफ पी वेक्टर, ये भी रूट थ्री हो जाएगा। ऐसे ही हमारे पास कॉस गामा होगा जो n के बराबर होगा, जो होगा c upon mod of p vector, और ये हमारे पास हो जाएगा one upon one by root three. तुम्हें दिख रहा है कि कॉस अल्फा बराबर है कॉस बीटा के बराबर है कॉस बी गामा के। यहां से क्या दिख रहा है, तुम्हें दिख रहा है कॉस अल्फा बराबर है कॉस बीटा के बराबर है कॉस गामा के बराबर है वन बाई रूट थ्री के। ये सारी चीजें बराबर है, सभी से कॉस हट जाएगा, अल्फा बीटा गामा की वैल्यू सेम होगी तभी वन बाई रूट थ्री आएगा। सीधा यहां से हो जाएगा अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, अतः अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, यही सिद्ध करना है बस। बस इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह समझने की थी कि हमें प्रूफ क्या करना है। प्रूफ हमें यह करना था कि अल्फा बराबर होगा बीटा के और बराबर होगा वो गामा के, क्योंकि वही उसने क्वेश्चन में लिखा था कि दर्शाइए कि ये सदिश ओ एक्स, ओ वाई और ओ जेड के साथ बराबर कोण पे झुका था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बीच बीच में हम विविध के क्वेश्चन भी कराते रहेंगे ना, विविध के उदाहरण बहुत प्यारे दिए गए हैं, आगे अदिश गुणन जब पढ़ेंगे उसके बहुत अच्छे उदाहरण है उसमें विविध में, और सदिश गुणन के भी बहुत प्यारे एग्जाम्पल है। हमेशा एक्सरसाइज से एक लेवल ऊपर होती है हमारे पास विविध उदाहरण और विविध एक्सरसाइज। बोर्ड में भी उससे क्वेश्चन बनता है। उसके अलावा जब आप अच्छे एग्जाम की तैयारी करेंगे, आईआईटी जेई वगैरह की एग्जाम की तैयारी करेंगे, एनडीए की एग्जाम की तैयारी करेंगे, एक लेवल ऊपर चलेंगे बोर्ड से, तो आपको उस लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे, वहां के कॉन्सेप्ट बहुत काम आते हैं अच्छे। ठीक है, बाकी हम बीच बीच में करते रहेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलते हैं अगले टॉपिक पर। ये हमारे पास हो गई, यहां से जो हमारे पास 10.2 के टॉपिक्स है उसमें सिर्फ एक चीज और बचती है, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। हमारे पास सदिश की संरेखता पर और क्वेश्चन बनता है। यह दिया गया है सदिश की संरेख होने की कंडीशन। अगर कोई दो सदिश संरेख है या कोई तीन सदिश संरेख है तो उसकी क्या कंडीशन होती है, उसके क्वेश्चंस को और सॉल्व कर लेते हैं। एक क्वेश्चन है जैसे तीन सदिश हमारे पास संरेख है, इसको देख लेंगे, या दो सदिश संरेख है तो उसको देख लेंगे कि इसका मतलब क्या होता है। तो संरेखता की शर्त देख लेते हैं, दो सदिश के संरेखता या संरेखता की शर्त लिखते हैं केवल, संरेखता की शर्त। ये बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, इससे क्वेश्चन बन जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, संरेखता की शर्त की अगर हम बात करें, अगर कोई दो सदिश संरेख है, आपको मैंने अभी बताया था जब संरेख की परिभाषा बताई थी, दो सदिश संरेख होने का मतलब सीधा सीधा है कि वो सदिश समांतर है, बस इतना याद रखो। दो सदिशों के संरेख होने का मतलब है कि वो समांतर है। ऐसा हो सकता है दो सदिश अगर संरेख है तो मान लें अगर कि हमारे पास ये एक ए वेक्टर है और ये हमारे पास ऐसा कुछ मान लें कि ये बी वेक्टर है, ठीक, तो ये संरेख है, संरेख है मतलब कि वो समांतर है। ऐसा भी हो सकता है कि वो एक ही दिशा में हो, ऐसा भी हो सकता है कि सर वो विपरीत दिशा में हो, कि ये ए वेक्टर है ये बी वेक्टर है, कोई दिक्कत नहीं, तो भी संरेख है। ऐसा हो सकता है कि एक ए वेक्टर ऐसे है फिर ये बी वेक्टर, मतलब एक ही रेखा पर है तो भी संरेख है। समांतर तो है, सिंपल एक ही जहां से ये खत्म हुआ वहीं से अगला शुरू हुआ, वो भी संरेख है। ऐसा भी हो सकता है कि ये ऐसा है, मतलब एक इस तरफ से आ रहा था एक इस तरफ से आ रहा था, तो भी संरेख ही है, कोई दिक्कत नहीं। तो दिशाएं भी विपरीत हो सकती हैं। बस संरेख होने का मतलब यह है कि वो समांतर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक सदिश ऐसे और एक ऐसे, तो ये कहां से संरेख है, ये संरेख नहीं है। तो सिंपल सी बात यह है कि दो सदिश के संरेखता की शर्त का मतलब होता है उसका समांतर होना। क्या होना? समांतर होना। संरेखता मतलब कि समांतर, बस इतना याद रखो। अच्छा एक बात बताओ, अब यहां से कंक्लूजन एक निकालते हैं। कंक्लूजन हम ये निकालना चाह रहे हैं, ध्यान से देखना, ये हमारे पास कोई दो सदिश है, अगर ये दो सदिश संरेख तुम्हें दिख रहे हैं, मतलब कि इनकी दिशा तो इक्वल है, दिशा तो एक ही दिशा में है, सिर्फ परिमाण का अंतर है, परिमाण में अंतर है। तो परिमाण हो सकता है ए वेक्टर का ये बी वेक्टर दिख रहा है, ये थोड़ा परिमाण में बड़ा दिख रहा है, ज्यादा बड़ा दिख रहा है, मतलब कि इसका परिमाण अधिक होगा। तो इसका मतलब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि बी वेक्टर बराबर लैम्डा ए वेक्टर। यहां पर सर लैम्डा क्या है, देखो बी वेक्टर ए वेक्टर के बराबर है, किस एस्पेक्ट में बराबर है, किस चीज में बराबर है, दिशा के मामले में, कि दिशा इसकी ऐसी है उसकी भी ऐसी है, एकदम इक्वल है, ठीक। परिमाण सिर्फ बदल रहा है, परिमाण इस वजह से बदल रहा है, ये बड़ा में दिख रहा है, छोटा दिख रहा है, मतलब इसके परिमाण में कोई अंतर है, तो हमने इसलिए लिख दिया कि बी वेक्टर जो है वो लैम्डा टाइम्स ए वेक्टर है। लैम्डा मतलब कुछ भी हो सकता है, लैम्डा की वैल्यू जो होगी वो कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, सिंपल सी बात ये। तो इससे एक कंडीशन निकल के आई कि बी वेक्टर बराबर हम इसे लैम्डा ए वेक्टर लिख सकते हैं। मान लो लैम्डा की जगह दो रख दो तो इसका दो गुना हो जाएगा, तीन रख दो तीन गुना हो जाएगा। ऐसा भी लिख सकते हो कि A vector equal to lambda times B vector, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि लैम्डा मान लो वन अपॉइंट टू है, आधा है, ए वेक्टर जो है वो बी वेक्टर का आधा है, तो एक बट्टे दो हो जाएगी, उसकी कोई दिक्कत नहीं। ए बी में ना कंफ्यूज होना कि ए इधर ही रहेगा इधर ही रहेगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, वो तो सिंपल यही दिखा रहा है लैम्डा की वैल्यू अलग अलग बदलती रहेगी। निगेटिव अगर हो गई लैम्डा की वैल्यू, अगर मान लो माइनस की दो हो गई, तो फिर सिर्फ क्या होगा कि ए वेक्टर अगर इस डायरेक्शन में है तो बी वेक्टर हमारा इस डायरेक्शन में है, डायरेक्शन विपरीत है। लैम्डा सिर्फ ये डिनोट कर रहा है कि उसका परिमाण क्या है, अगर पॉजिटिव है तो अगर ज्यादा है मतलब कि पॉजिटिव की दो तीन चार वैल्यू मतलब कि उससे बड़ा है, निगेटिव की वैल्यू है मतलब कि विपरीत डायरेक्शन में है, अपॉन में है मतलब कि उसके छोटा है। बस सिंपल सा इसके परिमाण से मतलब दिखा रहा है और बाकी और कोई लैम्डा का खास मतलब नहीं है, लेकिन पता होना चाहिए कि यहां पर क्या चल रहा है। तो ए वेक्टर इक्वल टू हम इसको lambda B, A, B vector equal to lambda A vector लिख सकते हैं, जहां लैम्डा बिलोंग्स टू हमारे पास आर है। इसी से एक क्वेश्चन, एक और कॉन्सेप्ट निकल के आता है। एक कंडीशन तो ये इस तरीके से भी हम संरेख दिखा सकते हैं किसी क्वेश्चन में, अगर दो सदिशों को संरेख दिखाना है। दूसरी कंडीशन एक और है, यहीं से निकल के आती है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, ये तो पहली कंडीशन हो गई, दो कंडीशन यहां से मिल जाती है हमें। मान लो आपके पास ए वेक्टर जो है ये हमारे पास है A one I cap, B one J cap plus C one K cap. B vector equal to है A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. ये हमारे पास ए वेक्टर, ये बी वेक्टर है। तो अगर सिंपल क्या होता है, अगर ये हमारे पास संरेख होंगे दोनों सदिश तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि A one upon A two जो होगा वो बराबर होगा B one upon B two के बराबर होगा C one upon C two. मतलब तीनों का जो अनुपात होगा, इनका अनुपात, इसके साथ अनुपात, इसका अनुपात जो होगा वो तीनों इक्वल रहने वाले हैं अगर ये दोनों सदिश कैसे होते हैं, संरेख होते हैं। तो दो कंडीशन है यहाँ पर, एक कंडीशन तो हमारे पास ये है, ये वाली, और एक कंडीशन हमारे पास ये है। ठीक, ये भी प्रूफ हो जाती है, इसका प्रूफ मैंने कराया भी था। आप इसी से निकल के आता, आप बी की जगह ये वाला उठा के रख दो, ए की जगह ये उठा के रख दो, फिर लैम्डा पूरे से कॉमन आके जब आप वो करेंगे तो आपको यही कंडीशन मिल जाएगी। तो बस अभी फिलहाल के लिए कंडीशन याद रखो कि ऐसा कुछ अगर दो संरेख संरेख है तो ऐसे दिखा सकते हैं या ऐसे दिखा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन पहले दो का लेते हैं, फिर तीन का भी करेंगे। मान लो दो सदिश संरेख है, इसका मैं एक क्वेश्चन बनाता हूं, एग्जाम्पल लिया मैंने, ठीक। माना यहां से लिखो कि मैंने माना कि जैसे कोई ए वेक्टर हमें दिया गया है, ए वेक्टर हमारे पास है टू आई कैप माइनस का थ्री जे कैप और प्लस का यहां से मान लो सिक्स के कैप, ठीक, तथा बी वेक्टर है हमारे पास <coughs> sorry four I cap minus का सिक्स जे कैप और प्लस का बारह के कैप। दिखाइए सदिश संरेख है। ऐसा क्वेश्चन बनता है कि क्वेश्चन दिया भी गया है, मैंने वो क्वेश्चन लिया नहीं, मैंने तीन वाला ले रखा है। एक दो का भी क्वेश्चन ऐसे बनता है कि अगर कोई दो सदिश दे दिए जाए, आपको ऐसे दो सदिश दे देगा कि ए वेक्टर ये है, बी वेक्टर ये है, कि इनको दिखाना है कि ये संरेख है। तो आप कैसे संरेख दिखाएंगे इन दोनों कंडीशन के माध्यम से। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आप यहां से अगर ध्यान से दोनों का ऐसा ही क्वेश्चन होगा, फ्रेम ऐसे ही होगा, मैंने ये अपने मन से बनाया, जो भी क्वेश्चन होगा इसी प्रकार से होगा क्वेश्चन। मान लो ये तुम देख रहे हो, तुम्हारे पास जो ए वेक्टर लिखा है वो क्या लिखा है, ये ए वेक्टर है सर टू आई कैप, मैं इसका हल लिख रहा हूं। हल क्या है कि टू आई कैप माइनस का थ्री जे कैप प्लस का सिक्स के कैप। जो बी वेक्टर है हमारे पास वो क्या लिखा हुआ है, ये लिखा है फोर आई कैप माइनस का सिक्स जे कैप प्लस का बारह के कैप। अगर तुम बी वेक्टर को ध्यान से देखो तो अगर बी वेक्टर में से दो तुम कॉमन ले, दो कॉमन आ रहा पूरे से, क्या आ जाएगा टू आई कैप माइनस का थ्री जे कैप और प्लस का सिक्स के कैप। अब तुम्हें ये क्या दिख रहा है, ये पूरा वेक्टर ए ही तो लिखा है, तो बी वेक्टर को हम क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं टू टाइम्स ए वेक्टर। तो सिंपल ये क्या दिखा रहा है कि B vector lambda times A vector के बराबर है। अतः हम लिख देंगे कि ए और बी अतः सदिश संरेख है।
बस ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा, सिंपल सा। क्या लिख देंगे? अतः जो हमारे पास सदिश हैं वो कैसे हैं? संरेख हैं। अगर दो सदिश को इस प्रकार की कंडीशन में लिखे तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि सदिश संरेख है। इस कॉन्सेप्ट से भी हो सकता था कि A one upon A two करोगे तो भी एक बट्टे दो आएगा, यहां से करोगे वो भी एक बट्टे दो आएगा, यहां से करोगे एक बट्टे दो आएगा, तीनों का अनुपात भी बराबर आएगा। हर जगह एक बट्टे दो, एक बट्टे दो, एक बट्टे दो का अनुपात मिलेगा तो भी हम लिख देंगे अतः सदिश संरेख है। तो दोनों कंडीशन से यहां से सदिश संरेख प्रूव किया जा सकता है आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं। आपको कुछ ना कुछ कॉमन निकलेगा, ये लैम्डा जो होगा ये कुछ कॉमन निकलेगा, दिशा तो दोनों की सेम होगी, सिर्फ लैम्डा ये कांस्टेंट पार्ट जो बाहर निकलेगा वो यही दिखा रहा होगा कि ये दोनों बिंदु हमारे पास कैसे, ये दोनों सदिश हमारे पास संरेख है। इसका अच्छा एग्जाम्पल जो बनता है वो तीन सदिश संरेख है। जैसे तीन बिंदु संरेख होते थे तो हम करते थे, तीन बिंदु अच्छा संरेख होते थे, याद है क्या करते थे? जैसे हम तीन बिंदु संरेख होते थे, मान लो ऐसा दिया जाता था कि ए बी सी हमारे पास तीन बिंदु हैं, ये x one comma y one है, ये x two comma y two है, ऐसे ये x three comma y three है। इसको हमें संरेख प्रूव होना करना होता था तो हम क्या करते थे, याद है हम लोग क्या करते थे कि आप क्या करते थे कि इसके बीच की दूरी निकालते थे ए बी, फिर बी सी, दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला ये दूरी ये दूरी, और फिर ए सी निकालते थे। इन दोनों दूरियों का योग इसके बराबर आ जाता था तो हम कह देते थे कि ये संरेख है, क्योंकि जब ये दोनों दूरियों का योग इसके बराबर आ जाएगा मतलब एक ही लाइन पे है तभी तो है, ऐसा तो है नहीं कि एक बिंदु यहाँ एक यहाँ है तो ये दूरी और ये दूरी इसके योग के बराबर आ जाए, वो तो ट्रायंगल बन जाता है, ऐसा तो नहीं होगा। जब ये हमारे पास ऐसा हो जाएगा तो सिंपल कैसा हो जाएगा, संरेख की कंडीशन हो जाती थी, याद है ना। ऐसे यहां पर क्या होता है, यहां पर इसके दो तरीके, एक तरीका तो ये रहेगा जो अपना ये हमने बताया, लेकिन एक यहां पर हम इसका भी यूज करेंगे जो हमने यहां पर सीखा है। कैसे, देखो यहां पे हमें क्या दिया गया है, सदिश दिया गया है, तो ये ए बिंदु हमें दिया गया है, तो इसको ऐसा करते हैं, इसका स्थिति सदिश अगर लिखेंगे तो ओ ए वेक्टर हो जाएगा। तो ये हमें दिया गया है माइनस का two i cap, three j cap और प्लस का फाइव के कैप, ठीक। दूसरा हमारे पास एक बी बिंदु दिया गया है, तो ओ बी सदिश हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आई कैप प्लस का टू जे प्लस का थ्री के। ऐसे हमें ओ सी एक सदिश दिया गया, मतलब सी बिंदु दिया गया है सेवन आई कैप माइनस का के कैप। अब इन्हें हमें संरेख दर्शाना है। अब इसे हम जो संरेख दर्शाएंगे वो इस कॉन्सेप्ट से दर्शाएंगे जो हमारे पास ये वाला कॉन्सेप्ट है। मतलब ये है कि एक बात समझो कि हमारे पास मान लो ये कोई, अगर हम यहां से क्या करें, अगर हम यहां से ए बी वेक्टर निकाल लें, ए बी वेक्टर का मतलब क्या है, ए बी वेक्टर का मतलब है ओ बी माइनस का ओ ए, ठीक। पहले हम निकाल के दिखाते हैं फिर वो समझा देंगे कि कैसे क्या लिखा है। ए बी वेक्टर होगा ओ बी माइनस ओ ए, तो मैं डायरेक्ट निकालता हूं ए बी वेक्टर। दो बिंदुओं को मिलाने वाले सदिश की बात कर रहे हैं, तो आई माइनस टू जे तो माइनस मतलब plus three i cap, two minus A minus का जे कैप, थ्री माइनस मतलब माइनस का टू के कैप। ऐसे आप क्या करो, ओ बी है सेम बी पॉइंट वाला बी सी सदिश अब निकाल लेते हैं।
बीसी सदिश मतलब क्या हो जाएगा, ओसी माइनस का ओबी, तो ये कितना आ जाएगा, बीसी सदिश हमारे पास आ जाएगा ओसी सात माइनस एक मतलब कि सिक्स आई कैप माइनस के माइनस टू माइनस का थ्री जे कैप, और जे तो है ही नहीं, जे है ही नहीं, तो zero J minus two J करेंगे ए, तो हाँ टू जे होगा तो माइनस का टू जे हो जाएगा, ठीक, और माइनस का वन माइनस प्लस का थ्री तो माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस का फोर के कैप हो जाएगा। ये हमारे पास आ जाएगा बीसी वेक्टर। अब ध्यान से सुनो, ये जैसे हमने ए बी वेक्टर जो निकाला, ए बी वेक्टर ऐसे हमने निकाला, ये ए बी वेक्टर है, अगला हमने बीसी निकाला तो ये मान लो बीसी वेक्टर है। तो क्या कभी ऐसा हो सकता है कि जो ये बी बिंदु जहाँ खत्म हुआ है तो ये बी बिंदु यहाँ से स्टार्ट हो जाए ना? अगर ये बी बिंदु यहाँ पर खत्म हुआ है, मतलब ए बी वेक्टर में बी वेक्टर यहाँ खत्म हुआ है, तो बीसी जो होगा वो यहीं से स्टार्ट होगा ना। बीसी कहाँ से स्टार्ट होगा, यहीं से स्टार्ट होगा। अगर हम इसकी दिशा समान कर दें कि ए बी की दिशा और बीसी की दिशा समान है, मतलब कि ये इधर नहीं है या इधर नहीं है, सिंपल हमारे पास के इधर है, जिधर ए बी गया उसी के जस्ट आगे हमारे पास बीसी वेक्टर गया, तो बी बिंदु क्या करें, हम उभयनिष्ठ अगर प्रूफ कर दें, सीधी सी बात समझो, अगर इस बी बिंदु को दोनों में ले लें कि ए बी और बीसी में, तो इस ए बी और बीसी में ये बी बिंदु दोनों जगह है, और बी बिंदु ये कहाँ से होगा, ये यहाँ अलग तो होगा नहीं, ये सिंपल कहाँ से स्टार्ट होगा, यहीं से, तो इसी जगह से आगे चलेगा। तो ए बी और बी सी अगर एक ही जगह से चले गए, बी बिंदु एक ही जगह से चलेगा, तो सिंपल वो संरेख हो जाएँगे, क्योंकि ए है फिर यहाँ से बी है फिर यहाँ से सी, तो ये बिंदु, तीनों बिंदु क्या हो जाएँगे आपस में संरेख हो जाएँगे, अलग तो होगा नहीं। अगर अलग बिंदु होता तो मान लो ऐसा तो है नहीं कि इस तरफ है, तो वो ट्रायंगल बन जाता, सीधी बात ये। तो ये तीनों बिंदु आपस में क्या हो जाएँगे, संरेख। लेकिन कैसे होंगे, आप यहाँ पर ध्यान से देखो, छोटा सा एक काम करते हैं, वही चीज निकल के आएगी। क्या किया मैंने यहाँ पर, यहाँ पे अगर तुम देखो, मान लो हमने लिखा ये बीसी वेक्टर बराबर, यहाँ से तुम टू कॉमन लो, ये थ्री आई कैप माइनस का जे कैप माइनस का टू के कैप, और ये है क्या हमारे पास, ये ए बी वेक्टर ही तो लिखा है, तो ये बीसी वेक्टर जो है वो टू टाइम्स है ए बी वेक्टर के। अब तुम लिख सकते हो यहाँ से, ये कौन सा संबंध हो गया, बी वेक्टर बराबर लैम्डा ए वेक्टर, मतलब ए बी सी तीनों बिंदु कैसे हैं संरेख, क्योंकि बी बिंदु इसमें क्या हो गया, उभयनिष्ठ, कॉमन है, उभयनिष्ठ मतलब कॉमन है। ये बी बिंदु जो है वो ए और सी दोनों में है, ए के साथ भी बी है और बी के साथ सी, सी के साथ भी बी है, मतलब बी बिंदु उभयनिष्ठ है, दोनों में कॉमन आ रहा है, मतलब ये तीनों बिंदु क्या हो जाएँगे, संरेख हो जाएँगे। हम यहाँ से क्या लिखेंगे, अतः अतः ए बी तथा सी संरेख है, बस इतनी बात लिख दो, बस इतने से कोई दिक्कत नहीं। ये भी लिख सकते हो कि बी बिंदु उभयनिष्ठ है, बस ये भी बात आप लिख सकते हो वैसे, लेकिन इतना लिखना ही पर्याप्त होगा कि अतः ए बी सी जो हमारे पास है वो संरेख बिंदु है। जैसे आप प्रूव करोगे कि B C vector equal to lambda times, मतलब ऐसा कुछ होगा ही कि एक वेक्टर से जब एक वेक्टर निकाल लोगे तो उसमें से कुछ कॉमन आ रहा होगा, वो लैम्डा कुछ कॉमन निकलेगा ही। अगर लैम्डा कॉमन निकल रहा है तो वो संरेख की स्थिति को ही प्रूव करता है। ये हम पीछे देख चुके हैं, उसी कंडीशन पे ही बात हो रही है, ठीक है।
<coughs> वैसे ऐसे भी दिखा सकते थे, जो अनुपात दिखाना चाहो कि ए बी बी सी तीन बटे छह, एक बटे माइनस दो, एक बटे दो, ये भी एक बटे दो, ये भी एक बटे दो है, ये भी एक बटे दो है, ये भी एक बटे दो, सभी जगह अनुपात बराबर है तो भी कह देते संरेख है। ठीक है, चले आगे। दूसरा तरीका जो मैंने बताया था उसमें क्या करना पड़ता, उसमें हमें मॉड निकालना पड़ता, हम ए बी की दूरी निकालते, फिर बी सी की दूरी निकालते, ऐसे फिर हमें ए सी भी निकालना पड़ता इसमें। तीसरे दूसरे वाले तरीके थोड़ा बड़ा हो सकता था क्योंकि ए बी निकालते, बी सी निकाला, यहां तक तो ठीक है, यहां तक ठीक है। इसके आगे हम ए सी निकालते, फिर ए बी, ए बी सी और ए सी तीनों का क्या निकालते, मापांक, तीनों की दूरी निकालते। और फिर आपको पता है कि क्या करना है कि हमारे पास ए बी का जो हमारे पास दूरी होगी वो बी सी की दूरी होगी, इन दोनों का योग जो होगा वो ए सी की दूरी के बराबर आएगा। जो अभी हमने तीन बिंदुओं वाली चीज बताई थी वही यहां पर काम करना पड़ता। मॉड यहां पर लंबाई होता, वहां पे जैसे दूरी निकालते थे तो दूरी सूत्र लगाते थे, यहां पे दूरी निकालने के लिए मॉड परिमाण निकालना पड़ेगा, उस सदिश का परिमाण ही उसकी लंबाई होती है, तो वो काम करना पड़ता। तो दूसरा तरीका भी फॉलो कर सकते हैं, बट ये याद रखो इससे आराम से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, और यही अपने बुक मैंने मेथड सॉल्व किया है, तो इसी तरीके से करेंगे, सदिश का यूज है इसमें। ठीक है, अब अगला टॉपिक हमारा इसके बाद स्टार्ट होता है दो सदिशों का गुणनफल। यहां से हमारे पास 10.3 और 10.4 वाला पार्ट अब स्टार्ट होगा। पहले 10.3 चलेंगे, 10.2 तक हमने पूरे पार्ट फिनिश कर लिए हैं, मैक्सिमम कंप्लीट कर लिए हैं, लेकिन अच्छे क्वेश्चन यहां से मिलेंगे जो प्यारे क्वेश्चन है। अभी तो सिंपल सिंपल हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे, लेकिन अच्छे लेवल के जो क्वेश्चन बनेंगे वो अदिश गुणन से और सदिश गुणन से बनेंगे। सदिश गुणन में तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। तो चलते हैं, दो सदिशों का हमें अदिश गुणन देखना है, इन्हीं की बात करना है, यही सिलेबस में अपने पास है। तो दो सदिशों का गुणन दो प्रकार से होता है, एक तो होता है अदिश गुणन, ठीक, ये हम 10.3 में देखेंगे, और एक होता है सदिश गुणन। ठीक, अगर अदिश गुणन करते हैं तो हमेशा एक अदिश राशि प्राप्त होती है, सदिश गुणन करते हैं तो हमेशा एक सदिश राशि प्राप्त होती है, सदिश रूप में हमें मिलता है। अदिश गुणन में सिर्फ हमारे पास परिमाण की बात हो रही होगी, केवल अदिश मान आएगा, अदिश राशि हमें प्राप्त होगी, उसी के बारे में चर्चा करेंगे। स्टार्ट करते हैं एक एक करके, पहले अदिश गुणन के बारे में बात करते हैं। पहले मैं स्टार्ट करता हूं अदिश गुणन। ध्यान से सुनोगे, कुछ कॉन्सेप्ट है वही सीखने, उसी पर आधारित पूरे क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से सुनना। क्या है कि हमारे पास कोई मान लो एक ए वेक्टर है, एक हमारे पास ये बी वेक्टर है, ये हमारे पास मान लिया ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है। इन ए बी वेक्टर के बीच में एक कोण हमारे पास पता है कि कोण थीटा है। तो ए और बी का जो हमारे पास डॉट प्रोडक्ट होता है, अदिश को कैसे दिखाते हैं, डॉट प्रोडक्ट बोलते हैं, ये डॉट लगा देते हैं। तो A vector dot B vector जो होगा वो होता है mod of A vector mod of B vector cos theta के बराबर। ठीक, इससे यहां से एक छोटा सा कॉन्सेप्ट निकलता है कि अगर हमें इन दोनों सदिश हमें दिए गए और सदिश के बीच का कोण तुम्हें निकालना है तो तुम कॉस थीटा यहां से डायरेक्टली निकाल सकते हो कि कॉस थीटा बराबर हो जाएगा A vector dot B vector upon mod of A vector और मॉड ऑफ बी वेक्टर। तो दो सदिशों के मध्य यहां से हम कोण भी आसानी से सर निकाल सकते हैं।
पहली चीज तो ये हो गई हमारे पास, ठीक। दो सदिशों का डॉट प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं, A dot B, A B cos theta, cos theta बराबर हो जाता है A vector dot B vector mod of A mod of B vector. अगर थीटा की वैल्यू पर अब अलग अलग निर्भर करता है, अगर थीटा हमारे पास दोनों सदिश अगर ये लंबवत है, मतलब ये है कि कोई ए वेक्टर है हमारे पास और ये हमारे पास बी वेक्टर है और ये हमारे पास लंबवत है। तीसरी कंडीशन लिख रहे हैं, लंबवत होने की शर्त बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी है शर्त, दूसरी शर्त लिख रहे हैं, अगर ये दोनों लंबवत हैं तो हमारे पास पता है कि sir A vector dot B vector जो होता है वो हमारे पास होता है mod of A mod of B vector cos theta. तो सिंपल क्या हो जाएगा, A vector dot B vector equal to, अगर लंबवत है तो सीधा मैं यहाँ थीटा की जगह, अरे इक्वल कैसे लगाया, ये हो जाएगा सीधा कॉस 90, क्योंकि लंबवत है तो थीटा हमारे पास कितना हो जाएगा 90 डिग्री, और 90 डिग्री केस में क्या होता है कॉस 90 की वैल्यू जीरो, तो सीधे हमारे पास वैल्यू क्या आ जाती है, जीरो निकल कर आ जाती है। कि अगर दो सदिश हमारे पास लंबवत हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट जो होगा वो कैसा होगा, जीरो के इक्वल होगा। यहां से एक अच्छा छोटी बात और बता देते हैं कि अगर हम चाहें ए डॉट बी लिखें, ए वेक्टर में बी वेक्टर का गुणा करें, चाहे बी वेक्टर में ए वेक्टर का गुणा करें, दोनों बातों का कोई खास अंतर नहीं है। खास अंतर क्या क्या है, अंतर ही नहीं है, दोनों बातों का मतलब सेम है कि अगर आप ए बी कॉस थीटा लिखो, अरे या चाहे और चाहे बी ए कॉस थीटा लिखो, दोनों बातों का मतलब एक है कि ए में बी का गुणा करो चाहे बी में ए का गुणा करो, दोनों में अंतर नहीं है। ऐसा नहीं कुछ अंतर आएगा क्योंकि अदिश राशि कोई परिमाण की बात हो रही होगी, जो भी इससे वैल्यू आएगी अदिश वैल्यू आएगी। अदिश दिशा होती तो दिशा विपरीत होती, सदिश की बात होती, अदिश है तो सिंपल वही रहेगा कि ए डॉट बी बराबर होता है बी डॉट ए के, उससे कोई दिक्कत की बात नहीं। अगली बात इसमें एक और सीखने की है, आपको पता है कि आई जे के तीनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं। एक्स अक्ष पर हम आई कैप को दिखाते हैं, वाई अक्ष पर हम जे कैप को दर्शाते हैं, जेड अक्ष पे हम के को दर्शाते हैं। ये तीनों परस्पर लंबवत होते हैं आई जे के। तो इसी वजह से क्या होता है कि I dot अगर हम जे करेंगे, आई और जे के बीच में कोण कितना हो गया 90 डिग्री, लंबवत होते हैं ना, तो इस वजह से ये वैल्यू जीरो होती है। जे क्रॉस के करोगे तो भी कितनी आ जाएगी जीरो। के क्रॉस आई करो या आई क्रॉस के करो, दोनों बातों का मतलब एक ही है। क्रॉस नहीं, सॉरी अगर मैंने क्रॉस बोला दो बार, डॉट करो, क्रॉस मतलब तो सदिश गुणन हो जाएगा। I dot J करो तो भी जीरो आएगा, जे डॉट के करो तो भी जीरो आएगा, और के डॉट I करो तो भी वैल्यू जीरो आती है। ये बात हमें पता होनी चाहिए, ठीक। सिंपल बात है क्योंकि 90 डिग्री दोनों के बीच कोण 90 डिग्री होता है और यहाँ पे कॉस 90 बन जाएगा और कॉस 90 की वजह से पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी। इसलिए आई जे जे के के आई के साथ वैल्यू जो होती है गुणा में वो क्या हो जाती है, डॉट प्रोडक्ट में जीरो हो जाती है, ठीक। आगे अगर एक और बात समझे, और बात अगर समांतर होगा तो सिंपल कॉस जीरो हो जाता है। दो सदिश अगर समांतर है, समांतर होने की कंडीशन भी लिख ही देते हैं, ये तो हमारे पास हो गई तीसरी कंडीशन। चौथी आओ, अगर समांतर है समांतर है तो सिंपल क्या हो जाएगा, A vector dot B vector equal to हो जाएगा mod of A mod of B और हो जाएगा कॉस जीरो। कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है तो A vector dot B vector equal to हो जाएगा mod of A into mod of B. ठीक, सिंपल सी कंडीशन है, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है तो A dot B, A vector dot B vector equal to हो जाएगा mod of A mod of B, अगर समांतर है, दो सदिश हमारे पास समांतर है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट कंडीशन यहां से लिखते हैं। इंपॉर्टेंट कंडीशन ये है कि अगर दो समान सदिशों के मध्य, मतलब ए वेक्टर का ए वेक्टर के साथ अगर हम गुणा करते हैं, दो समान सदिशों का अदिश गुणन, समान सदिशों का अदिश गुणन, समान सदिश का मतलब क्या है कि कोई मान लो हमारे पास अगर ए वेक्टर है, इसी का हम इसी सेम वेक्टर का ए वेक्टर का ए वेक्टर से गुणा कर रहे हैं, तो इस केस में थीटा तो जीरो डिग्री हो जाएगा, क्योंकि खुद का खुद के साथ गुणा करने का मतलब क्या है, ए वेक्टर है फिर उसी में ए वेक्टर का गुणा, मतलब उन दोनों के बीच कोई कोण नहीं, बराबर उसी कोण की बात हो रही है, तो थीटा इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो A dot B equal to हमारे पास यहाँ पर ए डॉट ए कर रहे हैं तो ए डॉट ए हो जाएगा, ठीक, बराबर हो जाएगा मॉड ऑफ ए, बी की जगह भी ए है तो मॉड ऑफ ए हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा कॉस जीरो डिग्री। तो ए डॉट ए जो होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, मॉड ऑफ ए वेक्टर और mod of A vector cos zero की वैल्यू वन हो जाएगी, तो A vector dot A vector equal to हो जाएगा मॉड ऑफ ए वेक्टर का वर्ग, क्योंकि मॉड ऑफ में एक वर्ग हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है कि मॉड ऑफ ए वर्ग को हम A vector dot A vector लिख सकते हैं। ये भी बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, इससे कम से कम पांच छह क्वेश्चन हमारे पास दिए गए, चार से पांच क्वेश्चन तो दिए गए जो सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पे है, विविध उदाहरण से लेके विविध एक्सरसाइज से लेके इस एक्सरसाइज में अगर हम बात करें टेन पॉइंट थ्री में भी बात करें तो इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन दिए गए जहां पर हम फंस चुके होंगे, हमारे पास क्वेश्चन में कहीं मॉड आ जाएगा। ये भी बात आगे हम बताएंगे कि इसका कैसे उपयोग करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अभी बस इतना याद रखो, अगर खुद का खुद के साथ होता, मतलब ये कंक्लूजन होता है कि अगर ए डॉट ए है तो ऐसा नहीं है कि इसको हम ऐसा कुछ लिख लें कि ए वेक्टर का स्क्वायर हो गया, ए डॉट ए था तो इसका स्क्वायर, मॉड ऑफ ए का स्क्वायर होगा हमेशा, किसका होगा, मॉड के साथ स्क्वायर होगा, मॉड के साथ उसका हम स्क्वायर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अगर मॉड के साथ स्क्वायर है तो उसको हम ए डॉट ए लिख सकते हैं, A vector dot A vector लिख सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं। ये छोटी छोटी सी बातें हो गई जो हमें पता होनी चाहिए जब हम अदिश गुणन करते हैं। बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, इसी पर आधारित हमारे पास क्वेश्चन है। क्वेश्चन पहले आसान से क्वेश्चन एक बार देखते हैं कि कोण का डायरेक्ट इस पर क्वेश्चन बनता है कि दो सदिश हमें दिए गए, जैसे डॉट प्रोडक्ट करते हैं, अगर इसकी बात करें कि कैसे करते हैं, ये तो वैसे पता होगा लेकिन मैं एक बार बता देता हूं। मान लो आपके पास ए वेक्टर है थ्री आई कैप माइनस का सेवन जे कैप प्लस का फोर के कैप, बी वेक्टर है हमारे पास minus i cap minus का टू जे कैप प्लस का थ्री के कैप, ये हमारे पास है। और आपसे कह दे इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालो, ए डॉट बी निकालो, तो कैसे निकालते हैं? ए डॉट बी निकालने के लिए आई का आई के साथ होगा, क्योंकि आई जे जीरो हो जाता है, आई के जीरो हो जाता है, जे आई जीरो हो जाएगा, के जे जीरो हो जाएगा, मतलब आपस में सिर्फ आई का आई के साथ होता है, जे का जे के साथ। हम देख चुके हैं विपरीत अगर होगा तो वो जीरो हो जाता है। तो आई का आई के साथ क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा तीन एकम तीन माइनस का तीन आ जाएगा, सात दूना चौदह प्लस का चौदह आ जाएगा, चार तिया बारह प्लस का बारह आ जाएगा। ठीक, तो ए डॉट बी हमारे पास डायरेक्टली यहां से निकल आएगा कि इसका अगर हम डॉट प्रोडक्ट गुणा करते हैं तो सिंपल इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ गुणा हो जाता है डायरेक्टली, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहां से कितना हो जाएगा, बारह और चौदह कितने हो गए, बारह और चौदह छब्बीस, तीन से कम हो गए तो तेईस, तो ए डॉट बी बराबर कितना आ गया, तेईस सीधे हमारे पास निकल कर आ गया। ठीक, अगर दो वेक्टर दिए गए तो इनका गुणा हम इस प्रकार से करते हैं कि यहां से हमारे पास ए डॉट बी बराबर सीधे गुणा हो जाता है, आई का आई के साथ होता है, जे का जे के साथ हो जाता है, के का के के साथ हो जाता है। ठीक है, आगे हम क्वेश्चन की बात करें तो दो सदिश हमारे पास दिए गए, ए वेक्टर बी वेक्टर के बीच का कोण हमें निकालना है। तो कोण के लिए आपके पास फार्मूला है, क्या फार्मूला हमने पढ़ा सर? फार्मूला था कॉस थीटा बराबर A vector dot B vector upon mod of A vector और मॉड ऑफ बी वेक्टर, यही फार्मूला पढ़ा। तो पहले तो हमें ए डॉट बी चाहिए, तो ए डॉट बी निकालो। दो सदिशों का गुणा कैसे करते हैं, डॉट अदिश गुणन, ए डॉट बी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, एक एकम एक, एक एकम एक, माइनस एक इंटू एक माइनस एक, तो A vector dot B vector जो हमारे पास आ जाएगा माइनस का एक आ जाएगा। ठीक, mod of A B, mod of A under root के अंदर one plus one plus one मतलब कि रूट थ्री आ जाएगा। ऐसे ही मॉड ऑफ बी भी रूट थ्री आ जाएगा, one plus one plus one मतलब कि रूट थ्री आ जाएगा। ठीक, सीधे कॉस थीटा वाला फार्मूला लगाया, कॉस थीटा बराबर होता है ए डॉट बी हमने किया था सर, कितना आया था, कहाँ गया ये माइनस का वन, ये हमारे पास आया रूट थ्री, ये भी आया रूट थ्री, मतलब कि एक बटे आ गया, माइनस की वैल्यू थी ना ये, हाँ माइनस का एक बटे रूट नौ। ठीक, तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, कॉस इनवर्स माइनस का एक बटे रूट नौ, दैट्स योर आंसर। यही हमें निकालना था। तो दो हमें सदिशों के बीच कोण का क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है एक मार्क्स या दो मार्क्स में, डायरेक्ट फार्मूले पर ही क्वेश्चन होता है। आप पहले ए डॉट बी निकालोगे, फिर mod of A mod of B निकालोगे। मॉड ऑफ ए पता ही है, आई कैप के साथ जो गुणांक, जे कैप का, के कैप के साथ गुणांक का वर्ग, ये रूट थ्री हो गया, वो भी रूट थ्री हो गया। ए डॉट बी हमें पता ही है, आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, के का के के साथ। ठीक, तो यहां से हो गया माइनस वन और माइनस वन बाई रूट नौ हमारे पास आंसर हो जाएगा। ठीक है, आसान क्वेश्चन था, कर लेंगे ना ऐसे क्वेश्चन। चले आगे, कोई डाउट तो नहीं भाई यहां तक, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही यार? सिंपल को टॉपिक चल रहा है अभी तो, कुछ ऐसा नहीं है। अब इस पर कुछ अच्छे क्वेश्चन अगर हम देखें, सदिश का किसी रेखा पर प्रक्षेप, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये है। फिर उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन से स्टार्ट होगा, इसके बाद क्वेश्चन ही चलेंगे, इसके पहले क्वेश्चन ही करेंगे, टॉपिक बहुत सारे हैं इसमें।
ये भी एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी आ जाता है डायरेक्ट क्वेश्चन कि एक सदिश का किसी रेखा पर प्रक्षेप निकालो। इस पे थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि किसको ऊपर रखते हैं किसको नीचे रखते हैं, फार्मूले में कौन कैसे समझते हैं कि सर कब कौन सा ऊपर है, उसको क्लियर कर लेते हैं आज एकदम। देखो कैसे होता है ये बात समझो, ध्यान से सुनना, अभी क्लियर हो जाएगा। मान लो हमारे पास कोई वेक्टर है ए, ये हमारे पास ए वेक्टर है, ये हमारे पास मान लिया बी वेक्टर है, ठीक। होता क्या है एक्चुअल में, क्या होता है कि अगर कोई दो वेक्टर है, प्रक्षेप का मतलब क्या होता है, प्रक्षेप का यहां पर सदिश में अगर देखो एक प्रकार से मतलब एक प्रकार से उसकी परछाई का पड़ना है। परछाई मतलब कि छाया का पड़ना है। कैसी छाया का पड़ना, फॉर एग्जाम्पल अगर एक पेन और हो हमारे पास है ऐसा कुछ, अगर आपके पास कोई दो सदिश है, सिंपल सी बात समझो, मान लो कोई तुम्हारे पास, जैसे हमने ये बनाया दो सदिश कि ये तुम्हारे पास ए वेक्टर है, ये तुम्हारे पास बी वेक्टर है, दो सदिश हैं तुम्हारे पास, ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है। अगर आप ऊपर से कोई रोशनी डालो, ऊपर से अगर रोशनी डालो तो इस बी वेक्टर की जो छाया बनेगी, एकदम बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर से डालोगे, एकदम इसके ऊपर से ऐसे, तो इसकी जो ऊपर वाले वेक्टर की जो छाया बनेगी वो इस वेक्टर पर कितनी जगह लेती है, मतलब इस पर ऐसे ऐसे कितनी छाया बनाती है अगर ऐसे छाया बनाई जाए। मतलब कहने का ये है कि ऊपर से अगर हमने इसमें रोशनी डाली तो इसका सीधी सीधी छाया जो इस ए वेक्टर पर पड़ती है, ये, ये जो छाया पड़ रही है, परछाई एक प्रकार से जो पड़ रही है ये, इस पे अगर हम लंब डालें, यार बहुत टेढ़ा सा बनना है, इस पे अगर हम ऐसे लंब सा डालें ये, तो ये जो छाया पड़ रही है ये वाली किस पर, ए वेक्टर पर, जो बी वेक्टर की ये छाया जो पड़ रही है इसी को हम बोलते हैं प्रक्षेप। ये किसका प्रक्षेप होगा, इसको हम बोलते हैं वेक्टर ए पर बी का प्रक्षेप, यही तो होगा। या फिर आप ऐसे लिख सकते हो, किस पर प्रक्षेप किस पर पड़ रहा है, यहां से लिखो बी वेक्टर का, इस बी वेक्टर का इस वेक्टर ए पर, वेक्टर ए पर प्रक्षेप, ये होता है। ठीक, सीधी सी बात ये हो क्या रहा है कि वेक्टर बी की जब छाया वेक्टर ए पर पड़ रही है तो सिंपल हो गया बी वेक्टर का ए वेक्टर पर प्रक्षेप। कंडीशन ऐसी भी हो सकती है कि ये हमारे पास, ये हमारे पास बी वेक्टर है और ये ए वेक्टर है, तो इसको क्या बोलेंगे, इसकी जब ए वेक्टर की इस पर छाया पड़ेगी तो लिखेंगे वेक्टर ए का वेक्टर बी पर प्रक्षेप। समझ गए ना, दो कंडीशन हो सकती है, या हो सकता है कि वेक्टर ए का बी पर प्रक्षेप पड़ रहा हो या वेक्टर बी का ए पर प्रक्षेप पड़ रहा हो। दोनों बातों का मतलब आप सिर्फ लैंग्वेज पढ़ के लगाओगे कि किसका किस पर प्रक्षेप पड़ रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन है, कह रहा सदिश ए का सदिश बी पर, मतलब सदिश ए का सदिश बी पर, तो किस पर प्रक्षेप पड़ रहा है, बी पर। तो एक प्रकार से बी वेक्टर इस प्रकार से ऐसे नीचे कुछ है और ए वेक्टर कुछ ऐसा है। अब कह रहा है सदिश ए का इस बी पर, इस पर प्रक्षेप, मतलब ये जो छाया पड़ रही ये प्रक्षेप निकालो, ये प्रक्षेप ज्ञात करो। इसका फार्मूला है डायरेक्ट, कैसे करना है, इसका फार्मूला क्या होता है, मैं फार्मूला लिखता हूं यहां पर देखो। पहले तो आप सिंपल यही लिखोगे कि जो दो वेक्टर है उनका डॉट प्रोडक्ट ऊपर, कोई भी दो वेक्टर हो A B P Q R S कुछ भी हो, उनका ऊपर डॉट प्रोडक्ट करो। नीचे हमारे पास क्या आएगा, जिस पर प्रक्षेप पड़ रहा हो, जहां पर पर लगाओ, कहां पे पर लगा, ए पर, जिस पर पड़ रहा हो, जिसके ऊपर छाया पड़ रही हो, जिसके ऊपर लोड आ रहा है, वर्कलोड आ रहा है, किसके ऊपर आ रहा है, किसी दूसरी चीज का आ रहा है, वो किसका आ रहा है, बी का, ए पर है वो लोड आ रहा है, तो ए पर लोड आ रहा है तो वो नीचे, जिस पर छाया पड़ रही है वो नीचे। ऐसे यहां पर भी ए डॉट बी तो रहेगा ही ऊपर, नीचे किस पर पड़ रही है, बी पर पड़ रहा है, तो वेक्टर बी हमारे पास नीचे आ जाएगा। ठीक, वेक्टर बी का मॉड, यहां पर वेक्टर ए का मॉड, वेक्टर ए का वहां ए डॉट बी होगा, नीचे हमारे पास वेक्टर ए का मॉड हो जाएगा, इधर हमारे पास वेक्टर बी का मॉड, जिस पर पड़ रहा होगा उसका मॉड हम ले लेंगे। जैसे बी पर पड़ रहा है तो, तो वेक्टर बी का मॉड, अगर ए पर पड़ रहा होगा तो ए का मॉड। अब इस क्वेश्चन में आओ, ये ए वेक्टर ये बी वेक्टर है, कह रहा है इसका इस पर, तो सिंपल हमारे पास क्या होगा, ए का बी पर, इसका मतलब क्या हो गया, ए डॉट बी किस पर पड़ रहा है, बी पर, तो बी जिस पर पर लगा है वो नीचे। अब इसको निकाल दो, ए डॉट बी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं यहां पे, देखो दो एकम दो प्लस तीन दूना छह प्लस दो एकम दो, वेक्टर बी का मॉड क्या हो जाएगा, बी का मॉड ये एक चार और एक, छह दो आठ दो दस बटे रूट छह, बस ठीक है, यही है। ए का बी पर प्रक्षेप आ गया, वेक्टर ए का बी पर प्रक्षेप, बी पर प्रक्षेप लिखना चाहिए था यहाँ पे। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं? सिंपल ऐसे ही निकालना है और कुछ नहीं है। क्वेश्चन सिंपल एक या दो मार्क्स में आएगा, बस फार्मूला याद रखना। थोड़ा कंफ्यूजन वहीं पे होता है कि किसको नीचे रखें, ऊपर तो ए डॉट बी रहता है, नीचे किसको रखें, बी को रखें कि ए को। तो बी को बस लैंग्वेज पढ़ के समझना है कि जिस पर होगा उसको नीचे रखेंगे, बाकी कोई दिक्कत नहीं। हो गया क्वेश्चन। अब चलते हैं थोड़ा अच्छे क्वेश्चन करते हैं। ये तो हमारे पास सारे टॉपिक 10.3 के कंप्लीट हो गए। जैसे ये क्वेश्चन अभी मैंने बताया, कह रहा है यहां पर क्वेश्चन देखो, समझो क्या कहना चाह रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो सदिश ए वेक्टर और बी वेक्टर इस प्रकार है कि मॉड ऑफ ए, हमें क्या क्या दिया गया हम लिख लेते हैं। मॉड ऑफ ए वेक्टर हमें दिया है दो, मॉड ऑफ बी वेक्टर हमें दिया है तीन और A vector dot B vector हमें दिया है चार। ये हमें दिया है क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन में हमें क्या है दिया है, ये सब चीजें हमें दी।
ठीक, ये तो हमें दिया है क्वेश्चन में। निकालना क्या है, निकालना तुम्हें है mod of A vector minus का मॉड ऑफ बी वेक्टर। आप इस स्टेप के बाद आगे बढ़ ही नहीं सकते हैं, आपको कुछ आइडिया नहीं होगा कि इस स्टेप के बाद कौन सी स्टेप फॉलो होगी। कि mod of A vector minus mod of B vector का मॉड है, अरे A vector minus B vector का मॉड है। अगर A vector minus B vector का यहां पर मॉड लगा है तो आप क्या करोगे, तुम्हारे दिमाग में क्या आ रहा है कि कौन सा यहां पर फार्मूला लगा दें, या इस हम ऐसा तो है नहीं कि इसको ऐसे लिख सकते हैं कि mod of A vector minus दोनों में अलग अलग कर लें, ऐसी कोई ट्रिक नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये गलत है। ऐसा भी कुछ नहीं कर सकते कि ए वेक्टर अलग कर ले, बी वेक्टर अलग कर ले, ए बी की हमें वैल्यू दी गई कुछ कर ले। तो ऐसे स्थिति में जब भी मॉड का क्वेश्चन आएगा सिर्फ एक कॉन्सेप्ट काम आएगा जो मैंने पीछे बताया, कौन सा, ये वाला, कि मॉड ऑफ ए वेक्टर का अगर वर्ग होता है तो उसे हम ए डॉट ए लिख सकते हैं। जब भी मॉड का क्वेश्चन वेक्टर में फंसेगा आपको वर्ग करना होगा, कुछ नहीं करोगे, सिंपल वर्ग करोगे। अगर आप इसका वर्ग करते हो, अगर हम इस मॉड ए का वर्ग करते हैं तो इसको हम ए डॉट ए लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, सिंपल सी कोई दिक्कत नहीं। अगर हमने इसका वर्ग किया तो इसको हम ए डॉट ए यहां पर लिख सकते हैं। यही काम हमें यहां करना है कि जैसे हमारे पास ये mod of A minus B लिखा है, ये ए, ए माइनस बी का मॉड लगा है, अगर हम इसका वर्ग करें, अगर हम इसका वर्ग करें तो हम इसको लिख सकते हैं क्या, ए वेक्टर माइनस का B vector dot A vector minus का बी वेक्टर। तो जब भी मॉड का क्वेश्चन आएगा आप उसका वर्ग करोगे और उसको ये लिख सकते हो। वर्ग हटा के बाद में तो आंसर हम निकाल ही लेंगे। अगर हमें mod of A minus B की वैल्यू चाहिए फिर हम वर्ग इधर भेज, स्क्वायर इधर भेज देंगे तो रूट लग जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब इसको खोलो तुम, पहली स्टेप यही करोगे तभी कुछ आगे बढ़ पाओगे, नहीं तो कोई कुछ नहीं कर सकता। इसमें आगे क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं होगा जब तक आप वर्ग नहीं करोगे। आप वर्ग करोगे आगे बढ़ जाओगे। अब इसका देखो, A vector dot A vector, ये माइनस है, ए वेक्टर का फिर बी वेक्टर से A vector minus A dot B vector, फिर बी का ए से minus B vector dot A vector, B का बी से तो प्लस का B vector dot B vector. अच्छा ये क्या हो जाएगा, A vector dot A vector को फिर से हम लिख सकते हैं मॉड ऑफ ए वेक्टर का वर्ग, ये हमने पढ़ रखा है ना। हम यहां से कौन सी प्रॉपर्टी लगा रहे हैं कि मॉड ऑफ ए वेक्टर को हम लिख सकते हैं A vector dot A vector, ठीक, वही हमने यहां पर लगाई, वही आप यहां पे लगा रहे हो। ऐसे ए बी है, अच्छा ये ए बी वेक्टर है, A vector dot B vector है और ये बी डॉट ए है, तो हमने बताया था ए बी और बी ए का कोई दिक्कत नहीं है, इसको भी ए बी लिख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं, अदिश राशि है। ए बी लिखो चाहे बी ए लिखो, दोनों बातों का मतलब एक है। ये हो गया मॉड ऑफ बी वेक्टर का वर्ग, तो यहां से कितना आ गया, ये आ गया मॉड ऑफ ए वेक्टर का वर्ग, ये ए बी ए बी हो गया माइनस का टू ए बी वेक्टर, और ये हो गया हमारे पास मॉड ऑफ बी वेक्टर का वर्ग। ए वेक्टर का वर्ग हमें क्वेश्चन में दिया, दिया है, मॉड ऑफ ए की वैल्यू दी है दो, तो दो का स्क्वायर दो, ए बी हमारे पास दिया है चार, बी वेक्टर हमें दिया है तीन, तो तीन का स्क्वायर। ये कितना आ जाएगा, मैं लिखता हूं लिखता हूं mod of A minus B का वर्ग इक्वल टू हमारे पास हो जाएगा दो का स्क्वायर चार माइनस चार दूना आठ, तीन त्रिका नौ, नौ आठ हमारे नौ चार हो गया तेरह से आठ गए पाँच, तो mod of A minus B हमारे पास हो गया पाँच। तो हमें क्या चाहिए, mod of A minus square root इधर भेज दो तो स्क्वायर इधर भेज दो तो रूट लग जाएगा। तो ए माइनस बी वेक्टर का मॉड जो होगा वो रूट पाँच के बराबर होगा। प्यारा क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन बनते हैं जो भी मॉड पर बनते हैं। हमें हर क्वेश्चन में यही फॉलो करना है, कुछ नहीं। आपको जो दिया गया है, आपको मॉड जब भी दिया जाएगा आप प्रॉपर्टी कौन सी लगाओगे कि मॉड को हम इस प्रकार से ब्रेक कर सकते हैं, जैसे हमने इसमें यहाँ पर ब्रेक कर लिया। फिर इसके बाद इसको गुणा करो, जो वैल्यू बनेगी वो कुछ ना कुछ तुम्हें दी होंगी, आप आराम से आंसर निकाल सकते हो। इसी टाइप का एक और क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन एक ये है, एक ये है हमारे पास। ऐसा करते हैं, इसको पहले करते हैं तेरह नंबर, इसमें ये कॉन्सेप्ट यूज होगा, तेरह इसमें भी यूज होगा, अट्ठाईस, पहले मॉड वाले करते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है इसी प्रकार से ये पहले रुक के करते हैं, ये वाला पहले करते हैं। कह रहा है कि ए बी सी मात्रक सदिश इस प्रकार है कि A plus B plus C equal to zero vector है। हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि ए वेक्टर, ये सब प्यारे क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ये स्टार मार्क करने की हमें जरूरत है नहीं। ये अब जो क्वेश्चन ये चल रहे हैं सारे इंपॉर्टेंट है, जो मैंने कराए वो भी इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है। ये नहीं सोचना कि सर इंपॉर्टेंट है कि नहीं, मतलब सारे इंपॉर्टेंट है, उसको सोचना नहीं है कि सर इंपॉर्टेंट है कि ऐसा है या किस लिए करा रहे हैं, वो कुछ नहीं सोचना है, सिर्फ इंपॉर्टेंट है। A vector B vector plus का सी वेक्टर, ये बराबर हमें दिया है जीरो वेक्टर के। क्वेश्चन में हमें इतना ही दिया है, और एक चीज और दी है, अच्छा ध्यान से देखो, एक चीज और क्या दी है, एक तो ये चीज दी है, एक तो हमें ये चीज दी है कि ए वेक्टर प्लस का बी वेक्टर प्लस का सी वेक्टर बराबर है जीरो वेक्टर। ठीक, एक ये चीज तो हमें दी हुई है। अब एक और चीज दी है, तो पहली लाइन पढ़ो क्या दिया हुआ है। हमें दिया हुआ है, हमें ये दिया हुआ है कि ए वेक्टर बी वेक्टर और सी वेक्टर मात्रक सदिश इस प्रकार है। मात्रक सदिश का मतलब क्या होता है कि इन सभी vectors के परिमाण कितने हैं, एक है। ए वेक्टर का मॉड भी एक है, बी वेक्टर के भी मॉड एक है और सी वेक्टर का भी मॉड क्या है, एक है। तीनों के मॉड एक है। और दूसरी चीज हमें ये दे रखी है कि A plus B plus C vector बराबर जीरो है। हमें सिद्ध क्या करना है, ध्यान से देखो, अब हमें सिद्ध ये करना है कि ए बी, बी सी और सी ए का मान ज्ञात करो। सिद्ध नहीं करना, मान हमें ज्ञात करना है कि ए बी, बी सी और सी ए का मान क्या होगा, ये हमें ज्ञात करना है। हमें एक चीज दी थी कि ए बी सी मात्रक सदिश है, इसलिए हमने मॉड हमने सबके वन लिख लिए, क्योंकि ये हमें क्वेश्चन में गिवन है, ये मात्रक सदिश है, इसलिए हमने इनके मॉड वन लिख लिए। और ये दिया इक्वल टू जीरो वेक्टर है। फिर से कुछ नहीं समझ में आ रहा क्या किया जाए। अच्छा ये A B B C C A तुम्हें समझ में आ रहा है कहीं बनते हैं, कुछ दिमाग में आइडिया आ रहा है कहाँ बनता है? जब A plus B plus C का होल क्यूब हम खोलते हैं, ए होल स्क्वायर खोलते हैं, तो A square B square C square और फिर बनता है two A B two B C two C A, मतलब बनता है ना two A B two B C two C A. तो A B B C C A कहाँ मिलता है, जब हमारे पास A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है। ये A plus B plus C है, इसका होल स्क्वायर हमें बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल फिर से मॉड ले लो। इसका क्या करो, पहले मॉड लो। यहां पर मॉड दिया नहीं था लेकिन हमें लेना है, दोनों पक्षों का मॉड ले लो। ये जीरो वेक्टर लिखा है, समझ लो, जीरो के ऊपर वेक्टर, मतलब जीरो वेक्टर का मतलब क्या होता है, zero I cap, zero J cap, zero K cap, यही होता है हमारे पास जीरो वेक्टर, कि जीरो के साथ आई भी है, जीरो के साथ जे भी है, जीरो के साथ के भी है। अगर इसका हम परिमाण ले लें तो केवल क्या है, परिमाण जीरो है, तो परिमाण केवल इसका जीरो हो जाएगा। मॉड लगाने का मतलब इसका केवल परिणाम, ए, परिमाण, इसका भी परिमाण। अब फिर से वही काम, क्या काम कि A vector B vector C vector हम क्या लिखेंगे, इसको सर हम लिख सकते हैं ए वेक्टर, मतलब पहले वर्ग कर लेते हैं, दोनों पक्षों का वर्ग कर दो, A vector plus B vector plus C vector. जब भी मॉड पर बात आएगी आप वर्ग करोगे बराबर जीरो, और वर्ग करने के बाद फिर वही प्रॉपर्टी लगा दोगे, A vector plus B vector plus C vector dot A vector plus B vector plus का सी वेक्टर, और बराबर है जीरो। खोल दो इसको गुणा करके, जो बनना है बनने दो, परेशान ना होना, सब चीज आ जाएगी। ए का ए से A dot A plus A का बी से A vector dot B vector, फिर ए का सी से A vector dot C vector. इसको थोड़ा सा इधर करो, ये कहाँ रह गया भाई, कुछ चीज छूट गई थी, छूट क्यों रहा भाई, सब चीजें आओ, हम्म, ठीक है। देखो ए का ए से हो गया, ए का बी से हो गया, ए का सी से हो गया। अब बी का करो ऐसे, प्लस का B vector dot A vector, B vector dot B vector, फिर प्लस का B vector dot C vector. आगे आओ, सी का करो, सी का ए से C vector dot A vector, फिर सी का बी से C vector dot B vector, फिर सी का सी से C vector dot C vector, equal to क्या है, जीरो। इक्वल टू में जीरो चल रहा है। अब देखो क्या हुआ, A vector A vector mod of A vector का वर्ग, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं इनको, ठीक, ये हमें पता है ए वेक्टर ए मॉड ए ऑफ वेक्टर का वर्ग हो जाएगा। ए बी और बी ए मिलकर टू ए बी हो जाएगा। देखो ए बी और बी ए को भी ए बी लिख सकते हैं, तो ये टू ए बी वेक्टर अभी पीछे लिखा था, आप तो पता ही चल गया हम लोगों को। ए सी और सी ए तो टू ए सी, ठीक, फिर आगे आओ, ऐसे ही हमारे पास ये क्या है, ए सी हो गया, बी ए हो गया, कोई दिक्कत नहीं, बी बी तो मॉड ऑफ बी वेक्टर का वर्ग, बी सी और सी बी ये हमारे पास टू बी सी हो गया, कोई दिक्कत नहीं, सी ये तो हो ही गया, ये हो ही गया, ये हमारे पास C vector mod of C vector का वर्ग इक्वल टू जीरो। सभी की वैल्यू अब पता है तुम्हें। देखो मॉड ऑफ ए वेक्टर एक का वर्ग, ये इसको ऐसे रहने देते हैं, बी वेक्टर को ऐसा करते हैं, इनको एक साथ पहले लिख लेते हैं तब अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये हमने लिख लिया मॉड ऑफ ए वेक्टर का वर्ग, मॉड ऑफ बी वेक्टर का वर्ग, मॉड ऑफ सी वेक्टर का वर्ग। अब इनमें से मैं टू कॉमन ले लेता हूँ, टू कॉमन ले लो तो बचा ए बी अंदर प्लस बी सी प्लस का सी ए और बराबर हमारे पास चल रहा है जीरो, यही चल रहा है और कुछ तो नहीं। इसी की वैल्यू हमें निकालनी है, बाकी छोड़ के सबकी वैल्यू रख लो, इसको छोड़ के। ए वेक्टर का मॉड वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर प्लस का यहाँ पे टू रहने दो और जो लिखा है उसको रहने दो, ए बी वेक्टर प्लस का बी सी वेक्टर प्लस का ए सी या सी ए, क्या लिखा है, सी ए लिखा है तो सी ए लिख लो, सी ए वेक्टर, ठीक, इक्वल टू हमारे पास क्या है जीरो, एक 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 तीन हो गया, तीन उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा तो बचेगा two A B vector, A vector B vector plus B vector C vector plus C vector A vector बराबर माइनस तीन। अब रखो A B vector B C plus C A बराबर हो जाएगा माइनस का तीन बटे दो। यही आंसर है, यही भाई आंसर है। क्वेश्चन आसान है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि हमें दिया क्या गया है और क्वेश्चन क्वेश्चन में कैसे आगे बढ़ना है। क्वेश्चन ऐसा कुछ भी टफ नहीं है यार, थोड़ा सा लेंदी तुम्हें दिख रहा है लेकिन सिंपल गुणा है, सब कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से चल रहा है। हमें दिया था, इस क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, प्यारा क्वेश्चन है। हमें दिया हुआ था कि एबीसी मात्रक सदिश है, मतलब इनके सभी के परिमाण एक है, और इसने ये भी दे दिया कि ये इक्वल टू जीरो है। हमें कुछ ऐसे, हम ऐसे मॉड ये दिया हुआ है और ये A vector B vector C vector ऐसा कुछ दिया और पूछ रहा है, तो इसमें हम मॉड की डायरेक्ट वैल्यू रख ही नहीं सकते, हमें इसको मॉड में बदलना पड़ेगा। तो इसको मॉड में लाए और मॉड के बाद एक ही काम है कि इसका वर्ग करो, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। जब भी मॉड बनेगा उसका वर्ग करो तुम, और वर्ग करके ऐसा लिख के फिर तुम इसको फैलाओ, कुछ ना कुछ बन जाएगा। फिर आराम से ऐसा बन गया और वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। क्लियर है सभी को? कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं भाई किसी को यहां तक? कोई भी दिक्कत हो तो बताओ।
चले आगे, एक क्वेश्चन पिछला वाला अभी पहले कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। ये 27 नंबर है, 28 नंबर है, हम्म, पहले 28 करें, इसको भी मॉड का क्वेश्चन है, मॉड वाले सारे एक साथ ही हो जाएंगे, फिर मॉड का भी बात चली रही है, मॉड के साथ ही हो जाएंगे। इसमें से 27 का 28 करते हैं, देखो आप 28 वाला पहले करते हैं। कह रहा है कि मान लीजिए ए बी सी तीन सदिश इस प्रकार है, इसमें ए बी सदिश तीन हमें सदिश दिए गए हैं, इस प्रकार है, किस प्रकार कि मॉड ऑफ ए हमें दिया गया है 3, मॉड ऑफ बी वेक्टर हमें दिया गया है 4, मॉड ऑफ सी वेक्टर हमें दिया गया है 5, ये तीन हमें दिए गए। कह रहा है अब बात समझो, यहां से इंपॉर्टेंट बात है, और इनमें से प्रत्येक अन्य दो सदिशों के योगफल के लंबवत है। इनमें से प्रत्येक, इनमें से प्रत्येक की मतलब ये तीनों सदिशों की बात कर रहा है, इनमें से प्रत्येक मतलब ए सदिश जो है वो अन्य दो बी और सी के योगफल के लंबवत है। मतलब ये है, पहली कंडीशन हमें ये दी है कि जो ए सदिश होगा वो लंबवत होगा अन्य दो सदिश, अन्य दो सदिश मतलब बी व सी के योगफल के। ए लंबवत है बी और सी के योगफल के। ऐसे ही हमारे पास क्या होगा, बी हमारे पास लंबवत होगा ए और सी के। ऐसे ही हमारे पास प्रत्येक है ना, तो सी भी लंबवत होगा किसके, बी और ए और बी के, ए प्लस बी के। यही कंडीशन हमें तीनों दी हुई है। अब इन तीनों कंडीशन से फायदा क्या है, देखो इन तीनों कंडीशन से कुछ रिजल्ट निकलेगा। अभी आगे तो चल ही नहीं रहे, पहले इन्हीं से रिजल्ट बनाओ कि क्या क्या बनेगा रिजल्ट। पहली कंडीशन हमें ये दे रखी थी, पहली कंडीशन अगर ये दे रखी कि ये लंबवत है, तो लंबवत होने की सिर्फ एक ही कंडीशन होती है, अगर दो सदिश लंबवत है तो तुम डॉट प्रोडक्ट जीरो करोगे और कुछ नहीं। दो सदिश लंबवत होने का मतलब है कि इनके डॉट प्रोडक्ट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इनके अदिश गुणन जो होंगे वो जीरो के इक्वल होंगे। अभी पढ़ा हमने, इसको अंदर गुणा कर लो तो A B vector plus A का सी में A vector dot C vector equal to zero. इसको समीकरण एक डाल के छोड़ दो, अभी काम आएगा ये, देखना। इसको छोड़ो ऐसे। अब इसकी बात करते हैं दूसरी कंडीशन की। ये तो हमारे पास पहली कंडीशन दी गई थी, दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन दी गई कि बी इसके लंबवत है, तो मतलब बी वेक्टर जो होगा वो डॉट प्रोडक्ट होगा ए प्लस सी के साथ और वो इक्वल टू जीरो होगा। तो यहां से क्या हो जाएगा, ये हम लिख सकते हैं A B plus B C बराबर जीरो हो जाएगा। इसको समीकरण दो दे दो, ऐसे समीकरण तीन बना लो, इससे जगह है अपने पास थोड़ी और, इसको ऊपर ले ले, ठीक। यहां पर क्या हो जाएगा कि सी वेक्टर हो जाएगा Dot product of A plus B vector बराबर हो जाएगा जीरो, क्योंकि लंबवत होने का मतलब है डॉट प्रोडक्ट जीरो। तो A C vector A dot C हो जाएगा और बी सी हो जाएगा इक्वल टू जीरो। इसको समीकरण नंबर तीन दे दो। अब आ जाओ एक्चुअल क्वेश्चन पर। इतना तो हमने सिर्फ क्वेश्चन में जो दिया था उससे निकाल लिया। अभी वही चीजें की जो क्वेश्चन में हमें गिवन थी। समीकरण एक दो तीन कैसे बने कि हमें दिया था कि एक सदिश अन्य दो सदिशों के योगफल के लंबवत है, तो ए है तो बी और सी के योगफल के लंबवत है, बी जो है वो ए और सी के योगफल के लंबवत है, सी जो है वो ए और बी के योगफल के लंबवत है। इससे हमने तीन कंडीशन लगवाई कि लंबवत होने का मतलब होता है सिंपल डॉट प्रोडक्ट जीरो होना, वो हमने डॉट प्रोडक्ट जीरो किया क्योंकि ये लंबवत की कंडीशन हमें दी है, ये सारी लंब है, सभी में एक ही चीज है कि ये हमारे पास कैसी है, लंब है। अगर ये लंब है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, लंब होने का मतलब एक ही होता है कि ये डॉट प्रोडक्ट जीरो है। ठीक, अब आगे बात करते हैं। क्वेश्चन में हमें दिया है mod of A vector plus B vector plus C vector, इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। हमें ये क्वेश्चन में दिया है। फिर से वही बात, मॉड की बात। अगर तुम्हारे पास मॉड की बात आती है तो तुम क्या करते हो, इसका वर्ग लिख सकते हो। वर्ग करने पर जैसे ही वर्ग करोगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, A vector plus B vector plus का C vector dot A vector plus का बी वेक्टर प्लस का सी वेक्टर। इसको मैं रिजल्ट डायरेक्ट लिख रहा हूं यार, याद है ना, अभी निकाला ये A plus B plus C का मॉड कहाँ गया, ये A plus B plus C का मॉड जो होता है, इसको अगर हम डॉट प्रोडक्ट इसका करते हैं तो ये बनता है ए का बा बी का सी का और फिर two A B two B C two C, यही तो बनता है। मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पर, क्या दिक्कत है, क्या मैं यहाँ से पता है तो मैं लिख देता हूँ <coughs> या मैं लिख कर ही देता हूँ, क्या इतना। देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हमने सिंपल लिख लिया, इसी की वैल्यू निकालनी निकालना है, इसका इसके साथ गुणा होगा तो एक काम ठीक है ऐसे ही कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ए का ए के साथ A vector dot A vector, A का बी के साथ A vector dot B vector, A का सी के साथ A vector dot C vector, ऐसे ही बी का बी के साथ तो B vector dot B vector, B का सी के साथ तो B vector dot C vector, फिर बी का बी के साथ हो गया, बी का सी, बी का ए के साथ नहीं किया, बी डॉट ए वेक्टर, फिर सी का ए के साथ C vector dot A vector, C का बी के साथ C vector dot B vector और सी का सी के साथ C vector dot C vector. अब देखना कितना प्यारा कंक्लूजन निकला। ए वेक्टर ए वेक्टर तो मॉड ऑफ ए वेक्टर का वर्ग हो गया, ए बी और ए सी, ए बी और ए सी समीकरण एक से, ए बी और ए सी की वैल्यू क्या है जीरो, तो ए बी और ए सी की value direct zero plus B और बी मॉड ऑफ बी का वर्ग हो गया, बीसी और बीए, बीसी और बीए या एबी बोलो, बीसी बीए ये भी जीरो, तो प्लस का जीरो। सीए और सीबी, सीए और सीबी, सीए और सीबी ये भी जीरो, जीरो हो गई, वो भी जीरो हो गया। सिंपल बचा हमारे पास मॉड ऑफ सी का वर्ग। मॉड ऑफ ए का वर्ग हमारे पास दिया गया तीन का स्क्वायर हो जाएगा, मॉड ऑफ बी का वर्ग हो जाएगा चार का स्क्वायर, मॉड ऑफ सी का हो जाएगा पांच का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पांच का स्क्वायर पच्चीस। ठीक, ये हमारे पास हो जाएगा सिंपल सा। ये हमारे पास चल क्या रहा है, ये इसके बराबर चल रहा है, हमें वैल्यू तो इसकी निकालनी है, तो वर्ग के बराबर चल रहा है, इसको लिख लेना चाहिए था यार साइड में, रुकना रुकना, इक्वल टू चल रहा है ना, इक्वल टू किसके चल रहा है, A vector plus B vector plus का C vector equal to A B A vector plus B vector plus का C vector equal to A vector plus का बी वेक्टर प्लस का सी वेक्टर इक्वल टू, सभी के वर्ग हैं, वर्ग लगा लो भाई। अब यहाँ पे कितना हो गया, ये हमारे पास हो गया है ए वेक्टर प्लस का बी वेक्टर प्लस का सी वेक्टर, इसका वर्ग किया, कितना आ गया भाई, नौ पाँच चौदह छः, चौदह छः बीस, दो दो एक तीन, दो पाँच पचास, रूट पचास आ जाएगा। तो A vector plus B vector plus C vector बराबर हो गया रूट पचास, यही इसका आंसर हो जाएगा, सिंपल सा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन उसी फॉर्मेट का है, अलग अलग पैटर्न वो हमसे पूछ रहा है, काम हमें वही किया। मॉड में हमने यही करना है कि मॉड में आप वर्क करो, फिर उसके बाद उनका गुणा करो, गुणा करने के बाद जो आए उसकी वैल्यू रखो, वो वैल्यू दी जाएंगी। अब इस बार उसने A B B C C A की वैल्यू नहीं पूछी, उसने indirectly A B B C C A ये सब आपस में कनेक्टेड वैल्यू दे दी कि ए बी ए सी के साथ जीरो हो जाएगा, बी सी इसके साथ जीरो हो जाएगा, इसके साथ, और ये बीच बीच में बनेंगे, उनकी डायरेक्ट वैल्यू जीरो रखो, बाकी मॉड की वैल्यू सबकी दी है, वही आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर सभी को? तो ये मॉड के जो क्वेश्चंस हैं ये तीन फॉर्मेट के हमने क्वेश्चन कर लिए, और एक दो क्वेश्चन दिए गए, आप एक दो ट्राई कर सकते हो। एक में और दिया गया शायद, वहां पर हमें क्या करना है, इस फॉर्मेट पे वो क्वेश्चन दिया गया है, उसमें यहां पर ए बी सी की वैल्यू मात्रक सदिश नहीं दी, वहां पर ए बी सी मॉड में वैल्यू दे दी है और ये भी दे दिया है, फिर आपसे ये पूछा है, तो आप वहां पे लास्ट में जाके क्या करोगे, जो हमारे पास ये ए बी ए वन वन रखे, यहाँ पर कुछ और वैल्यू रखी आएगी, आएगा यही सेम आंसर। मतलब हमने अलग अलग कॉन्सेप्ट के सारे कर लिए, सेम कॉन्सेप्ट का कोई क्वेश्चन होगा तो आप आराम से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। दसवां रह गया है बीच में और सत्ताईसवां और रहेगा इसमें टेन पॉइंट टू में। इसमें ये हमारे पास विविध के क्वेश्चन है कुछ, इसमें ये सत्ताईसवां उदाहरण जो है ये विविध का क्वेश्चन है, तो विविध के क्वेश्चन हम साथ साथ करते हुए चल रहे हैं, नंबरिंग पे नहीं जाना आप लोग। इसके बाद फिर हम लोगों का स्टार्ट हो जाएगा सदिश बीजगणित एक क्वेश्चन के बाद। इससे पहले हम ये क्वेश्चन और निपटा लेते हैं, सत्ताईस नंबर देखते हैं। देखो सत्ताईस से पहले एक और है ना, दसवां। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए बी सी तीन वेक्टर हमें दिए, इस प्रकार है कि ए प्लस लैम्डा बी क्या दिया है, A vector plus lambda B vector C vector पर लंब है। ये क्या है, ये सी वेक्टर पर लंब है, सीधी सी बात, ये क्वेश्चन में हमें दिया है, इसी का कॉन्सेप्ट यूज होगा। ये हमें क्वेश्चन में दिया है कि ए प्लस लैम्डा बी जो है वो सी वेक्टर पर क्या है, लंब है। ये तो लिखा है सी वेक्टर पर लंब है। लैम्डा का मान हमें निकालना है, निकालेंगे। पहले तो हमें ए बी और लैम्डा दिया गया है, लैम्डा मतलब निकालना ही है, ए बी हमें दिया गया और सी भी दिया गया है। तो पहले ऐसा काम करते हैं, एक काम करो कि A vector plus lambda B vector निकालो, तब तो वहां पे रखेंगे, ये बात तो मैं यहाँ पे निकालनी पड़ेगी ये वाला पार्ट। तो A vector lambda B vector कैसे निकलेगा, ए वेक्टर की जगह ए वेक्टर की वैल्यू रखो two i cap, two j cap, three k cap, ठीक, प्लस का लैम्डा बी वेक्टर, लैम्डा ऐसे रहने दो, बी वेक्टर रखो माइनस का i cap, two j cap और प्लस का के कैप, ठीक, ये हमारे पास दिया हुआ है। यहां तक बात क्लियर सभी को, कोई डाउट तो नहीं। अब अगर आगे हम बात करें, लैम्डा का अंदर गुणा करो, two i cap, two j, three k, lambda का अंदर गुणा किया तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का लैम्डा आई कैप माइन, अरे भाई माइनस का लैम्डा आई कैप प्लस का two lambda j cap plus का lambda k cap. Lambda i वाले एक साथ कर लो, आई कैप अगर इनसे कॉमन ले लें, सिंपल समझो, इससे और इससे आई कैप कॉमन ले लें तो टू माइनस लैम्डा, या ऐसे करो टू माइनस लैम्डा पहले लिखो, two minus lambda i cap, ऐसे यहाँ से हो जाएगा two plus two lambda, two plus two lambda j cap plus three plus lambda plus three plus lambda k cap, ये बन गया भाई। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं, हमने सिंपल कुछ नहीं किया, ए की जगह ए रखा, बी की जगह बी रखा, लैम्डा का गुणा किया, आई वाले एक साथ, जे वाले एक साथ, के वाले एक साथ कर। लैम्डा कुछ कांस्टेंट वैल्यू होगी, कोई बिलोंग्स टू are होता है, हम देख भी चुके हैं, कोई कांस्टेंट वैल्यू आएगी वो हम निकालेंगे। अब हमें कंडीशन दी गई है, अब इस कंडीशन का हम उपयोग करेंगे जो हमें ये दी गई है, ये हमें क्वेश्चन में गिवन थी, इसको लाते हैं इधर। इसका मतलब क्या हुआ, जब भी दो चीजें लंब है यार, सीधा मतलब यही है कि A vector plus lambda B vector के साथ जो इसका डॉट प्रोडक्ट होगा वो इक्वल टू क्या होगा, जीरो। दो चीजों के लंब होने का मतलब है कि dot product zero, dot product zero करो, सी बी तो दिया गया है हमें, अब यहाँ पे रखते हैं वैल्यू, तभी लैम्डा की वैल्यू निकलेगी, टू प्लस लैम्डा, ये तो निकाल ही चुके हैं पूरा, हम डिट्टो रखते हैं, ऐसा करते हैं इसको यहीं से कॉपी मारो ना यार, अरे भाई, अरे आ जा भाई, देखो हम्म इतनी देर ड्रामा होता है, इतनी देर में तो मैं लिख ही लूं खुद ही। ये आ गया यहाँ पे भाई, ठीक। इसका डॉट प्रोडक्ट होगा किसके साथ, मैं लिख देता हूँ, इसका डॉट प्रोडक्ट होगा, ये पूरा ये है, ये पूरा पार्ट निकालिए, डॉट प्रोडक्ट होगा सी वेक्टर के साथ। सी वेक्टर हमारे पास कहाँ है, ये थ्री आई कैप और प्लस का जे कैप, कोई के नहीं है इसमें, और इक्वल टू जीरो है। इसको सॉल्व करो, लैम्डा की वैल्यू निकल आएगी, कोई दिक्कत नहीं। आई का आई के साथ गुणा होगा, जे का जे के साथ, के का के के साथ, के तो है नहीं, आई का आई के साथ करो पहले, आई का आई के साथ गुणा होगा तो कितना हो जाएगा, तीन गुणे दो माइनस लैम्डा प्लस जे का जे के साथ वन गुणे two plus two lambda, one गुणे टू प्लस टू लैम्डा, ठीक, टू प्लस टू लैम्डा, ठीक। के तो है नहीं तो के का सिंपल क्या होगा, के यहां पर जीरो होगा, इसके साथ ये पूरा जीरो हो जाएगा। सीधी बात समझो, देखो के तो है नहीं, आई ए जे है, के मतलब जीरो के है, तो जीरो का अगर इससे गुणा करेंगे सिंपल इस वाले पार्ट से तो वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो के है तो इसका कोई मतलब ही नहीं है। इक्वल टू हमारे पास जीरो चल रहा है। इसको सॉल्व कर लो तो ये हो गया तीन दूना छह माइनस का three lambda, two plus two lambda बराबर जीरो। ये हमारे पास हो जाएगा माइनस का लैम्डा, ये हमारे पास छः दो आठ, उस तरफ क्या माइनस का आठ हो जाएगा, तो लैम्डा बराबर आठ आ जाएगा। सीधी सी बात है, सोल्यूशन देख लो, लैम्डा की वैल्यू आठ आ जाएगी। कुछ नहीं करना था यार, टू हमें जो जो क्वेश्चन में गिवन है, जो दिया गया है, उसी से हमने क्वेश्चन हल किया है। ये हमें क्वेश्चन में सबको वैल्यू दी गई है ए बी सी, हमने ए की रख दी, बी की रख दी, लैम्डा रख लिया। इससे एक इक्वेशन बन गई, इक्वेशन क्या है, एक सदिश बन गया लैम्डा और इसके रूप में, तो यहाँ से हमारे पास एक सदिश हो गया। इस सदिश का डॉट प्रोडक्ट करना पड़ेगा सी के साथ, क्योंकि ये लंब है, इसके साथ इक्वल टू जीरो होगा क्योंकि डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। सी हमारे पास थ्री आई और केवल जे था, तो थ्री आई और जे रखा तो इसका इसके साथ गुणा हुआ, जे वाले का इसके साथ, के हमारे पास जीरो होगा तो जीरो का इससे गुणा होगा तो सिंपल जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो के वाला जो हमारे पास वो तो जीरो हो जाएगा, तो बाकी इक्वल टू हमारे पास जीरो हो गए और आराम से लैम्डा की वैल्यू आठ निकल कर आ गई। क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं? चलें आगे। ये हो गया दसवां क्वेश्चन, बहुत प्यारे क्वेश्चन है ये सारे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं सारे ही करा दूंगा, परेशान नहीं हूँ, बस बैठे रहो तुम लोग, ज़्यादा परेशान नहीं होना कि सर बहुत लंबा हो रहा है, या किसी को धीरे लग रहा हो तो वो थोड़ा स्पीड बढ़ा के देख लेना, लेकिन जिसको स्लो लग रहा हो तो वो स्पीड बढ़ा सकता है भाई। सत्ताईसवां नंबर करते हैं क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, सत्ताईसवां भी प्यारा क्वेश्चन है और ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन बन जाता है समकोण त्रिभुज का, ये हमने पढ़े भी हैं, हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं क्वेश्चन ये वाले। सत्ताईसवां क्वेश्चन कह रहा है यदि बिंदुओं ए बी सी और डी के स्थिति सदिश हमें पता है ठीक, चार बिंदु हैं। तो सरल रेखा ए बी और सी डी के बीच कोण ज्ञात करो। सिंपल है यार, कोण निकालने का तो एक ही फार्मूला है हमारे पास यार, ए बी और सी डी के बीच में कोण निकालना है। तो ए बी और सी डी के बीच में कोण अगर निकालना है तो कोण कैसे निकलेगा? कोण निकालने का तो यार एक ही फार्मूला है, कौन सा? कॉस थीटा बराबर A B vector plus B C vector, अरे भाई क्या लिख रहा हूं, A B vector dot C D vector, क्योंकि ए बी और सी डी के बीच निकालना है तो ए बी और सी डी, फिर mod of A B vector mod of C D vector. बस ए बी सी डी हमें वेक्टर दोनों निकालने हैं, बाकी तो आसान है। आगे इन्हें संरेख प्रूफ करना है वो तो हम प्रूव ही कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, उसको प्रूव किया ही है। पहला पार्ट इसमें करते हैं, पहले हमें ए बी वेक्टर चाहिए भाई, ए बी वेक्टर निकालो। ए बी वेक्टर का मतलब होता है sir O B vector minus का ओ ए वेक्टर, स्थिति सदिश दोनों vectors के, वो हमें दिए हैं। क्या दिए हैं? ओ बी हमारे पास कहां दिया है? ओ बी ए बी वो है, तो दो से डायरेक्ट लिख रहे हैं, दो से एक गया, कैलकुलेशन चेक करते रहना भाई, हल्की फुल्की मिस्टेक हो जाए तो सही कर लेना उसे, मैं डायरेक्ट कर रहा हूं। दो माइनस एक करोगे आई कैप, दो माइनस एक केवल आई कैप बचेगा। जे में पांच माइनस पांच माइनस जे करोगे तो माइनस का प्लस का फोर जे बचेगा, तो ये आ गया केवल आई प्लस फोर जे, क्योंकि के तो है नहीं उसमें, तो ए बी वेक्टर हमारे पास आ गया आई माइनस का फोर जे। ऐसे ही हम निकाल लेते हैं सी डी वेक्टर, दो ही निकालने हैं केवल, सी डी निकलेगा ओ डी माइनस ओ सी से, तो सी डी वेक्टर कितना हो जाएगा, सी डी कहाँ ये डी है, तो आई माइनस थ्री जे करेंगे तो माइनस का, अरे आई माइनस थ्री आई करेंगे तो माइनस का two i, minus six minus का टू जे माइनस का एट जे, और माइनस का के माइनस का थ्री के प्लस का हो जाएगा तो प्लस का टू के, ये आ जाएगा। दोनों के मापांक की जरूरत पड़ेगी, ये निकाल लेते हैं, मैं लिख लेता हूँ यहीं पे, इसको थोड़ा नीचे करके दोनों का अलग अलग मापांक निकाल देता हूँ। देखो mod of A B vector की हमें जरूरत पड़ेगी जब कोण निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर हो जाएगा एक का स्क्वायर और चार का स्क्वायर, चार चौको अरे सोलह हो जाएगा ना वो। ए बी वेक्टर है कहाँ पे, अच्छा देखिए एक मिनट, दो माइनस एक करेंगे तो हाँ ठीक है, दो माइनस एक आई आ जाएगा, फाइव माइनस जे करेंगे फोर जे आ जाएगा, के तो है नहीं, अच्छा के लिखा भी नहीं क्या, के लिखो तो भाई, के लिखा ही नहीं भाई हम कहें। अब यहाँ पे जीरो के होगा ना, सिंपल ये बात समझो, यहाँ पर जो होगा वो प्लस का एक प्रकार से जीरो के होगा। अब जीरो के से माइनस के करोगे तो माइनस के आएगा ना, तो माइनस के लिखो, माइनस का के कैप, तो ए बी वेक्टर हमारे पास कितना आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर वन प्लस सोलह प्लस वन, तो सोलह एक सत्रह एक अठारह हो जाएगा, रूट अठारह। ऐसे ही आप सी डी वेक्टर निकाल लो, C D vector का मॉड निकाल लो, तो दो दूना चार, आठ आठ चौंसठ और दो दूना चार, चौंसठ चार अड़सठ चार बहत्तर, रूट बहत्तर आ जाएगा। अब वैल्यू रख दो, कॉस थीटा बराबर हमारे पास वैल्यू रखते हैं A B dot C D, भाई इनका गुणा भी करना है, चलो करो। एक दूना दो मतलब माइनस दो और चार आठ चौक बत्तीस प्लस का बत्तीस और ये हो जाएगा एक दो माइनस का दो, ठीक। नीचे हमारे पास क्या हो जाएगा, यही आ रहा है ना, ए बी और सी डी कहाँ है, एक दूना दो हो जाएगा, एक दूना दो हो गया, आठ चौको बत्तीस हो जाएगा, माइनस का बत्तीस है यार, बहुत कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हो यार, माइनस बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब अंदर हमारे पास क्या हो जाएगा, रूट में हमारे पास आ जाएंगे रूट अठारह और रूट बहत्तर, तो कॉस थीटा बराबर आ जाएगा, ऊपर हो गया बत्तीस और चार छत्तीस, माइनस का छत्तीस, नीचे क्या आ जाएगा, ये रूट अठारह और ये रूट बहत्तर, अठारह का छत्तीस अठारह चौवन अठारह चौक बहत्तर होता है, तो इसको लिख सकते हैं अंडर रूट के अंदर अठारह गुणे चार, ठीक। तो थोड़ा समझा देते हैं क्योंकि ऐसे डायरेक्ट हमें ऐसे समझ में आ जाएगा। अठारह और रूट अठारह है, देखो रूट चार अगर बाहर आएगा तो बचेगा दो और रूट अठारह बचेगा और फिर इधर रूट अठारह बचेगा, मैं पूरा लिख देता हूँ। तो कॉस थीटा बराबर कितना हो जाएगा, माइनस छत्तीस बटे दो और अठारह दूना ये भी छत्तीस हो जाएगा, सीधे छत्तीस लिखते हैं यहाँ पे, वैल्यू आएगी माइनस वन, कॉस थीटा बराबर आ गया माइनस वन, थीटा बराबर आ जाएगा पाई, माइनस वन कॉस में किसकी वैल्यू होती है, पाई की, संरेख तो है ही यार, पाई हमारे पास थीटा आ रहा है, सीधा पाई आ जाएगा थीटा। कॉस थीटा बराबर छत्तीस, नीचे अठारह बहत्तर था ना, बहत्तर को अठारह गुणे चार लिख लिया, चार रूट के बाहर किया तो दो आया, रूट अठारह रूट अठारह अठारह बचा, अठारह दूना हो गया छत्तीस, छत्तीस से छत्तीस कट गया माइनस वन, और कॉस थीटा में माइनस वन पाई की वैल्यू होती है, मतलब एक सदिश अगर ऐसा है तो दूसरा ऐसा है, सिंपल संरेख तो है ही। कोण कितना एक सौ अस्सी डिग्री का कोण है, एक अगर इस डायरेक्शन में एक विपरीत डायरेक्शन में, सिंपल एक सौ अस्सी डिग्री का कोण। अतः यहां से ये भी लिख सकते हो कि अतः ए बी और सी डी संरेख है, ऐसे भी लिख सकते हो, नहीं तो आप दूसरा तरीका तो है ही आपके पास जो अभी सीखा हमने, क्या देखो ए बी कहां लिखा है, ए बी वेक्टर कहां लिखा लिखते हैं, ए बी वेक्टर हमारे पास है जो अभी बताया वही तरीका बता देते हैं, I plus four J minus का के। सी डी वेक्टर कहां है, सी डी वेक्टर हमने निकाला माइनस का टू आई माइनस का आठ जे और प्लस का टू के। सी डी वेक्टर को ध्यान से देखो, सी डी वेक्टर को ध्यान से देखो, दो कॉमन ले लो, माइनस का दो ले लो, तो आई प्लस फोर जे और माइनस का के। तो सी डी वेक्टर हमारे पास क्या है, देखो माइनस साइन यही दिखा रहा है कि वो विपरीत डायरेक्शन में ए बी वेक्टर है ये पूरा दिख रहा है ना, लैम्डा बाहर आ गया, माइनस टू है लैम्डा की वैल्यू यहां पर। अतः ए बी वेक्टर व सी डी वेक्टर संरेख है।
क्या है संरेख है, सिंपल सवाल, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, संरेख हो जाएगा। 27 नंबर उदाहरण था, बहुत प्यारा उदाहरण था, अच्छा उदाहरण था। तो बस डायरेक्ट निकालना है, बस हमें थोड़ी चीजें करनी है कि हमें निकालना आना चाहिए कि स्थिति सदिश कैसे पता है, तो उसको दो बिंदुओं मिलाने वाला सदिश भी यूज हुआ, मॉड भी यूज हुआ, मॉड के अलावा फिर एंगल का फार्मूला भी, मतलब 10.1 से भी सारी चीजें यूज हो रही थी, 2 से अगर देखा जाए कॉस थीटा, फिर थीटा आया तो फिर कैसे संरेख दिखाना वो फार्मूला, ठीक है, क्लियर। 27 के बाद एक क्वेश्चन और इसमें रहता है, ये वाला 17 नंबर, फिर अदिश गुणन खत्म हो जाएगा, 10.3 फिनिश हो जाएगी, 10.4 पर पहुंच जाएंगे हम लोग, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मतलब अभी भी लगभग लग जाएगा 45-50 मिनट तो लगेगा ही, तो बस 45-50 मिनट और बैठो, लेकिन पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, कह रहा है तीन सदिश है ए बी सी, कह रहा है समकोण त्रिभुज के शीर्ष है। समकोण त्रिभुज हमने बहुत जगह सिद्ध किए हैं यार, हर प्रश्नावली में कहीं ना कहीं काम आया है। इलेवेंथ में ज्यादा वैसे काम आता था कि निर्देशांक ज्यामिति में हमें प्रूफ करना पड़ता था अलग अलग, वैसे नाइन टेंथ में भी तुमने प्रूफ किए होंगे समकोण त्रिभुज के लिए, अलग अलग चीजों से प्रूफ किए हैं। यहां पर सदिश के उपयोग से प्रूफ करेंगे। सदिश के उपयोग से कैसे प्रूव हो सकता है, हमें क्या दिए गए हैं, दिखाइए कि ये सदिश समकोण त्रिभुजों के शीर्षों की रचना करते हैं। अच्छा एक बात ध्यान समझो, यहां पर ये जो हमें दिए गए ना, ये क्या दिए गए, एक बात समझो, अगर हम इसको थ्री डी में दिखाएं तुमको एक स्पष्ट बात समझ में आए कि क्या हम कर रहे हैं। ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये जेड अक्ष है, ठीक। ये हमारे पास मूल बिंदु ए है, यहाँ पर कहीं बीच में समकोण त्रिभुज होगा जिसके हमें ये शीर्ष दिए गए। क्या दिए गए? शीर्ष। यही तो कह रहा है शीर्षों की रचना करते हैं, मतलब हमें ये क्या दिया गया है, अगर हम इसको यह मान लो कि ये ए है, ये बी है और ये हमने मान लिया कि सी है, ठीक, ए बी सी है हमारे पास। तो ये हमारे पास एक प्रकार से क्या दिया गया है, ओ ए, ओ ए मतलब कि ओ ए मतलब ए का स्थिति सदिश दिया है जो टू आई जे और के है। ऐसे ही हमें ओ बी दिया हुआ है, मतलब बिंदु बी का स्थिति सदिश दिया है ये। ऐसे ही हमें ओ सी दिया है, मतलब हमें ये भुजाएं नहीं दी है त्रिभुज की, ये बताना चाह रहे हैं कि ये ए बी सी सिर्फ निर्देशांक उन बिंदुओं के स्थिति सदिश दिए हैं, ए बी ए और बी और सी के स्थिति सदिश दिए हैं, हमें भुजाएं नहीं दी है कि ए बी भुजा दी है या ए सी या दी है या बी सी दी है ना। ये जो हमें सदिश दिए हैं वो शीर्ष दिए हुए हैं, लिखा है इसने शीर्ष। शीर्ष का मतलब है कि ये स्थिति सदिश दिए गए उन बिंदुओं के वर्टिसेस हमें पता है। सिंपल सा अगर हम देखें कि ये हमें स्थिति सदिश पता है, ये स्थिति सदिश पता है, ये स्थिति सदिश पता है, ये बात यहां पर दी गई है। तो भुजाएं हम कैसे निकालेंगे, जब ए बी भुजा निकालनी है तो O B minus O A, ये ओ बी हमें पता है, ओ सी पता है, ओ ए पता है, तो ओ बी माइनस ओ ए, अगर ए सी चाहिए तो ओ सी माइनस ओ ए, अगर हमें बी सी चाहिए तो हमारे पास ओ सी माइनस ओ बी, ऐसे करके हम निकालेंगे भुजाएं। पहले भुजाएं निकालेंगे, फिर भुजाओं के बाद क्या कॉन्सेप्ट लगा सकते हो कि जब भुजाएं निकल आएंगी, मान लो ये ए बी भुजा आ गई, ये ए सी भुजा आ गई, ये हमारे पास बी सी भुजा है, अगर इन दोनों भुजाओं का डॉट प्रोडक्ट जीरो के बराबर आ गया, किन्हीं दो भुजाओं का डॉट प्रोडक्ट जीरो के बराबर आ गया तो वो लंब है।
क्योंकि दो भुजाएँ अगर दो चीजें लंब हैं, दो सदिश हमारे पास लंब हैं, तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है, सीधी सी बात है। तो अगर डॉट प्रोडक्ट जीरो आ गया तो वो दोनों भुजाएँ लंब हो जाएँगी, तो वो सिंपल समकोण त्रिभुज को प्रूव करेगा, क्योंकि लंब होने का मतलब यही है कि कोण 90 डिग्री का, और समकोण त्रिभुज में एक कोण 90 डिग्री का होता है। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर छिपा हुआ है, यही चीज हम बताना चाह रहे हैं। दूसरा तरीका एक और हो सकता है, क्या? पाइथागोरस प्रमेय। देखो आपको पता है ये लंब है, ये आधार है, दो तरीके से हो सकता है, ये कर्ण है। आप क्या करो, पहले ए, ए सी निकालो, बी सी निकालो और फिर ए बी निकालो। एसी का वर्ग और बीसी का वर्ग का जो योग होगा कर्ण के बराबर होगा, क्योंकि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर और आधार का स्क्वायर। ये भी तरीका लगा सकते हो, दोनों तरीका लगा सकते हैं, लेकिन वेक्टर वाले से करते हैं ना, जब वेक्टर चैप्टर पढ़ रहे हो तो वेक्टर से करो, कर्ण आधार लंब पर क्यों जाए, कर सकते हो, आंसर आएगा, वो मार्क्स कटेगा नहीं, दोनों तरीके से कर सकते हैं, बता दूँगा मैं पहले, लेकिन इस तरीके से करते हैं। मैं क्वेश्चन समझाना चाह रहा था कि ये पॉइंट जो दिए गए ये भुजाएँ नहीं दी गई, ये वर्टिसेस दिए गए। तो हमारे पास एक प्रकार से ये क्या दिया है, ओ ए वेक्टर। अगर हम इसको बिंदु ए मान लें तो ये हमारे पास है two I cap minus J cap plus का के कैप। ऐसे हमें दिया गया है O B vector. O B vector क्या है, I cap minus three J minus का फाइव के। ऐसे हमें दिया है O C vector. O C vector में क्या दिया है, three I minus four J minus का फोर के। अब हम इनकी भुजाएँ निकालना शुरू करते हैं। अभी तो ये हमें सिंपल इसके शीर्ष पता थे। अब अगर हमें ए बी भुजा चाहिए त्रिभुज की, पहले भुजा निकालोगे, ठीक, ए, क्योंकि बिंदुओं से कुछ मतलब नहीं हो सकता, ये तीन बिंदु तुम्हें पता है। अब तुम्हें कैसे पता है कि समकोण त्रिभुज कैसे है, जब तक कि हम तीनों पहले भुजाएँ तो निकालें, फिर हम इनको कुछ भुजाओं के माध्यम से इनके कोण बीच से निकालेंगे, वो 90 डिग्री कुछ करेंगे या कर्ण आधार भुजा कुछ बनाएँगे। तो ए बी पहले निकालो, O B minus O A, A B vector बराबर O B minus O A, यह हो जाएगा वन माइनस टू जे मतलब माइनस आई, माइनस थ्री और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का टू जे, माइनस फाइव के माइनस का सिक्स के हो जाएगा हमारे पास, फाइव के हो जाएगा सिक्स के माइनस का। ऐसे ही हम क्या करते हैं, ए बी के बाद निकालते हैं B C vector, B C हो जाएगा ओ सी माइनस ओ बी, तो बी सी बराबर कितना आ जाएगा, बी सी बराबर आ जाएगा ओ सी तीन माइनस एक तो मतलब आ जाएगा दो जे, दो आई, माइनस चार और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का जे, ठीक, और माइनस फोर माइनस माइनस हो जाएगा माइनस फोर और माइनस फाइव तो मतलब माइनस माइनस में हो जाएगा प्लस, तो प्लस का के। कैलकुलेशन यार देख लेना एक बार, बाकी मैं कर रहा हूँ। ए बी हो गया, बी सी हो गया, अब क्या निकालना है, ए सी और निकाल लेते हैं। ए सी मतलब हो जाएगा ओ सी माइनस ओ ए, OC vector, C minus A, तीन माइनस एक हो जाएगा आई कैप, माइनस चार माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का थ्री जे, माइनस और माइनस के हो जाएगा माइनस का फाइव के, ये हमारे पास आ गया बीसी वेक्टर, एसी वेक्टर। अब देखो, अब इनमें से किन्हीं भी दो का डॉट प्रोडक्ट जीरो हो सकता है, ए बी बी सी का हो सकता है, बी सी ए सी का हो सकता है, या ए सी ए बी का हो सकता है। मान लो मैं निकालता हूं बी सी डॉट, अगर हम ए सी निकालें, बी सी डॉट ए सी निकालना है, बी सी का ए सी के साथ, देखो बी सी कहाँ है ये, तो दो एकम दो, ये आ जाएगा दो एकम दो, माइनस एक का माइनस तीन से प्लस का तीन, एक का माइनस पांच से, यहां तो एक है, यहाँ पे माइनस पांच, एक और माइनस पांच का माइनस पांच, देखो ये भी पांच हो गया, तीन दो पांच, ये भी माइनस पांच हो गया, जीरो हो गया। तो मैंने बीसी और एसी का निकाला। सर ये ना समझना कि सर डायरेक्ट आपने बीसी और एसी का ही क्यों निकाला तो ये जीरो हो गया। अगर आप ट्राई करोगे, मैंने ऐसे अचानक ही ट्राई किया है, वो आ ही गया पहली बार में बीसी एसी। हो सकता है ए बी बी सी का निकालो तो ए बी बी सी में ना आ रहा हो, देखो ए बी बी सी का निकालो तो माइनस दो, फिर आ जाएगा प्लस का दो, और छह एकम छह हो जाएगा माइनस का छह, नहीं होगा, जीरो नहीं आएगा। ऐसे ही आप बीसी एसी का निकालोगे तो जीरो हो रहा है। अब आप ए बी और एसी का निकालोगे तो भी जीरो नहीं होगा। वो बाय डिफॉल्ट है कि पहली बार में आ गया जीरो तो कोई दिक्कत नहीं। अब जीरो आ गया डॉट प्रोडक्ट, इसका मतलब क्या है, यहां से हम लिखेंगे कि बीसी वेक्टर जो है वो लंब है एसी वेक्टर पर। ठीक, सीधी बात क्या है, बीसी वेक्टर लंब है एसी वेक्टर पर। सिंपल सा मामला ये हो गया कि यहाँ पर कौन सा बिंदु कॉमन है, सी बिंदु। सी बिंदु हमारे पास यहाँ पर लंब हो गया, ये हमारे पास मान लो ए है, ये बी है, तो इस प्रकार से एक समकोण त्रिभुज हमें मिल गया। अब यहाँ पे लिख सकते हो अतः यह शीर्ष समकोण त्रिभुज के शीर्ष है। अगर नहीं आएगा तो नहीं होगा, सिंपल सी बात है, समकोण त्रिभुज के शीर्ष है, बस प्रूव हो गया ये बात। यही बात हमें दिखाना था कि अतः ये समकोण त्रिभुज के शीर्ष, बस यही प्रूव करके बताना था। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, पहला तरीका तो ये हो गया कि कोई भी डॉट प्रोडक्ट दो भुजाओं का जीरो होगा, कोई भी हो सकती है, एक ही बार निकलेगा, सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि यहां तक तो काम कर लिया था A B B C C A, ठीक, अब इसके बाद इनका लंबाइयां निकालते कि हम पहले ए बी निकाल लेते, ए सी निकाल लेते और बी सी निकाल लेते। जब लंबाइयां आ जाती फिर हम देखते कि क्या ए बी का वर्ग जो है, जो कर्ण का वर्ग है, वो ए सी और बी सी के वर्ग के योग के बराबर है, तो कह देते तो भी समकोण त्रिभुज है, क्योंकि यही तो होता है ना कि कर्ण का वर्ग जो होता है वो आधार और लंब के वर्ग के बराबर होता है पाइथागोरस प्रमेय से, तो उससे भी इसको प्रूव कर सकते हो। लेकिन यहां तक काम हमें करना पड़ेगा। ये काम छोटा है कि डॉट प्रोडक्ट जीरो दिखा दो, तुरंत हो जाएगा, और लंब दिखाने जाएंगे तो काम लंबा हो जाएगा, यहीं पे आसानी से काम सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है सभी को ये क्वेश्चन? ये हमारी 10.3 फिनिश होती है। इसमें कुछ विविध के क्वेश्चन भी किए हैं, सारे मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए हैं। ये क्वेश्चन प्यार से आप लोग पूरा रिवाइज कर लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, किसी क्वेश्चन में डाउट लगे बैक करके फिर से समझ लेना, क्लियर हो जाएगा क्वेश्चन, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब हमारी स्टार्ट होती है अगली 10.4 लास्ट एक्सरसाइज। इसमें भी प्यारे प्यारे क्वेश्चन हमारे पास है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। ये विविध का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 30 नंबर। विविध मतलब जो उदाहरण दिए गए हैं बहुत अच्छे, हमने एक उदाहरण कर ही लिया, 27 नंबर ऐसे 30 नंबर है, 28 नंबर भी एक उदाहरण अच्छा है, वो भी करा दूंगा मैं।
चौबीस नंबर, तेईस नंबर। तो ये जो हमारे पास सदिश बीजगणित का जो पार्ट है, अब यहाँ से 10.4 अंतिम एक्सरसाइज हमारी स्टार्ट होती है। तो जैसे कि हम लोगों ने अदिश वाले बीजगणित में देखा था, ए, अदिश जब गुणन किया था कि जब हम दो vectors का अदिश गुणन कर रहे थे तो हमें एक अदिश राशि प्राप्त हो रही थी, याद है ना कि जब हमने क्या किया कि दो vectors का अदिश गुणन किया था तो हमें एक अदिश राशि प्राप्त होती है। ऐसे ही जब हम दो सदिशों का गुणन कर, मतलब सदिश गुणन करते हैं, दो सदिशों का वहां अदिश गुणन था, मतलब सदिशों का ही गुणन कर रहे हैं, वहां पे अदिश जब डॉट प्रोडक्ट किया था तो एक आउटपुट में हमें जो एक राशि मिलती है वो एक अदिश राशि मिलती है, मतलब केवल परिमाण के साथ। जब इसी प्रकार हम दो सदिशों का गुणन करते हैं, सदिश गुणन करते हैं, मतलब कि दो सदिशों का सदिश गुणन अगर हम करते हैं, मान लो ये ए वेक्टर है वो बी वेक्टर है, ऐसे मान लेते हैं, ये हमारे पास ए वेक्टर है और ये हमारे पास बी वेक्टर है, तो हमें जो राशि प्राप्त होती है वो एक सदिश राशि प्राप्त होती है। इसको हम लिखते हैं A vector cross B vector equal to mod of A vector mod of B vector sine theta और साथ में आ जाता है एन कैप। एक सीधी सी बात समझो, यहां से स्पष्ट समझो कि जब हमने दो अदिशों का गुणन किया था, अदिश का मतलब क्या था कि केवल जो राशि प्राप्त होगी वो हमें अदिश राशि प्राप्त होती है। सदिश का जब सदिश गुणन होता है दो सदिशों का तो राशि प्राप्त होगी सदिश। सदिश प्राप्त होने का मतलब क्या है कि उसमें परिमाण के साथ दिशा भी होगी। तो जैसे मॉड ऑफ ए वेक्टर है, मॉड ऑफ बी वेक्टर है और साइन थीटा, ये तीनों चीज अगर देखो तो सिंपल एक मैग्नीट्यूड वैल्यू देंगी, ये भी परिमाण देगी, ये भी परिमाण देगी, साइन थीटा की भी जो वैल्यू होगी वो हमारे पास कुछ अदिश मान होगा, उसमें कोई दिशा की बात नहीं होगी। एन कैप जो होता है वो सिर्फ इसकी दिशा को दर्शाता है, एन कैप ही इसको सदिश बना रहा है कि यहां पर ये तो परिमाण वाला पार्ट हो गई, एन कैप क्या दर्शाता है, एन कैप इसकी दिशा को दर्शाता है कि इसकी दिशा किधर होगी। अब क्या होता है एन कैप, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एन कैप का, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं हमारे पास। एन कैप जो हमारे पास होता है, हम यहां से लिखते हैं, एन कैप जो होता है वो वेक्टर ए, एन कैप क्या होता है, जो हमारे पास ये ए वेक्टर है और बी वेक्टर है, इन दोनों के लंबवत सदिश होता है। ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के लंबवत मात्रक सदिश होता है। क्या होता है, मात्रक सदिश। देखो बात समझना आप, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मात्रक सदिश होता है। जैसे एक बात समझो, ध्यान सुनना कि जैसे ए क्रॉस बी अगर हम करते हैं, जैसे ए वेक्टर है बी वेक्टर है, इन दोनों का अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे, सदिश गुणन करेंगे, तो एक वेक्टर और हमें प्राप्त होगा, आउटपुट में एक वेक्टर आएगा हमारे पास, ठीक। ए क्रॉस बी करने पर एक जो वेक्टर प्राप्त होगा, जैसे ए डॉट बी कर रहे थे तो एक अदिश मान आ रहा था कि हमने ए डॉट बी किया तो वैल्यू दो आ गई या चार आ गई या छह आ गई या आठ आ गई, तो एक परिमाण वाली वैल्यू आ रही थी। ऐसे जब ए क्रॉस बी करेंगे तो एक वेक्टर रूप में एक हमें एक वेक्टर प्राप्त होगा, एक सदिश प्राप्त होगा।
उस सदिश की जो दिशा होती है वो इस ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत होती है। ए वेक्टर तथा बी वेक्टर दोनों के लंबवत होगी। तो ए क्रॉस बी करने पर जो हमें एक वेक्टर प्राप्त होता है, मान लो वो सी वेक्टर है, तो सी वेक्टर की जो दिशा होगी वो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत होगी, और वही हमारे पास किसकी दिशा होती है, वही एन वेक्टर एन कैप की दिशा होती है, क्योंकि ए क्रॉस बी की जो दिशा है वही एन कैप की दिशा इसके बराबर है ना ये, तो ए वेक्टर और क्रॉस बी वेक्टर की जो दिशा होगी वही एन कैप की दिशा होती है। तो यहां से एक बात और लिख सकते हैं कि ए क्रॉस बी जो होगा, अगर ए क्रॉस बी हम करें, जैसे ये एन कैप ए वेक्टर और बी वेक्टर के तो लंबवत होता है, लेकिन ए क्रॉस बी के करने पर क्या होगा, एक लंबवत हमें मात्रक सदिश प्राप्त होगा, एक लंबवत सदिश प्राप्त होगा। ए क्रॉस बी की जो दिशा होती है वो एन कैप के कैसे होती है, एन कैप के समांतर होती है। एक ये भी बात यहां से निकल के आती है कि ए क्रॉस बी की जो दिशा होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ए क्रॉस बी की जो दिशा होगी वो हमारे पास कैसी होती है, वो हमारे पास समांतर होती है। एक चीज समझ, इसको हटा देते हैं, ये जो हमारे पास ए क्रॉस बी की दिशा आती है वो एन कैप के कैसे होती है, समांतर होती है। अब एक बात और यहां से निकल के आती है, छोटी छोटी दो तीन बातें हैं, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। एक तो हमारे पास ये फार्मूला हो गया, एन कैप सिर्फ दिशा को दर्शाता है। एन कैप किसकी दिशा होती है, एन कैप जो दिशा होती है वो ए क्रॉस बी की दिशा होती है। ए क्रॉस बी की जो दिशा होगी वही एन कैप की दिशा होगी, तभी हमने लिखा है ए क्रॉस बी समांतर है एन कैप के, मतलब दोनों की दिशाएं समान होंगी। लेकिन जो अलग अलग ये ए वेक्टर और बी वेक्टर देखें तो इन ए वेक्टर और बी वेक्टर के वो कैसा सदिश होता है, हमेशा एक लंबवत सदिश होता है कि ए वेक्टर और बी वेक्टर के लंबवत मात्रक सदिश होता है एन कैप, मतलब ये ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के अलग अलग हम देखें तो इसके लंबवत एक मात्रक सदिश हमें प्राप्त होता है एन कैप की दिशा में, और ए क्रॉस बी के वो समांतर हो जाता है। सीधी सी बात हो गई ना यार, क्योंकि अगर इन दोनों के लंबवत है, सीधी बात, एन कैप की दिशा ए वेक्टर और बी वेक्टर के लंबवत है और ए क्रॉस बी करने पर जो हमें सदिश प्राप्त होता है वो भी इसके लंबवत होता है, तो आपस में तो दोनों समांतर हो गए ना कि ए क्रॉस बी और एन कैप की दिशा जो होगी वो कैसी हो गई, समांतर हो गई, क्योंकि ए क्रॉस बी करने पर जो वेक्टर आएगा वो हमारे पास ये वेक्टर आया, मान लो ए क्रॉस बी करने पर ये मान लो सी वेक्टर आया, ठीक, और जो एन कैप होता है वो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत होता है, सीधी सी बात ये। तो ये इसके भी समांतर हो गया, ये इसके भी समांतर हो गया, मतलब इसके भी लंबवत हो गया और इसके भी लंबवत हो गया, तो आपस में ही समांतर हो गए ना। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास ए क्रॉस बी है मान लो, और ये मान लो एन कैप की दिशा अगर मान लो, तो दोनों आपस में समांतर हो जाएंगे। बस यही बात यहाँ पे समझाना चाह रहे हैं। इससे क्वेश्चन भी सॉल्व होता है, मैं अभी कराऊंगा, अभी क्वेश्चन करेंगे तो और डिटेल में क्लियर हो जाएगी। अब छोटी छोटी बातें समझ लेते हैं। ये दो बातें तो क्लियर हो गई कि ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के लंबवत मात्रक सदिश होता है, और ए क्रॉस बी की जो दिशा होती है, ए क्रॉस बी करने पर जो सदिश आएगा उसकी दिशा एन कैप के साथ समांतर होगी, इसी की दिशा में ये होगा, ठीक। अब आ जाओ छोटी छोटी और बातें कर लेते हैं। कोण निकाल लेते हैं इनके मध्य। कोण अगर निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले पूरे का मॉड लेना पड़ेगा, क्योंकि कोण निकालने के लिए एन कैप को दिशा की बात हटाएंगे, दिशा कैसे हटेगी देखो अभी दोनों अगर हम पूरे मॉड ले लें, ए वेक्टर cross B vector का मॉड बराबर mod of A vector mod of B vector. इसका तो मॉड लगाइए पहले से, क्या मॉड लगाना, लिख लेते हैं यहां पर, दो सदिशों के मध्य कोण, दो सदिशों के मध्य कोण, ठीक, दूसरा पार्ट। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, थोड़ा सा साइड में रखो नहीं तो जगह की दिक्कत होगी। ठीक है, ये क्या होगा, ए देखो हम दो सदिशों के बीच क्या कर रहे हैं, मध्य कोण निकाल रहे हैं, तो हमने इधर भी मॉड लगाए, इसका मॉड पहले से है तो मॉड क्या लगाना, वो पॉजिटिव रहेगा, ये भी पॉजिटिव रहेगा, साइन थीटा हो जाएगा। हमेशा एक प्रकार से ये समझो न्यून कोण की बात कर रहे हैं तो साइन थीटा भी हमेशा धनात्मक होगा, ये याद रखना, क्योंकि ये दो मध्य दो जो दो सदिशों के मध्य कोण निकालते हैं वो हमेशा हम न्यून कोण निकालते हैं, कभी अधिक कोण की बात नहीं होती है, न्यून कोण की बात होती है। तो साइन थीटा हो गया, और एन कैप जो था इसका भी क्या हो गया, परिमाण हो गया। ये एन कैप जो था इसका भी हमने क्या किया, मॉड ले लिया। साइन थीटा का भी एक प्रकार से मॉड मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बाकी हम न्यून कोण की बात कर रहे हैं ऐसा दिमाग में रख सकते हो, तो वो वैल्यू जो आएगी साइन थीटा की पॉजिटिव ही वैल्यू लेंगे। तो हमने पूरे पूरे में मॉड ले लिया। अब इससे होगा क्या, देखो ये हो गया A vector cross B vector का mod A vector B vector sine theta. सिर्फ हमें एन कैप को हटाना था क्योंकि बाकी साइन थीटा तो हम निकाल लेंगे, लेकिन एन कैप दिशा गड़बड़ कर रही है, दिशा कैसे हटेगी, अगर इसका मॉड ले ले तो एन कैप के बारे में हमें पता है कि ये ए तथा बी के लंबवत मात्रक सदिश होता है, और मात्रक सदिश का परिमाण क्या होता है, वन। तो डायरेक्टली इसकी वैल्यू यहां पर क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं ना, इसका परिमाण वन हो जाएगा। अब यहां से साइन थीटा निकाल लो, साइन थीटा बराबर सर हो जाएगा A vector cross B vector का mod upon mod of A mod of B vector. तो ये हमारे पास दो सदिशों के मध्य कोण का एक और सूत्र आ जाता है। वैसे यूज हम वही करते हैं डॉट प्रोडक्ट वाला, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट करना आसान होता है, क्रॉस में थोड़ा सा सारणिक बना के करना होता है, अभी सिखाएंगे हम लोग, करेंगे, आता भी होगा आप लोगों को। चाहे आप इस मेथड से दो सदिशों के मध्य कोण निकालो, चाहे अदिश गुणन वाला मेथड जो था, इस कॉस थीटा बराबर A B upon mod of A और मॉड ऑफ बी, दोनों से एंगल सेम आएगा, उससे कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप इससे भी निकाल सकते हो, ये भी फार्मूला ए क्रॉस बी का मॉड बटे ए वेक्टर का मॉड बी वेक्टर का मॉड है, तो ऐसे भी सेम आएगा, वो उससे भी सेम आएगा, बट ऐसे थोड़ा सा ए क्रॉस बी निकालना टफ होता है, इस वजह से इसका यूज कम करते हैं। बाकी हमें पता होना चाहिए कि फार्मूला है क्या एक्चुअल में, ठीक है, और कैसे आता है, क्योंकि एन वेक्टर का जो एन कैप का जो मॉड है वो वन हो जाता है, क्योंकि एन कैप जो होता है वो एक मात्रक सदिश होता है, उसका परिमाण हमेशा वन होता है, हम पता ही है हमें हम लोगों को। तीसरी बात करते हैं, तीसरी बात ये करते हैं, अगर ये कोण इनके मध्य थीटा बराबर, मान लो यहां से आप कोण की ही बात कर रहे हैं, अगर थीटा हमारे पास क्या हो जाए जीरो डिग्री, जीरो डिग्री या पाई मतलब बोल सकते हो कि समांतर है, समांतर होने की कंडीशन क्या है कि समांतर हो जाएगा तो साइन जीरो हो जाएगा, सीधी सी बात यहां से समझो। ए क्रॉस बी अगर हमें निकालना है तो इक्वल हो जाएगा A vector mod of A vector mod of B vector, और ये हो जाएगा साइन जीरो और ये हो जाएगा एन कैप। साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए A vector cross B vector जो होता है वो हमारे पास क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। ठीक, एक प्रकार से जीरो वेक्टर लिख सकते हो क्योंकि सदिश की फॉर्म में होता है तो जीरो आ जाता है। सिंपल ये समझ सकते हो, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो हो जाती है तो ए क्रॉस बी अगर कोई दो सदिश समांतर है या संरेख की कंडीशन भी बोल सकते हैं तो उस केस में ए क्रॉस बी हमारे पास क्या होता है, जीरो होता है। इसीलिए क्या होता है कि जैसे हम आई और जे का क्रॉस करते हैं तो वैल्यू क्या आती है, आई का आई के साथ अगर क्रॉस करते हैं तो क्या आती है, जीरो, क्योंकि सेम का सेम के साथ। देखो जैसे हम क्या कर रहे हैं, ए वेक्टर का ए के साथ, अगर कोण जीरो है तो एक प्रकार से ए का ए के साथ ही तो कर रहे हैं। बात समझो क्या हो रहा है, थीटा बराबर जीरो डिग्री का मतलब है बी भी यहीं पर है तो ए बराबर बी बोल सकते हो। तो ए क्रॉस ए का मतलब है यहाँ पर ए क्रॉस ए की वैल्यू, या फिर हम ये भी लिख सकते हैं, या ये भी तो लिख सकते हैं ना इसको कि A cross A equal to क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक, यहाँ पर मान लो हमने बी लिखा है, अब यहाँ पे हमें पता है कि थीटा जीरो है, अगर यहाँ पे थीटा जीरो हो जाएगा तो सिंपल क्या हो जाएगा, ये हमारे पास बराबर हो जाएगा। मतलब अगर खुद का खुद के साथ हम देखें, ए क्रॉस ए भी क्या होगा, जीरो। अगर ए क्रॉस बी जीरो है तो सिंपल अगर हम खुद का खुद के साथ देखेंगे वो भी जीरो होगा, क्योंकि ए का ए के साथ देखोगे तो भी जीरो ही होएगा। तो यहाँ से आई क्रॉस आई जो होता है वो जीरो हो जाता है, जे क्रॉस जे जो होता है वो जीरो हो जाता है, जबकि अदिश में ऐसा नहीं हो रहा था, के क्रॉस के जो होगा वो भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आई का आई के साथ, जे का जे के साथ और के का के के साथ जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है, सदिश गुणन होता है, वो तीनों क्या होते हैं, जीरो होते हैं। इसके बाद एक बात और बचती है, कुछ चीजें और हमें जाननी है। लंब होने की अभी कंडीशन हमें पढ़नी है, और एक चीज देखनी थी, जैसे कि यहां पर क्या था, एक पॉइंट आपको याद होगा कि जब हमने ए डॉट बी किया था तो उसको बी डॉट ए लिख ले रहे थे, यहां पर ऐसा नहीं है, हम ए क्रॉस बी को बी क्रॉस ए लिख सकते हैं, लेकिन माइनस चिन्ह के साथ लिखना पड़ेगा, चिन्ह विपरीत होता है। यहां पर क्या होगा, यहां पर चिन्ह विपरीत होगा। तो ये भी एक पॉइंट याद रखना है कि ए क्रॉस बी को अगर हम बी क्रॉस ए लिख रहे हैं तो चिन्ह बदल जाएगा, माइनस साइन आगे आ जाता है, तो माइनस का बी क्रॉस ए हम लिखते हैं यहाँ पर। ठीक है, ये बात क्लियर सभी को, कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक, कोई समस्या तो नहीं। अब चलते हैं अगली कंडीशन पे, चौथी कंडीशन पे, लंब वाली कंडीशन पे चलते हैं। अगर ये चौथा हमारा मान लो कि ये लंब है, दो सदिश लंब है, लंब होने की शर्त की बात करते हैं, थीटा बराबर 90 डिग्री। अब बात समझो, अगर थीटा 90 डिग्री है, सीधी सीधी बात समझो, तो थीटा 90 डिग्री होगी कि कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाती है, वन हो जाती है। आपको पता है कि सर कॉस 90 जो होगा वो हमारे पास यहाँ पर वन हो जाता है, कॉस 90 सिंपल वन हो जाएगा। और एक बात और समझो यहां से, अगर वो हमारे पास लंब होंगे, जैसे ए क्रॉस बी हम लिख रहे हैं, ठीक, यहीं से हम लिख लेते हैं, इसी इसी फार्मूले में वैल्यू रख लेते हैं। Mod of A cross B अगर लिखें <coughs> तो ये हो जाएगा A vector cross B vector और ये हो जाएगा साइन 90, क्योंकि एन कैप तो जीरो हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, A vector cross B vector equal to mod of A vector और मॉड ऑफ बी वेक्टर के, क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू, ए साइन 90 की वैल्यू वन हो जाती है। तो सिंपल ये हमारे पास ए क्रॉस बी जो है वो ए वेक्टर और बी वेक्टर हमारे पास यहाँ से निकल आता है। या एक चीज और यहाँ समझ सकते हैं, अगर एन कैप लगाना है तो एक बात समझो, जैसे अभी तो हमने मॉड ले लिया है, मॉड अगर हम नहीं लेते तो दूसरा वेक्टर मिलता। चलो कोई नहीं, अभी समझते हैं। देखो ऐसा काम करो, यहां से हम क्या करते हैं, आपको एक बात पता है कि ये आई जे के जो होते हैं तीनों परस्पर लंबवत होते हैं, आई जे और के तीनों परस्पर लंबवत होते हैं। अगर हम आई क्रॉस जे का फार्मूला लगाते हैं, सिंपल समझो आई क्रॉस जे हम रखते हैं यहां से, जैसे ए क्रॉस बी था ऐसे हम आई क्रॉस जे रख रहे हैं, तो ये क्या होगा, mod of I cap mod of J cap sine 90 हो जाएगा, क्योंकि आई और जे लंबवत होते हैं तो 90 हो जाएगा, और साथ में होता है एन कैप। अब एन कैप की अगर हम यहां पर बात करें तो यहां से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा I J cap, mod of I vector one हो जाएगा, क्योंकि आई कैप और जे कैप क्या होते हैं, एकांक सदिश होते हैं, एक्स अक्ष की दिशा में एकांक सदिश, वाई अक्ष की, जेड अक्ष की एक दिशा में एकांक सदिश। तो आई जे की वैल्यू वन, साइन 90 की वैल्यू भी वन, एन कैप क्या आएगा पता है आपको, पता है कि एन कैप क्या होता है, ए वेक्टर और बी वेक्टर के लंबवत मात्रक सदिश होता है। तो आई और जे के लंबवत मात्र, आई और जे के लंबवत सदिश कौन सा है, के। आई और जे के दोनों के लंबवत क्या है, के। तो सिंपल ये हमारे यहां पर क्या आ जाएगा, सिंपल के। तो इसी कॉन्सेप्ट से निकल के आता है कि आई क्रॉस जे का जो हमारे पास गुणा होता है वो के लेता है, ऐसे ही जे क्रॉस के का जो गुणा होगा वो हमें आई देगा। जैसे फॉर एग्जांपल हम कैसे करते हैं कि आई जे से के, के और आई से जे, और जे और के से आई, यहां से क्या मिल जाएगा, जे और के से आई मिल गया, आई और जे से के मिल गया, और के और आई से हमें क्या मिलता है, के क्रॉस आई से हमें मिलता है जे। तो ये आपस में संबंध होता है, ये जे कैप आ जाता है। ये कैसे आता है उसके पीछे का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप यहां से ए क्रॉस बी निकालते हो, सिंपल समझो ए क्रॉस ए, जैसे आई क्रॉस जे निकालोगे तो आई कैप जे कैप का mod sine 90 N cap, N cap क्या होता है, ए और बी के दोनों के लंबवत, तो आई और जे के लंबवत होता है के, तो सिंपल यहां से आ जाता है के कैप, तो वन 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 यहां से के कैप, आई और जे का हो गया के। ये इसी साइक्लिक फॉर्म में चलता है ना, आपको याद होगा, आपने बना रखा होगा कि सर हमने यहाँ पे मान लो आई लिख लिया, फिर हमने यहाँ पे जे लिख लिया, फिर यहाँ पर के लिख लिया, कि आई जे का के आ जाएगा, के आई का जे आ जाएगा, जे के का आई हो जाएगा। अगर विपरीत चलोगे कि जे और जे, के और जे का कर रहे हो तो माइनस का आई हो जाएगा, बस चिन्ह बदल जाएगा अगर तुम विपरीत करते हो। ये हमें पता है कि A cross B, B cross A के बराबर होगा, लेकिन माइनस चिन्ह के साथ, तो आप चिन्ह विपरीत कर दोगे बस।
तो ये बातें हमें याद रखनी है, जो मोटी मोटी बातें हैं कि इनमें क्या अंतर है। जैसे अदिश में ऐसा नहीं था, अदिश में I cross J, I dot J जब था वो तो जीरो हो रहा था, और आई और आई का डॉट जो था वो वन हो रहा था। यहाँ पर सेम के साथ जीरो होता है, समांतर पे जीरो, क्योंकि साइन एंगल चल रहा है। यहाँ पर साइन में 90 पे वैल्यू हमारे पास बदलती है, वन होती है, तो सिंपल उसमें वैल्यू यहाँ पर बदल जाएगी, और वो एन कैप की वजह से बदलती है कि एन कैप जो होता है वो हमारे पास इन दोनों के लंबवत होता है। अगर जे आई कर रहे होंगे तो जे, के और आई कर रहे होंगे तो जे लंबवत होगा, तो के और आई के साथ हमारे पास क्या हो जाएगा, जे आ जाएगा। ये छोटी छोटी सी बातें जो हमें याद रखनी है, याद रहेंगी ये बातें। मैंने एक ही पेज पे सारे फार्मूले लिख दिए, इन्हीं से मैक्सिमम अपना काम हो ही जाएगा, लगता नहीं है कुछ बचा। दो फार्मूले छोटे छोटे से और बचे हैं जो डायरेक्ट उन पे क्वेश्चन बनते हैं, वो और देख लेते हैं, बस फिर हमारे पास काम हो जाएगा। हम लोग पास क्या होगा, देखो होगा ये कि अगर हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, पांचवी बात एक और सीख लेते हैं, त्रिभुज के क्षेत्रफल के डायरेक्ट फार्मूले दो दिए गए हैं, त्रिभुज के क्षेत्रफल और समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल, अगर तुम्हें क्या है कि किसी त्रिभुज में दो संलग्न भुजाओं के बारे में पता है, दो संलग्न भुजाओं का मतलब यह है कि तुम्हें इस भुजा के बारे में मान लो पता है कि ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, ठीक, ये हमने मान लिया कि ए बी सी है, तो आप त्रिभुज के ए बी सी का क्षेत्रफल डायरेक्टली निकाल सकते हो। कैसे? ये होता है one upon two cross product of जो ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट। एक प्रकार से ये ए बी वेक्टर इसको बोल सकते हो और इसको ए सी वेक्टर बोल सकते हो। अगर ये ए वेक्टर बी वेक्टर तुम्हें पता है तो तुम डायरेक्ट लिख सकते हो A vector cross B vector. सीधा फार्मूला होता है, आप कुछ ना करोगे, आप जो भी दो संलग्न भुजाएं पता है इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकालोगे, उनका मॉड लोगे और एक बटे दो कर दोगे, आंसर आ जाएगा। ये त्रिभुज के क्षेत्रफल का डायरेक्टली फार्मूला यूज होता है जब हमें अगर दो भुजाएं पता है। क्वेश्चन ऐसे ही आता है, सिर्फ डायरेक्ट क्वेश्चन ही आता है, इस पर और कोई क्वेश्चन नहीं बनता है कि दो भुजाएं आपको दे देगा, संलग्न भुजाएं देगा और फिर आपसे पूछ देगा इनका क्षेत्रफल बताओ, ठीक, और उनको वेक्टर से डिनोट कर देगा। एक और हो सकता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ऐसे निकाल सकते हैं, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है? ये तो और सिंपल फार्मूला होता है। अगर मान लो कोई दो वेक्टर समांतर चतुर्भुज की दो भुजाओं को निरूपित करें, मैंने समांतर चतुर्भुज फॉर एग्जांपल ये ले लिया है कि ये मान लो हमारे पास वेक्टर ए है, ये वेक्टर हमारे पास बी है, ठीक, ये हमारे पास ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। वेक्टर ए और बी तुम्हें पता है, तो समांतर चतुर्भुज का तुम क्षेत्रफल लिख सकते हो समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर डायरेक्ट फार्मूला होता है mod of A cross B. बस सिंपल, एक बटे दो भी नहीं रहेगा इसमें। ये दो छोटे छोटे फार्मूले हैं जो मैं याद रखने, इन पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि कभी दो भुजाएं तुम्हें दे देगा, कह देगा समांतर चतुर्भुज का इस क्षेत्रफल निकालो, वेक्टर के रूप में दो भुजाएं दे देगा और आपसे डायरेक्ट फार्मूला लगा के सीधा क्षेत्रफल पूछ लेगा। ठीक है, तो ये त्रिभुज का क्षेत्रफल और समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हम ऐसे निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। ये बातें हो गई हमारे पास सदिश गुणन के बारे में। अब बात करते हैं, अच्छा सदिश गुणन एक बार सीख लें कि कैसे करते हैं, वैसे आता होगा आप लोगों को। मान लो आपके पास क्या है, ए वेक्टर दिया गया है, फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल ले लें छोटा सा कि ए वेक्टर बराबर है टू आई कैप माइनस का थ्री जे प्लस का <laughs> सेवन के। बी वेक्टर तुम्हारे पास है आई कैप माइनस का जीरो जीरो जे कैप, या फिर लिख लेते हैं जीरो जे कैप, मतलब दिया नहीं गया एक प्रकार से जे कैप, ऐसा होना चाहिए था। मान लो हम लिखा है के कैप माइनस का के कैप, ठीक। इन दोनों का तुम्हें क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है, A vector cross B vector निकालना है, सदिश गुणन निकालना है। कैसे निकालते हो? सबसे बेस्ट तरीका है कि हम इसके लिए सारणिक बनाते हैं सर, ऊपर लिख लेते हैं आई जे के, फिर हम क्या करते हैं, फिर हम कुछ नहीं, जहां जो जो पहले लिखा, जैसे ए वेक्टर पहले लिखा, इसके गुणांक पहले दो माइनस तीन और सात, बी बाद में एक और माइनस एक, एक जे वाला नहीं है तो जे वाला क्या आ जाएगा जीरो, जो नहीं है वो जीरो, और के वाला माइनस वन। इसके बाद इसका हम ए क्रॉस बी निकाल देते हैं। वो वैसे ही करते हैं जैसे प्रसार करते थे, आर वन के सापेक्ष प्रसार कर दो सारणिक का, वैसे ही करना है। तो यहां से मैंने आई कैप लिया तो माइनस माइनस तीन एकम तीन तीन हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस जीरो, माइनस लगता है दूसरे के साथ जे कैप के साथ, ये ये इधर से कटा, ये इधर से कटा, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ कर दो, तो दो एकम दो माइनस का दो, सात एकम सात माइनस का सात, प्लस का के कैप, के कैप लिया तो ये कटा, ये कटा, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, तो ये हमारे पास हो गया जीरो और माइनस हो गया तीन एकम तीन, तो प्लस का तीन हो जाएगा। ये हमारे पास आ गया A vector cross B vector equal to three I cap minus का नाइन और प्लस हो जाएगा नाइन जे कैप और प्लस का थ्री के कैप। ये हमारे पास ए क्रॉस बी आ जाएगा। ठीक, बहुत ज़्यादा इसे तीन कॉमन निकाल के बाहर लिख सकते हो, बाकी और कोई दिक्कत नहीं। तो ए क्रॉस बी हमें इस तरीके से निकालना होता है, आपको पता होगा, सिंपल सारणी का प्रसार करके निकाल देते हैं। अब इस पर क्वेश्चंस लगाते हैं, मेन बात क्वेश्चंस की है, जो अच्छे क्वेश्चन बनते हैं ये तो आप लोग कर ही लेते हो, पता है। मॉड और ये सब निकालना है, इनका मॉड निकाल देते हो, मॉड निकालने को कह देगा। इस पर एक क्वेश्चन मैंने छोटा एक बेसिक क्वेश्चन भी लिया है, कह रहा है दो सदिश है, ये ए और बी दो सदिश है, कह रहा है ए प्लस बी और ए माइनस बी से प्रत्येक के लंबवत मात्रक सदिश निकालो। अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात, जब भी क्वेश्चन में लिखा है कि प्रत्येक के लंबवत, लंबवत की जब भी बात करेगा कि लंबवत उसको सदिश चाहिए, तो लंबवत सदिश हमें कौन देता है? अभी बात की हम लोगों ने, लंबवत सदिश हमें देता कौन है? ये ए क्रॉस बी ही देता है। सदिश गुणन जो होता है, दो सदिशों का जो सदिश गुणन होता है वो हमें लंबवत सदिश ही देता है और कुछ नहीं।
ए क्रॉस बी अभी हमने बताया ए क्रॉस बी की दिशा वही होती है जो एन कैप की दिशा होती है, और एन कैप की दिशा क्या होती है, ए और बी के लंबवत मात्रक सदिश होता है। तो ए और बी के लंबवत अगर हमें कोई सदिश चाहिए, दो vectors के लंबवत कोई सदिश चाहिए, कोई दो वेक्टर है तुम्हारे पास, ये एक ये वेक्टर एक ये, और इन दोनों के तुम्हें लंबवत एक सदिश चाहिए, ऐसा कुछ सदिश चाहिए जो लंबवत हो, इसके भी लंबवत हो इसके लंबवत हो, तो आपको क्रॉस प्रोडक्ट करना है बिना सोचे समझे। क्रॉस प्रोडक्ट से जो नया एक सदिश आएगा वो इन दोनों सदिशों के लंबवत होगा, सीधी सी बात ये, वही यहां पर निकालने को कह रहा है। बस उससे पहले हमें ए प्लस बी और ए माइनस बी निकालना पड़ेगा। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं, ए प्लस बी मैं डायरेक्टली निकाल के लिख रहा हूं, ये हो जाएगा two i cap three j cap और प्लस का फोर के कैप। ऐसे ही क्या करते हैं, ए माइनस बी निकाल लेते हैं। ए माइनस बी क्या हो जाएगा, एक से एक ये जीरो आई कैप, जे से माइनस जे कैप, के से माइनस, तो यहां से के माइनस थ्री के करेंगे तो माइनस का टू के कैप। ठीक, अब इन दोनों के लंबवत चाहिए था हमें, ए और बी के लंबवत नहीं, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो A plus B A minus B हमने पहले निकाला। अब इनके लंबवत चाहिए तो मानते हैं इनके लंबवत सदिश माना सी वेक्टर जो है वो इन दोनों के लंबवत सदिश है, किसके, ए वेक्टर, या फिर पहले सीधे क्रॉस ही कर देते, वही हमारे पास मान लेते, ऐसा करते हैं यहां से लिख लेते हैं, माना सी वेक्टर, सी वेक्टर क्या है, इन दोनों के लंबवत हमारे पास मात्रक सदिश है, वही हमने माना है, वो ए प्लस बी और क्रॉस ए माइनस बी से जो हमारे पास सदिश आएगा उसको हमने सी सदिश मान लिया, और वो क्या होगा, इन दोनों के लंबवत ही होगा। सीधी सी बात थी। हमने क्या लिख लिया, हमने ए प्लस बी का क्रॉस जो ए माइनस बी के साथ कर रहे हैं, इतना बड़ा ना लिखने से बढ़िया कि हमने एक सी वेक्टर इसको मान लिया, वो जो सी से वेक्टर आएगा वो इन दोनों के क्या होगा, लंबवत होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं आई जे के, निकाल लेते हैं, डॉट क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है, निकाल लो। कहाँ पे एक प्लस बी ये दो तीन चार, A minus B zero minus one minus दो, सॉल्व कर लो तो सी वेक्टर कितना आ जाएगा, ठीक, सी वेक्टर बराबर हो जाएगा, आई कैप लिया तो कितना हो जाएगा, तीन माइनस तीन दूना छः माइनस चार एकम चार प्लस चार हो जाएगा, माइनस का जे, ये गया ये गया, दो दूना चार माइनस चार, चार से जीरो प्लस का के कैप, ये गया ये गया, इधर माइनस का दो माइनस जीरो। तो सी वेक्टर जो आया वो इन दोनों के क्या होगा, लंबवत होगा, और क्या आंसर आया, माइनस का दस माइनस दस का छः चार माइनस का दो आई कैप और ये हो गया प्लस का फोर जे कैप और ये हो गया माइनस का दो के कैप। ये सी वेक्टर आया। और सी वेक्टर कौन सा वेक्टर है? सी वेक्टर वो वेक्टर है जो ए प्लस बी और ए माइनस बी प्रत्येक के लंबवत सदिश है। ठीक, ये हमारे पास क्या आ गया, दोनों के लंबवत एक हमारे पास सदिश प्राप्त हो गया। अब कह रहा है इसके मात्रक लंबवत हमें मात्रक सदिश निकालना है, तो जो ये सदिश आया ये लंबवत सदिश आ गया। अब मात्रक सदिश इसका निकाल लेंगे। मात्रक सदिश का फार्मूला तुम्हारे पास है। मात्रक सदिश अगर हमें सी कैप चाहिए तो ये क्या होगा, C vector upon mod of C vector. ठीक, तो सी कैप इक्वल टू हमारे पास क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा सी वेक्टर हमारे पास दिया गया है, एक सेकेंड रुकना, ठीक है निकाल लेते हैं। सी वेक्टर सही तो है, हाँ सी वेक्टर हमारे पास है माइनस का टू आई कैप प्लस का फोर जे कैप माइनस का टू के कैप, और मॉड ऑफ इसका मॉड ले लो तो दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, ये चार, तो सी कैप, सी कैप हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा <laughs> माइनस का टू आई कैप प्लस का फोर जे कैप माइनस का टू के कैप, नीचे हो गया सोलह चार बीस, चार चौबीस, ऊपर से कुछ कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लो, दो कॉमन आ जाएगा माइनस का, तो बचेगा आई कैप और माइनस का टू जे कैप और प्लस का के कैप। चौबीस को कुछ लिख सकते हैं, दो दूना चार छंग चौबीस है, टू रूट सिक्स, दो दूना चार छंग चौबीस, तो दो से दो को काट दो, तो सी कैप इक्वल टू आ गया माइनस का आई कैप माइनस का टू जे कैप प्लस का के कैप बटे रूट सिक्स। ये हमारे पास वो सदिश आ गया जो ए प्लस बी और ए माइनस बी के लंबवत भी है और एक मात्रक सदिश भी है। यहां तक बात सबको समझ में आ गई? कोई समस्या हो तो बताओ, देख लो एक बार क्वेश्चन को फिर बताओ, कोई समस्या लग रही हो किसी को, किसी प्रकार की कोई समस्या लग रही हो तो बताओ। यहां तक सबको क्लियर है? चले आगे, दस सेकंड वेट ले लेते हैं फिर स्टार्ट करते हैं अगला। अब बस थोड़ा ही सा बचा है, बस थोड़ा सा बचा है, फिर उसके बाद वन शॉट अपना एंड होने वाला है। बस थोड़ा सा, थोड़ी देर और रुकना है। लास्ट के दो चार क्वेश्चन और करने हैं, विविध के कुछ क्वेश्चन बाकी हैं और कुछ हमारे पास सिंपल से प्रश्नावली के क्वेश्चन है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ये तो हमारे पास हो गया, ये तो सिंपल था क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, शीर्ष दिया गया, भाई सेम कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन है। त्रिभुज के शीर्ष हमें दिए गए हैं, देखो त्रिभुज के शीर्ष मतलब ए बी सी हमारे पास है। ए मान लो one comma one comma one है, बी हमारे पास one comma two comma C है, सी हमारे पास है टू कॉमा थ्री कॉमा एक। अभी हमने बताया क्या करो, ये इनके क्या स्थिति सदिश दिए गए, शीर्ष के पॉइंट दिए गए, मतलब बी का स्थिति सदिश, ए का, सी का स्थिति सदिश। कोई भी दो भुजाएं निकाल लो, मान लो ये तुम ए बी वेक्टर निकाल लो या आप ये बी सी वेक्टर, ए बी कहाँ, ये बी सी कौन सा हो गया, बी ए हो गया ना, ये बी से ए की तरफ बी ए वेक्टर निकाल लो और बी से सी की दिशा में बी सी वेक्टर निकाल लो। दो वेक्टर अगर निकाल लेंगे, दोनों सदिश अगर हमारे पास आ गए, बी ए आ गया और बी सी आ गया, फिर हमारे पास फार्मूला है क्या, त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला है one upon two mod of B A vector cross B C vector. ठीक, तो ये बी ए और बी सी का अगर हम क्रॉस ले लेंगे और वन अपॉन टू कर देंगे मॉड लेने के बाद, तो ये हमारे पास क्षेत्रफल दे देगा। तो बी ए वेक्टर पहले निकालना पड़ेगा, निकाल लेते हैं। B A vector, B A vector क्या होगा, B minus A, A, A minus B, क्योंकि ए बाद में है तो ए माइनस बी, तो ये हमारे पास आ जाएगा जीरो आई कैप, वन से वन गया zero I cap, one minus two minus का J cap, one minus three minus का टू के कैप। ठीक, ऐसे ही बी सी वेक्टर निकाल लो, बी सी मतलब कि सी माइनस बी, तो दो माइनस एक आई कैप, तीन माइनस दो जे कैप और एक माइनस तीन माइनस का टू के कैप, ये आ गया। इन दोनों का क्रॉस ले लो, दोनों का क्रॉस ले लेते हैं, B A cross B C, ये हो गया आई जे के, वैल्यू रख लो आई जे के, आई की वैल्यू ये जीरो है, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, जे वन है, वन है, माइनस टू है, तो यहां से आ जाएगा B A vector cross B C vector बराबर, पहले आई ले लिया, ये हो गया माइनस माइनस प्लस तो दो, माइनस माइनस प्लस प्लस का दो, फिर आगे आ जाओ माइनस का जे, जे ले लेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस का टू, फिर प्लस का के ले लो, ये गया ये गया, ये तो जीरो हो गया, माइनस का माइनस प्लस प्लस का वन, तो यहां से हमारे पास आ गया दो दो चार फोर आई कैप माइनस का टू जे कैप और प्लस का के कैप, ये हमारे पास आ गया दोनों का cross, B A cross B C. Mod और लेना पड़ेगा तो मॉड और ले लेते हैं इनका, B A vector cross B C vector का हम मॉड ले लेते हैं, मॉड ले लो तो चार चौको सोलह प्लस चार और एक, सोलह चार बीस एक इक्कीस, मतलब कि रूट इक्कीस आ जाएगा इसका मॉड। वैल्यू रख दो यहाँ पर one upon two into root इक्कीस, तो इक्कीस रूट इक्कीस बटे दो वर्ग इकाई हमारे पास क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इसका क्षेत्रफल का। रूट इक्कीस बटे दो इसका क्या आ जाएगा, वर्ग इकाई हमारे पास क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। देख लो, बस फार्मूला लगाना है, सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल यहाँ पर आप फार्मूला लगाओगे, अगली लाइन में आपका आंसर आ जाएगा। बस जो हमारे पास शीर्ष दिए जाएंगे, आप क्या करोगे, पहले हमें शीर्ष पता होंगे, जब आपको शीर्ष पता होंगे तो आप आराम से शीर्ष के साथ उस वेक्टर को निकाल लोगे। जब वेक्टर आपके पास निकल आएगा फिर आप उसमें क्या करेंगे, मॉड ले लेंगे उसका और वन अपॉइंट टू कर देंगे। ठीक है, चलें आगे, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये 24 नंबर क्वेश्चन था। ऐसे ही समांतर चतुर्भुज का क्वेश्चन हो सकता है कि दो आपको सदिश, दो कोई दे दे, मान लो भुजाएं चारों दे दे, लेकिन हमें दो सिंपल वो vectors निकालने होंगे, दो भुजाएं निकालनी होंगी और उनका क्रॉस करके मॉड लेना होगा, वो वर्ग समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है लैम्डा और म्यू का ज्ञात कीजिए यदि ये इसके बराबर है। क्रॉस प्रोडक्ट करना है सिंपल, थोड़ा सा क्रॉस थोड़ा पेचीदा हो सकता है। लैम्डा म्यू का मान निकालना है और इक्वल टू जीरो सदिश हमें दिया गया है, निकालते हैं, जो कह रहा है वो करो इस क्वेश्चन में, बस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, थर्टी नंबर एग्जाम्पल अभी करेंगे। ये क्वेश्चन प्यारा क्वेश्चन है, एकदम आराम से हो जाएगा। देखो दो वेक्टर में दिए गए, इनका क्रॉस में लेना है, डायरेक्ट मैं क्रॉस लिख रहा हूं, यहां से हो गया आई जे और के, ठीक। आई के साथ है टू सिक्स सत्ताईस है यहां पर, ठीक। हाँ, और दूसरे वाले में क्या है, वन लैम्डा और म्यू, ठीक। ये बराबर है किसके, जीरो वेक्टर के। जीरो वेक्टर समझते हैं ना, zero I cap, zero J cap और zero K cap. Zero vector का मतलब यही होता है कि आई जे के तीनों के साथ क्या है, जीरो लगा हुआ है। इसका क्रॉस निकालो, क्रॉस करो, वही काम करना है, थोड़ा कैलकुलेशन होगी, बाकी क्वेश्चन आसान होगा, देखना। आई कैप जब लिया, ये गया, ये गया, ये आ गया सिक्स म्यू माइनस का सत्ताईस लैम्डा, माइनस जे कैप ले लो, ये ये गया टू म्यू और टू म्यू हो गया, टू म्यू सत्ताईस माइनस सत्ताईस प्लस का के कैप ले लो। के कैप जब ले रहे हैं तो ये हमारे पास ये गया, ये गया, ये आ गया टू लैम्डा माइनस का छः, बराबर है ये zero I cap, zero J cap और जीरो के कैप के। एक काम करो, अभी तुम्हें दिख रहा है बराबर कर दो, सिंपल कुछ है ही नहीं यार क्वेश्चन में। ये बराबर इक्वल लिखा है ना, तो मतलब ये समान सदिश है, इसको इसके बराबर हो सकता है, ये जे के साथ बराबर हो सकता है, ये के के साथ बराबर हो जाएगा, तीनों ये बराबर है, तीनों बराबर करके लैम्डा और क्यू के मान निकाल लो। तो इसको बराबर करने से कोई फायदा नहीं, इसको करोगे तो लैम्डा म्यू में एक कंडीशन बन जाएगी, ये छोड़ो, ये वाला कर लो, म्यू वाला इसके साथ करोगे तो तुरंत म्यू का मान निकल आएगा, ये इसके साथ करोगे तुरंत लैम्डा का मान निकल आएगा। देखो कैसे, ये जे वाला करते हैं पहले, जे वाले में क्या है, ये हमारे पास है माइनस का, ये माइनस चिन्ह के साथ लेना क्योंकि यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस टू म्यू माइनस सत्ताईस बराबर है जीरो के, तो माइनस का टू म्यू, टू म्यू प्लस का सत्ताईस बराबर है जीरो के, तो हमारे पास हो जाएगा टू म्यू बराबर माइनस सत्ताईस, ये प्लस हो जाएगा, म्यू बराबर आ जाएगा सत्ताईस बटे दो। लैम्डा का मान कैसे निकलेगा, इसके बराबर कर दो, तो टू लैम्डा माइनस छः बराबर है जीरो के, तो टू लैम्डा बराबर है छः के, लैम्डा बराबर है तीन के। वैल्यू आ गई, ये सत्ताईस बटे दो आ जाएगा और वो हमारे पास तीन आ जाएगा। बस यही आंसर है, और तो कुछ है नहीं, बस फर्जी था यार क्वेश्चन, तो हमें लगा टफ होगा, आसान था क्वेश्चन, बस सिंपल हमें क्रॉस प्रोडक्ट करना था, बाकी तो कुछ था नहीं। बस ये याद रखना, इसको ना करे क्या फायदा है, इन्हीं दो से हो जाएगा, इससे एक इक्वेशन और बन जाती है। ठीक है, बस इतना ही है, इतना ही है और कुछ नहीं है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। लैम्डा म्यू का मान निकालना था, निकल आया। बस ऐसा क्वेश्चन आएगा तो दो या ढाई मार्क्स तीन मार्क्स में बन देगा, उससे ज्यादा नहीं। ये क्वेश्चन प्यारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वेश्चन वो भी अच्छा था, ऐसा नहीं है। समझते हैं इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है यदि परस्पर लंबवत मात्रक सदिश, ये अच्छा परस्पर लंबवत मात्रक सदिश है, आई जे के हमें वैसे भी पता है, अगर आई जे के भी लिख देता तो भी हमें पता है कि ये मात्रक सदिश होते हैं और लंबवत होते हैं परस्पर। आई जे एक्स की डायरेक्शन में होता है, जे वाई की डायरेक्शन में होता है, के हमारे पास जेड की डायरेक्शन में हम दिखाते हैं कि दक्षिणावर्ती पद्धति के सापेक्ष, थोड़ा कठिन लैंग्वेज लिखी, बाकी उस लाइन का कोई खास मतलब नहीं। दक्षिणावर्ती पद्धति समझ रहे हैं ना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, कि आई का जे के साथ हो रहा है, जे का के के साथ हो रहा है, आई का के के साथ, वही बोल रहा है, इसका और कोई खास मतलब नहीं, उसका काम भी नहीं आएगा। अभी बात समझो, अल्फा बराबर हमें जो जो दिया है वो लिखो। अल्फा बराबर दिया है थ्री आई माइनस का जे, बीटा बराबर हमें दिया है अल्फा वेक्टर है एक और बीटा वेक्टर है टू आई प्लस का जे माइनस का थ्री के। कह रहा है तो बीटा को बीटा इक्वल टू, इस बीटा को कह रहा है beta equal to beta one plus beta two में रूप में विभक्त कीजिए। यदि बीटा वन अल्फा वन के समांतर है, बीटा वन जो है वो अल्फा के समांतर है, समांतर है मतलब समांतर ही लगा दो सीधा। कह रहा है ऐसा है कि जो हमारे पास ये बीटा वन है, बीटा वन जो है वो समांतर है अल्फा के, ठीक, ये बीटा वन जो वेक्टर है वो अल्फा के समांतर है, तथा आगे इसने लिखा बीटा टू जो है वेक्टर वो अल्फा के लंबवत है, ये लंबवत है अल्फा के। ये दो चीजें हमें क्वेश्चन में दी हैं। करना क्या है क्वेश्चन में, आपको अल्फा पता है, आपको बीटा पता है, ये पता है कि बीटा वन अल्फा के समांतर है और बीटा टू अल्फा के लंबवत है, यही दिए। हाँ, कह रहा है कि इस बीटा को, ये बीटा जो दिया गया है इसको तुम ब्रेक करो, तोड़ो, अभिव्यक्त करो, यही तो लिखा है, अभिव्यक्त करो beta one plus beta two में। मतलब मैं बीटा वन निकालना और बीटा टू निकालना और इस इक्वेशन की फॉर्म में लिखकर लिख देना है कि बीटा बराबर beta one plus beta two. Beta one beta two हमें नहीं दिया गया, वही हमें ज्ञात करने हैं। उसके लिए कंडीशन ये दी गई है बीटा वन और बीटा टू के लिए, वो कंडीशन का उपयोग करना है। करते हैं, सीधी सी बात है। अब ये हमारे पास उसका क्वेश्चन है, विविध का क्वेश्चन है, मतलब इसमें अदिश सदिश, ये ना सोचना कि सदिश से ही सॉल्व होगा, सारी चीज कुछ भी कॉन्सेप्ट लग सकता है, विविध में दिया गया है। कह रहा है बीटा वन हमारे पास समांतर है अल्फा के। अगर कोई चीज किसी के समांतर होती है, मतलब संरेख होती है, तो एक ही कॉन्सेप्ट हम जानते हैं कि बीटा वन वेक्टर जो होगा वो बराबर होगा लैम्डा टाइम्स अल्फा वेक्टर के। ठीक, समांतर संरेख की एक ही कंडीशन हम लिखते हैं। ठीक, तथा जो बीटा टू अगर लंबवत है, लंबवत के लिए हम एक ही कंडीशन जानते हैं कि इनका डॉट प्रोडक्ट जो होगा वो जीरो होगा। ये बीटा टू का जो डॉट प्रोडक्ट होगा अल्फा के साथ वो हमारे पास जीरो होगा, वेक्टर है ये, ये हमारे पास जीरो होगा। दो चीजें हमारे पास कंडीशन, इससे पता चलता है समांतर और लंबवत होने से। यही दोनों कंडीशन हमें लगानी पड़ेंगी। पहली कंडीशन लगाते हैं ये वाली, बीटा वन हमारे पास, इससे बीटा वन निकल आएगा, तो बीटा वन निकालो, कैसे निकलेगा, लैम्डा रख दो, अल्फा में दिया गया है, बीटा वन बराबर लैम्डा रख दिया, अल्फा में दिया गया है, अल्फा में क्या दिया गया है, अल्फा दिया गया है three I cap minus J cap, तो बीटा वन बराबर हो गया three lambda I cap minus का लैम्डा जे कैप, ये हमारे पास आ गया बीटा वन। इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, समीकरण एक ऐसे डाल दो और छोड़ दो। यहां से हमने बीटा वन निकाल लिया अल्फा की मदद लेके। अब बीटा टू निकालना है, लेकिन बीटा टू हमें कहीं नहीं दिया गया। हम बीटा टू पहले निकालना पड़ेगा तब तो हम अल्फा के साथ डॉट प्रोडक्ट कर पाएंगे। अल्फा तो हमें दिया गया है लेकिन बीटा टू नहीं दिया गया। यहां पर हमें सिर्फ अल्फा की जरूरत थी, यहां पर लेकिन बीटा टू की भी जरूरत है, तभी डॉट प्रोडक्ट इसके साथ कर सकते हैं। बीटा टू नहीं हमें पता, तो बीटा टू कैसे निकलेगा, उसके लिए जो ये हमें अभिव्यक्त करना है इसका यूज करना है। बीटा बराबर beta one plus beta two. Beta भी हमें पता है, अल्फा हमें पता है, क्योंकि हम इसकी बीटा वन की जगह हम रख सकते हैं, बीटा की जगह बीटा वन वैल्यू रख देंगे, बीटा वन की जगह बीटा वन, बीटा टू निकाल लेंगे। हमें कंडीशन दी गई है कि बीटा जो है वो बराबर है beta one plus beta two के। बीटा की वैल्यू क्या दी गई रखो, two I cap J cap minus का थ्री के कैप। बीटा वन हमारे पास क्या दिया गया, लैम्डा अल्फा कैप, यहां से हमारे पास दिया गया ये, कहां हमने निकाला बीटा वन, ये three lambda I cap, three lambda I cap minus का लैम्डा जे कैप प्लस का बीटा टू, यहां से बीटा टू निकाल लेंगे। सारी इस साइड ले आओ, टू आई है इसके साथ आई वाला इधर ले आओ, तो आई मान लो हमने कॉमन ले लिया तो बचेगा टू माइनस थ्री लैम्डा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, जे कैप मैंने इससे कॉमन ले लिया तो बच्चे का वन माइनस लैम्डा आ जाएगा, प्लस का लैम्डा, माइनस लैम्डा इधर आएगा, प्लस का हो जाएगा। और ये हमारे पास इधर के कैप तो सिंपल यही है, तो, तो माइनस का थ्री के कैप बराबर आ गया बीटा टू के, तो बीटा टू हमने निकाल लिया। बात समझे हमने क्या किया, देखो बात समझ लो एक बार फिर से हम बता देते हैं कि बीटा वन हमारे पास लैम्डा अल्फा के बराबर था, हमने इसमें लैम्डा से गुणा करके अल्फा की वैल्यू दी गई थी, बीटा वन निकाल लिया। बीटा टू हमें नहीं पता था, इसलिए ये कंडीशन यूज की कि बीटा बराबर है beta one plus beta two. Beta one हमने ये निकाल रखा है, बीटा हमने दिया गया है, तो बीटा वन और बीटा की वैल्यू हमने इस इक्वेशन में रख दी और बीटा टू की वैल्यू यहां से हमने निकाल ली। लैम्डा के साथ आइए कोई दिक्कत नहीं, अभी लैम्डा हट जाएगा क्योंकि अब हमें कंडीशन यूज करनी है ये वाली कि बीटा टू जो है वो अल्फा के साथ जीरो देता है, डॉट प्रोडक्ट उसका जीरो है, तो वही करते हैं। अब हम यहां से क्या करते हैं, यहां से हम लगाते हैं condition beta two dot alpha equal to zero. Beta two की हम वैल्यू रख देते हैं, बीटा टू हमारे पास क्या है ये, या ऐसे ही काम चल जाएगा, ऐसे ही लिखते हैं। देखो बीटा टू अल्फा के साथ, तो अल्फा हमारे पास क्या है, लिख दें क्या एक लाइन, मैं लिख देता हूं यार ना कंफ्यूजन होगा। देखो इसको नीचे ले लेते हैं, अल्फा में दिया गया, अल्फा भी यहीं लिख लेते हैं एक बार। अल्फा बराबर क्या दिया गया है, थ्री आई कैप माइनस का जे कैप, दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं इसका, ये बीटा टू है, दिख रहा है ना बीटा टू है भाई, इसको इस साइड लिख देते हैं। मैंने डायरेक्ट एक स्टेप लिखी, अब तो इतना कर ही लेंगे यार हम लोग। बीटा टू बराबर बीटा टू और अल्फा का हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं। देखो आई का आई के साथ तो तीन गुणे हो जाएगा दो माइनस थ्री लैम्डा, जे का जे के साथ तो जे हमारे पास यहाँ पे है माइनस वन, तो माइनस वन का हो जाएगा यहाँ से इसके साथ, जे का जे के साथ, भाई जे का है माइनस वन का, इसके वन प्लस लैम्डा के साथ, के का के के साथ यहाँ पे जीरो है तो जीरो का उससे होगा तो वो जीरो हो जाएगा, इक्वल टू हमारे पास क्या है जीरो। यहाँ से हो जाएगा तीन दूना छः माइनस का नौ लैम्डा माइनस का वन माइनस का लैम्डा इक्वल टू जीरो। ये हमारे पास हो जाएगा नौ और एक दस और ये हो जाएगा पाँच माइनस का दस लैम्डा इक्वल टू जीरो, तो पाँच बराबर हो जाएगा दस लैम्डा, लैम्डा बराबर आ जाएगा दो। बस लैम्डा की वैल्यू इंपॉर्टेंट थी, लैम्डा की वैल्यू आ गई, आगे आंसर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप बीटा जहां पे टू निकाला है इसमें लैम्डा की वैल्यू रख दो तो बीटा टू पूरा निकल आएगा। बीटा वन जहां दिया ही गया है हमें, बीटा वन कहाँ है, बीटा वन यहाँ, यहाँ पे बीटा वन में लैम्डा की वैल्यू रख दो तो हमारे पास बीटा वन आ जाएगा। लैम्डा की वैल्यू इंपॉर्टेंट थी, लैम्डा आ गया तो यहाँ पे लैम्डा रख दो और यहाँ पर लैम्डा रख दो, बीटा वन और बीटा टू आ जाएगा। दोनों को इस रूप में हम आराम से लिख लेंगे। मैं दिखा देता हूं कैसे लिखना है। अब बीटा वन क्या होगा, पहले मैं बीटा वन लिख देता हूं। आप लैम्डा की जगह क्या रखोगे टू, तो ये हो जाएगा तीन गुणे दो आई कैप, तो छह लिखते हैं सीधा, तीन दूना छह आई कैप और माइनस का थ्री जे कैप।
ठीक, ऐसे बीटा टू क्या हो जाएगा, यहां पर तीन नहीं दो है ना, दो जे कैप, हाँ ठीक है। अब दो यहां पर रख दो, तो यहां पर दो रखोगे तो तीन दूना छह हो जाएगा, तीन दूना छह, दो कम हो जाएगा तो माइनस का चार, तो माइनस फोर आई कैप। यहां पर अगर हम दो रखेंगे, दो रखो तो थ्री जे कैप प्लस का थ्री जे कैप, और यहां पर अगर तुम दो रखोगे तो माइनस का छह, यहाँ पे तो सिंपल है ही नहीं कुछ, तो माइनस का थ्री के कैप है। तो ये हमारे पास आ गया बीटा वन और बीटा टू। ठीक, बस यही इसी को बीटा वन और बीटा टू की वैल्यू चाहिए थी। अब बीटा वन बीटा बराबर beta one plus beta two करोगे, यही हमें मिल जाएगा। आप आराम से देख सकते हो। देखो छह से माइनस चार जाएंगे दो आ जाएगा, माइनस दो से तीन जाएगा जे आ जाएगा, और माइनस का तीन के कैप है। सिंपल वही चीज आ जाएगी। जैसे ही आप इसको क्या करोगे, बीटा इक्वल टू अब लिख सकते हो बीटा वन प्लस का बीटा टू। प्रूफ। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कुछ नया सीखने को मिलता है। मतलब कि क्वेश्चन ऐसा है कि ऐसा कुछ भी नहीं, टफ बिल्कुल नहीं है, आपको दिख रहा है, लेकिन जो करना है वो समझना है थोड़ा कि जो जो चीजें दी गई इनका कैसे उपयोग करना है। मान लो यहां हम इतना लिख लेते हैं, फिर हमने इसका लैम्डा का गुणा भी कर लिया, कोई दिक्कत नहीं। फिर हमें बीटा टू कैसे मिलेगा वो यहां से निकालना था कि बीटा टू हम यहां से निकाल सकते हैं, बीटा हमें पता है, बीटा वन पता है, बीटा टू निकल आएगा। अल्फा हमारे पास है, डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो लैम्डा निकल आएगा, और लैम्डा निकल आएगा तो फिर हम ये बीटा वन बीटा टू निकाल लेंगे। और हमें पता है कि समांतर होते हैं तो लैम्डा टाइम्स होता है, ये बात हमें पता है संरेख वाली कंडीशन से। तो संरेखता की शर्त यहाँ पे बहुत अच्छे से काम आती है। तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एक बार इसे एक दो बार लगाओगे आराम से आ जाएगा। किसी को डाउट हो तो एक बार फिर से इसको देख कर लगाना, सिंपल से अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं आता, चले आगे। अब लास्ट के दो क्वेश्चन और करेंगे, एक ये क्वेश्चन करना है, एक ये करना है, दो क्वेश्चन करके एक्सरसाइज फिनिश करेंगे। दो और क्वेश्चन कर लेंगे तो इस पे और अच्छे से कॉन्फिडेंस हमारा बिल्ड हो जाएगा। सारणिक मतलब ये हमारा पास जितना भी सदिश का पार्ट है वो ओवर हो जाएगा। ठीक है, तो कह रहा है तेरहवां क्वेश्चन है कि सदिश आई जे के का सदिश इन और इन का योगफल की दिशा में मात्रक सदिश के साथ अदिश गुणनफल एक के बराबर है, तो लैम्डा का मान ज्ञात। लैंग्वेज फिर से पढ़ो तभी ये क्वेश्चन समझ में आएगा। क्या कह रहा है देखो, ये कह रहा है कि ये जो सदिश दिया गया है पहला वाला, ये सदिश जो हमारे पास दिया गया है ये, इसका इन दोनों सदिशों के योगफल, किन दो सदिशों, इसका और इसका योगफल की दिशा में, इन दोनों सदिशों के योगफल की दिशा में मात्रक सदिश का गुणनफल एक के बराबर है। इन दोनों सदिशों का योगफल की दिशा में पहले मात्रक सदिश निकालें, वो सदिश का गुणनफल और इस सदिश का गुणनफल अदिश गुणनफल एक के बराबर है, ये हमें यहां से दिखाना है। देखो कैसे, बात समझो। ये कह रहा है कि ये दो सदिशों का योगफल, तो इन्हीं को पहले लिख लेते हैं, पहले हम इसको मान लेते हैं कुछ, माना तभी अच्छे से समझ में आएगा। हमने माना कि माना ए वेक्टर बराबर हमारे पास ये सदिश है, आई कैप, जे कैप और K cap. B vector equal to दूसरा सदिश ये मान लिया two i cap, four J cap minus का five K cap. C vector equal to हमने मान लिया lambda I cap two J cap और थ्री के कैप। कह रहा है इन दोनों का योगफल के अनुदिश जो मात्रक सदिश आएगा उसका अदिश गुणनफल इस सदिश के साथ एक के बराबर है। वही काम करते हैं, निकालते हैं पहले B vector plus C vector निकालो। बी वेक्टर और सी वेक्टर क्या हो जाएगा, टू प्लस लैम्डा भी दे रखा है, हम्म, two plus lambda I cap, चार और दो छह जे कैप माइनस का टू के कैप। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, दोनों का योगफल आ जाएगा, B vector plus C vector का योगफल आ गया। इसको कुछ नाम देते थे कि उसका मात्रक सदिश निकालना है, माना इसको हमने मान लिया कि माना ये हमारे पास कुछ आर वेक्टर के बराबर है, ये हमने मान लिया। अब इसका पहले मात्रक सदिश निकालते हैं, तो आर कैप अगर तुम्हें निकालना है तो ये क्या होगा, R vector upon mod of R vector. तो आर वेक्टर तो सेम यही आ जाएगा, two plus lambda I cap six J cap minus का टू के कैप। मॉड ले लो इसका, मतलब कि मॉड हमारे पास हो जाएगा टू प्लस लैम्डा का स्क्वायर, छह का स्क्वायर छत्तीस, दो का स्क्वायर चार। ये हमारे पास ये आ गया अनुदिश मात्रक सदिश। अब प्रश्नानुसार आओ, कह रहा है इन दोनों सदिशों का योगफल के अनुदिश जो मात्रक सदिश है उसका गुणनफल इस सदिश के साथ एक के बराबर है, अदिश गुणनफल। तो इसका अदिश गुणनफल कर दो, मतलब कि ए वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट आर कैप के साथ वन के बराबर है। रखो वैल्यू, ए वेक्टर कहाँ है, ये आई वेक्टर, जे वेक्टर और के वेक्टर, इसका डॉट प्रोडक्ट इसके साथ two plus lambda I cap, ये डॉट प्रोडक्ट है, और सिक्स जे कैप और माइनस का टू के कैप, बटे में नीचे क्या है, अंडर रूट के अंदर है हमारे पास टू प्लस लैम्डा का होल स्क्वायर, छत्तीस और चार चालीस बराबर है एक के। लैम्डा की वैल्यू निकाल ली, इसको हल करके और कुछ नहीं करना है। आई का आई, ये तो कांस्टेंट पार्ट है, इसके ना चक्कर में पड़ना, ये तो कांस्टेंट पार्ट है। आई का आई के साथ होगा, जे का जे के साथ होगा, ये एक अलग ब्रैकेट में है, सिंपल समझ रहे हो ना, गुणा हो रहा है, ये संपर्क दोनों के नीचे है। आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, के का के के साथ, तो क्या बचेगा ऊपर टू प्लस लैम्डा, जे का जे के साथ होगा तो छह बचेगा, के का के के साथ होगा तो माइनस दो बचेगा, छह जे का जे के साथ और फिर माइनस का दो, नीचे हमारे पास जो है उसको बना रहने दो, टू प्लस लैम्डा का होल स्क्वायर प्लस का चालीस इक्वल टू वन। तेरे गुणा कर दो तो टू प्लस लैम्डा, ये टू कट जाएगा ना, सीधे काटो इसको, खत्म करो, इस टू से इस टू को उड़ा दो तो क्या बचेगा, केवल लैम्डा प्लस छः बराबर हमारे पास हो जाएगा टू प्लस लैम्डा का होल स्क्वायर और प्लस का चालीस। ठीक, वर्ग कर दो दोनों पक्षों का, लैम्डा प्लस छः का होल स्क्वायर बराबर टू प्लस लैम्डा का होल स्क्वायर प्लस का चालीस।
लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, द्विघात बनेगा, सॉल्व ही करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं। कर लोगे सॉल्व? लैम्डा स्क्वायर प्लस का छत्तीस प्लस का छह दूना बारह लैम्डा इक्वल टू चार plus lambda square, lambda square तो कट ही जाएगा, चलो सही, चार प्लस लैम्डा स्क्वायर दो दूना चार, फोर लैम्डा प्लस का चालीस, ठीक। लैम्डा स्क्वायर से लैम्डा स्क्वायर गया, ये बारह लैम्डा इधर आएगा, आठ लैम्डा हो जाएगा, ठीक। ये चालीस चार चौवालीस छत्तीस उधर जाएगा, चौवालीस से छत्तीस चला जाएगा, आठ ही बचेगा। लैम्डा वैल्यू वन आ रही है, लैम्डा बराबर वन आ जाएगा, बस यही ज्ञात करना था। लैम्डा की वैल्यू वन है, सॉल्व कर लो, लैम्डा की वैल्यू वन है। आसान है वैसे क्वेश्चन, ऐसा कुछ नहीं है, बस समझने की बात यह है कि हमारे पास दिया क्या गया, कहना क्या चाह रहा है कि सदिश ये इन दोनों सदिशों के योगफल की दिशा में मात्रक सदिश के साथ अदिश गुणन एक के बराबर है। तो इन दोनों सदिशों के योगफल, किन दो, इन दोनों के, इन दोनों सदिशों के योगफल के अनुदिश मात्रक सदिश इस सदिश के साथ अदिश गुणन एक के बराबर है। वही करना था, लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी। जो जो कह रहा है क्वेश्चन में वो करते जाओ, आंसर आपके सामने होगा, बस आपको पता है कैसे क्या करना है, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू यहां से वन आ गई, यही आपका आंसर है। लास्ट क्वेश्चन बचा है, यहां से श्रद्धांजलि देंगे हम लोग। ये भी प्यारा क्वेश्चन है, सारे प्यारे क्वेश्चन है, ये ना कहना कि इंपॉर्टेंट है कि नहीं है भाई, जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट ही है और कुछ है ही नहीं। कह रहा है A vector B vector C vector एक ऐसा सदिश ज्ञात कीजिए, डी वेक्टर ज्ञात करना। अच्छा ए बी सी है, डी ऐसा ज्ञात करना है जो ए और बी दोनों पे लंब हो और C vector dot D vector बराबर पंद्रह होना चाहिए। ए और बी दोनों के लंब कैसे मिलता है? जब तक हम क्रॉस प्रोडक्ट नहीं निकालेंगे तब तक लंब सदिश नहीं। कोई भी दो सदिशों के लंबवत सदिश चाहिए, हमें क्रॉस प्रोडक्ट निकालना पड़ेगा। तो जो पहले कह रहा है वो करो। क्या कह रहा है? ए और बी के दोनों के लंब है डी वेक्टर, तो क्रॉस प्रोडक्ट निकालना पड़ेगा। डी वेक्टर क्या होगा? A vector cross B vector, ये हमारे पास दोनों के लंबवत होगा तभी। तो अगर दोनों के लंबवत है, अच्छा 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 बात समझो, बात समझो, यहां पे क्या कह रहा <coughs> कह रहा है ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों पे लंब है। ये डी वेक्टर जो है ए क्रॉस बी के नहीं, ए वेक्टर तथा, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट यहां पर, बी वेक्टर दोनों पर लंब है। दोनों पर लंब होने का मतलब यह है कि जो डी वेक्टर है वो हमारे पास ए वेक्टर के भी लंबवत है तथा जो डी वेक्टर है वो बी वेक्टर के भी क्या है, लंबवत है। ठीक, ये डी जो है वो ए के भी लंबवत है और बी के भी लंबवत है। अगर हम ए क्रॉस बी निकालेंगे, सीधी बात समझना, यहां से बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट निकल के आएगा। मैंने अभी जो बताया था पीछे, कहां गया सदिश का जब गुणनफल किया था, ये कि अगर ए और बी एन कैप के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, तो अगर ए क्रॉस बी करेंगे, इन दोनों का क्रॉस करेंगे तो भी लंबवत सदिश प्राप्त होगा, और ए और बी के लंबवत होता ही है एन कैप, तो ये भी लंबवत हो गया और एन कैप भी लंबवत हो गया, तो एन कैप और ए क्रॉस बी दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर हो जाएंगे। तो ए क्रॉस बी और एन कैप क्या हो जाते हैं, समांतर हो जाते हैं। वही यहां कॉन्सेप्ट यूज होगा, क्या कि डी वेक्टर जो है वो ए वेक्टर के भी लंबवत है और बी वेक्टर के, मतलब जो हमारे पास एक कोई डी वेक्टर है जो ए के भी लंबवत है और बी के भी लंबवत है, ये ए के भी लंबवत है और बी के भी लंबवत है, सीधी सी बात है, ठीक है। डी वेक्टर जो हमारे पास है ये हमें दिख रहा है।
अगर हम इन ए क्रॉस बी करते हैं तो वो क्या आता है, इन दोनों के लंबवत आएगा। ए क्रॉस, अब यहां से तुम्हें ए क्रॉस बी निकालना है, सीधी बात समझो। अब ए क्रॉस बी निकालोगे तो ए और बी दोनों के लंबवत आएगा, मतलब इन दोनों के लंबवत कौन होगा, ये है, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, A vector cross B vector. तो ये डी वेक्टर के साथ कैसी कंडीशन में, ये एक दूसरे के समांतर हो गया ना। डी वेक्टर जो था ए के भी लंबवत था और बी के भी लंबवत था। ए क्रॉस बी जो आया वो ए के लंबवत है और बी के लंबवत है, तो डी और ए क्रॉस बी के बीच में कंडीशन कैसी हो गई, समांतर की। बस वही चीज यहां पे लगानी है। तो ए क्रॉस बी जो हमारे पास आएगा वो हमारे पास कैसा होगा, वो सर समांतर होगा डी वेक्टर के। यही कंडीशन यहां पर है, यही इंपॉर्टेंट बात है। ये अगर बात हम समझ गए तो क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो जाएगा। पहली लाइन से पूरा आंसर छिपा है कि डी वेक्टर ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत था, तो ए क्रॉस बी के क्या होगा, समांतर होगा। लंबवत ना समझ लेना, क्योंकि ए और बी दोनों के अलग अलग वो लंबवत होता है। अगर क्रॉस कर देते हैं तो ए क्रॉस इन दोनों के लंबवत होता है, ए और बी के, और डी भी लंबवत है, तो आपस में दोनों समांतर हो गए। तो बस यही कंडीशन यहाँ पे लगानी है। तो डी वेक्टर अगर समांतर है तो डी वेक्टर इक्वल टू हम कर सकते हैं lambda times A vector cross B vector. ठीक, ये तो लिख ही सकते हैं, समांतर मतलब संरेख, संरेख मतलब lambda times A cross B. A cross B हम निकाल लेते हैं, कैसे निकलेगा, आई जे के, लैम्डा को लिखा रहने देना, उससे कंफ्यूज ना होना। आई जे के, ए की वैल्यू में दी गई है वन फोर टू, बी की वैल्यू हमें दी गई three minus two, three minus two और सात। ठीक, तो यहां से हो जाएगा D vector equal to lambda times I vector ले लिया तो कितना आ जाएगा, सात चौको अट्ठाईस माइनस दो दूना चार प्लस का चार माइनस का जे कैप, क्या हो जाएगा, जे ये गया ये गया, सात एकम सात माइनस का छः प्लस का के कैप, ये गया ये गया, ये कितना हो जाएगा माइनस का दो और माइनस का बारह। ठीक, ब्रैकेट बंद। लैम्डा का अंदर गुणा करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं, हम्म, कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। डी वेक्टर इक्वल टू हमारे पास आ जाएगा, ये हो जाएगा अट्ठाईस चार बत्तीस आई कैप या बत्तीस लैम्डा आई कैप माइनस ये जे कैप हो जाएगा, तो ये आ जाएगा लैम्डा जे कैप, और ये हो जाएगा माइनस का चौदह के कैप, तो माइनस चौदह लैम्डा के कैप। ये हमारे पास आ गया डी वेक्टर। अब इसके लिए कंडीशन हमें दी गई है कि C vector dot D vector बराबर है पंद्रह के। सी वेक्टर तुम्हारे पास है, लिख दो। सी वेक्टर क्या है, ये दिया गया है two I cap minus J cap plus का फोर के कैप, इसका डी वेक्टर के साथ गुणा कर दो बत्तीस lambda I cap, dot product करना है ना, हाँ डॉट प्रोडक्ट कर दिया, माइनस का लैम्डा जे कैप माइनस का चौदह लैम्डा के कैप बराबर है किसके, पंद्रह के। आई का आई के साथ हो जाएगा तो ये हो जाएगा बत्तीस दूना हो जाएगा चौंसठ लैम्डा, चौंसठ लैम्डा, जे का जे के साथ हो जाएगा वो भी प्लस का आ जाएगा, तो प्लस का लैम्डा, ठीक, क्योंकि लैम्डा माइनस का एक होगा, माइनस लैम्डा प्लस हो जाएगा, ठीक है। और फोर चौदह चौको छप्पन, तो माइनस का चौदह चौको छप्पन, छप्पन लैम्डा बराबर हमारे पास आ जाएगा पंद्रह। चौंसठ से छप्पन चले जाएंगे तो चार ये चले गए, चार ये आठ लैम्डा और प्लस का लैम्डा बराबर पंद्रह, ये नौ लैम्डा बराबर पंद्रह, लैम्डा बराबर पंद्रह बटे नौ, तिरपटी पंद्रह, तीन त्रिका नौ, यही आ रहा है पाँच बटे तीन। कैलकुलेशन यार एक बार चेक कर लेना, कॉन्सेप्ट यही लगना है और कुछ नहीं लगना है, एक बार बस कैलकुलेशन तुम चेक कर लेना, बाकी इसमें और कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट सेम है, यही कॉन्सेप्ट लगेगा और कुछ नहीं। सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको कैलकुलेशन थोड़ा सा चेक कर लेना कि यही लैम्डा की वैल्यू आ रही, कुछ और तो नहीं आ रही है, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पे ए बी सी तीनों वेक्टर दिए थे। आप देख लो एक बार क्वेश्चन पूरा, हमें क्या था, ए बी सी तीनों वेक्टर यहाँ से दिए थे, सिंपल डी वेक्टर हमें निकालना था। अगर तुम्हें ए बी सी वेक्टर तुम्हें दिए थे और डी वेक्टर के लिए तुम्हारे पास कंडीशन दी गई थी, वही कंडीशन लगा के हमने आंसर निकाल लिया, ठीक है, बस यही काम करना था। बस ये याद रखना कि डी वेक्टर जो था वो ए और बी दोनों के लंबवत था, और ए बी के लंबवत होने से ए क्रॉस बी जो आता है वो ए बी के लंबवत होता है और डी के भी लंबवत हो गया, तो दोनों आपस में लंबवत है, मतलब कि ये हमारे पास समांतर हो गए। अगर दो चीजें एक दूसरे के लंबवत है, अरे दो चीजें यहां से एक दूसरे, अरे किसी एक चीज के सापेक्ष दो चीजें दोनों लंबवत हैं, तो आपस में ये दोनों चीजें समांतर होती हैं। बस ये बात हमें यहाँ पे याद रखनी है, उसी से कंडीशन से क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बस इतना ही था आज अपने पास वन शॉट में। यहाँ से हमारा वन शॉट ओवर होता है, जो हमारे पास वेक्टर का था, सदिश बीजगणित का हमारे पास वन शॉट कंप्लीट होता है। थोड़ा सा लेंदी था, थोड़ा आराम आराम चला है, बीच में कहीं कंफ्यूजन हुआ हो, मुझे भी सवाल करते समय बीच बीच में ऐसा लगा है कि कहीं इधर उधर ना हो, तो उन क्वेश्चंस को आप दोबारा फिर से रिवाइज कर लेना, कोई दिक्कत नहीं। बाकी सारे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट सही है, ऐसे ही क्वेश्चंस लगाने, और मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या दिए, बहुत प्यारे क्वेश्चन हैं सारे। इन क्वेश्चंस को तुम प्रॉपर रिवाइज कर लो, पूरा वन शॉट अगर आप रिवाइज कर लेते हो पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ा मैंने, तभी मैंने थोड़ा टाइम लिया है, थोड़ा आराम से चलाऊं, लेकिन छोड़ा कुछ भी नहीं। तो इसको मन से टाइम से एकदम कंप्लीट कर लो। अगला वन शॉट जो आएगा वो आएगा ही है, थ्री डी का ही देना पड़ेगा, इसके बाद थ्री डी है, इसी से रिलेटेड चैप्टर। अगर ये वन शॉट अच्छे से समझ में आ जाएगा तो थ्री डी वाला भी बहुत अच्छे से समझ में आएगा। थ्री डी का टॉपिक इसी से जुड़ा हुआ चैप्टर है, बहुत सारे इसके दिक कोसाइन और दिक कोजाओं के जो हमारे पास दिक अनुपात के हमारे पास पार्ट हैं वो वहाँ पे बहुत काम आने वाले हैं। तो सभी लोग मन से इसे कंप्लीट करना और क्लास के बाद जरूर मुझे कमेंट करके बताना कि कैसा लगा वन शॉट। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय।